हेलो दोस्तों तुम बात कर रहे थे ncrt books के बारे में तो अभी तक हम लोग कक्छा 6 बी की कक्छा साथ बी कक्छा 8 बी की सभी books हम देख चुके हैं जो हमारे लिए से बिल सबस्क लिए जरूरी होती हैं ठीक है कक्छा साथ भी कच्छा छट भी कच्छा आट भी और याद रखिए इन से संब्धित आपके जितने भी लेक्चर वने हुए हैं इतने भी क्लास ले गए हैं वो किताबों का पूर्ण कबरेज के नाम से जो आपकी फिलेलेश्ट सुचे है उसी में चेप्टर भाई चेप्टर लेग हुए हैं और अगर आप एक ही क्लास में पूरी बुक्स ही देखना चाहते हैं तो इसके लिए आपका कंप्लीट एंसी याइटी बुक्स क्लास 6-12 इससे जाकर देखें इसमें एक ही क्लास में पूरी आपकी कप्छा चटीवी की कोई भी बुक ले लिए जैसे सामाजे कीवं राजनितिक जीवनवाल एक पूरी एक क्लास में खतम की हुए हमारा आतीत फर्ट पूरी एक क्लास में ठीक है तो जो भी सूटिबल लगे आपको अच् अच्छन नौवी की तो नौवी में हमें देखना है पाँच वो कौन-कौन से ही लोगतांत्रिक राजनिति फष्ट संकारीन भारत फष्ट अड़त साष्ट भारत और संकारीन भिश्ट और पाँच भी विग्यान तो आज की इस क्लास में हम सुरू करेंगे लोगतांत्रिक राजनीती एक एक अच्छा नौवी की आखिविक किताब है लोगतांत्रेक राजनीती राजनीती एक ठीक है एक अच्छा नौवी के लिए है याद रखें तो चलिए सबसे पहले इसमें हम लोग देख लेते हैं कि आकित पढ़ना क्या कहना है याद रखें टाइम बेकार मत कीजिए बिना NCEIT पढ़े कुछ नहीं उखड़ने वाला है इसलिए बहतर यही है कि टाइम बरबाद करने से च्छा है कि पहले NCEIT को पढ़ लें क्योंकि उसके बिना कुछ भी नहीं है हो सकता है प्याश्टेट पीचेस तो आप निकाल दो लेकिन सिविल सर्विस निकाल दो बिल्कुल भी मुंकिन नहीं है बिना NCEIT के NCEIT सिविल सर्विस के लिए आके राम मार राम मार समझ रहे हो तो यह आपकी विसह सुची है क्या है विसह सुची तो इसमें बात करेंगी एक अध्याय में देखेंगी लोगतंत क्या है लोगतंत क्यों एक अध्याय फर्ष्ट अध्याय हमारा ए होगा अध्याय दो में हम बात करेंगी सम्मिधान निर्मार सम्मिधान निर्मार अध्याय तीन में चुनावी विराजनी हैं, अध्याचार में संस्थाओं का कामकार, अध्याए पांच में लोगतांत्रिक अधिकार, क्या देखेंगे, लोगतांत्रिक अधिकार, तो ये पांच आपकी अध्यार होंगे, ठीक है, चेप्टर इगर, बाइच चेप्टर हम लोग ने कितम करेंग देख लिए भारत का समिधा उद्देशी का हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रवुत संपन समाजवादी पंतनिर्पेक्ष लोगतां तरात्मक गड़राज बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक आर्थि और राजनेतिक नियाय विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धरम और उपासना की सुधनता, इतिष्ठा और आउसर की संता प्राप्त कराने के लिए तथा उन समय ब्यक्ति की गरिमा यानि की राट की एकता और अखंडता को सुनिश्यत करने वाली बंधूता बढ़ाने के लिए दर्ड संकल्प होकर अपनी इस समिधान सभाव में आज तारीख 26 नवंबर 1949 को इदत द्वारा इस समिधान को अंगी के अधीने में और आत्मार्पित करते हैं जैसा कि आपको पता होगा कि 26 नवंबर 1949 को कुछ प्रावधान इसके लागु कर दिये गए थे समिधान के संपूर्ण रूप से और संपूर्ण रूप से आपका 26 जनवरी 1950 को प्राव हुआ याद रखना है था तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे पहला अध्याय क्या हुग आपका लोगतंद क्या लोगतंद क्यों नवस्कार दोस्तों तो चलिए हम लोग बात करेंगे लोगतंद क्या है लोगतंद क्यों इसके बारे में लोग जानेगे अच्छी तरह से बने रही है आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा परिचे लोगतंद क्या है इसकी क्या बिस्रिष्टाएं क्या है हम बहुत सरल परिवासा से सुरुवात करते हैं फिर हम बारी बारी से इन बिन्दूओं का बेवारे करते जानेगे या हमारे उद्देश किसी भी सरकार की लोगतंद्रिक होने की नियूंतम विस्रिष्टाओं को चिन्नित करना है या द्याय पढ़ लेने के बाद हम लोगतंद्रिक और गैर लोगतंद्रिक सासन में अंतर कर सकते हैं अध्याय के अंत में हम इस नियूंतम लक्ष को आगे बढ़कर लोगतंद्रिक वहतर परिवासा पर आएंगे समकालीन दुनिया में लोगतंद्रिक ही सबसे लोगतंद्रिक सासन पतिती है पर ऐसा क्यों कौन सी चीज इसे दोसरी विवस्थाओं से बहतर बनाती हैं क्या यही सासन की सर्वुकत्तम विवस्था है इस सवालों पर हम इस सद्ध्याय के बादवाली इससे में चल्चा करेंगे तो सबसे पहले बात करते हैं लोगतंद क्या है आप सरकार के विवन रोपों के बारे में पढ़ चुके हैं लोगतंद की अब तक की आपी समझ के आधार पर कुछ उधारन देती हुए सरकारों की कुछ सामान विश्चता है लिखें करें लोगतंद्रिक खारों की जरूरत के आएंगे बढ़ने से पहले आईये सबसे पहले एकailed मेरी मेरी की आपत्ति पर गोर किया जा वह लोगतंद को परिवासित करने के इस तरीकों को पसंद नहीं करती हैं और कुछ गुनियादी सवाल पूचना चाहती है उसकी अध्याप्तिका मैं टिल्डा लेंग दोई में उसके सवालों का जवाब देना सुनू किया तो कच्छा की अन्चात्राएं भी इस चर्चा में भाव लेने लिए मेरी मेडम मुझे यह तरीका ठेक नहीं लगता पहले लोग तांत्रे बिवस्था के वारे में चर्चा किया और आकर हम लोगतंत का मतलब जाने की कॉसिस कर रहें मेरे कहने का मतलब है कि इस काम को ही हमें पहले करना था पहले अध्याय वाली पढ़ाईयम क्या ऐसा ठीक नहीं उता लिंग दो मेडम मेडम जवाब दे रहें तुमारी बातों में दम है पर क्या हम अपने सामान जीवन में भी ऐसा ही नहीं करते क्या हम कलम बलसात या प्रेन जैसे सब्दों का उप्योग करने के पहले इनकी परिवासा इसपष्ट करना जरूरी मानते हैं जरा सोचो क्य हमारी पास इन सब्दों की बहुत इसफष्ट और सर्वसामान परिवासा है सब्दों का उप्योग करके ही हम उनका अर्थ धामते हैं मैं जी परिवासा की जरूरत ही क्यों है लिंग दो मेडम हमें परिवासा की जरूरत तभी बढ़ती है जब हमें किसी सब्द का परिवासा की जरूरत तभी होती है जब हमें पूंदा बांदी बादल फटने जैसी इस्तिती है और सामान वर्साद में फर्क करना हैं लोकतंद पर भी यही बात लागू होती है हमें इसके लिए भी इसपश्ट परिवासा की जरूरत है क्योंकि लोग इस सब्द का प्रेयोग अलग अलग के लिए करते हैं बहुत अलग अलग तरह की सरकारें भी खुद को लोगतांतरे की कहती है रिवी आंग लेकिन हमें परिवासा बनाने की जरूरत ही क्यों है एक दिन आपने हमें अब्राहिम लिंकन का एक बात सुनाए था लोगों के लिए लोगों की और लोगों के द्वारा चलने वाली सासन विवस्ताई लोगतं था मेगाले में हम स्वैम पर राज करते रहें इससे सभी लोग माते विए हैं कि हमें इसमें बनलाओ करने की क्या जरूरत है लिंग दोई मैडम मैं या नहीं कहती कि इसमें बनलाओ करने की जरूरत है मुझे भी ये परिवासा बहुत सुन्दर लगती है जब तक हम इस मसले पर खुद से विचार ना करें तब तक यह तैटरना मुस्किल होगा कि लोगतंद यही सरवत्तम परिवासा है हमें किसी चीज को सरफ इसी आधार पर सुईकार नहीं करना कर लेना चाहिए कि किसी बहुत नामी गिरामी आदमी ने उसके लिए कुछ बहुत अच्छा कहा है यह सभी लोग उसे सही मान थे यह लांदा मैडम क्या मैं कुछ कह सकती हूँ हमें कोई परिवासा तलासने की जरूर्ट नहीं है मैंने कहा कहीं पड़ा रहें कि डेमोक्रेसी यूनानी सब्द डेमोक्रेसिया से बनाए यूनानी में डेमोस करत होता है लोग केश्डिया करत होता है सासन इस पेकार डेमोक्रेसी अर्थात लोगतंत का रथ है लोगों का सासन यही सहीर थे, पिर परिवासा की क्या जरूर थे? लिंग दोई मैडम मैडम क्या जवाब दे रही इसका? इस सवाल पर विचार करने का यह भी बहुत उपयोगी तरीका है पर मैं इतना कहूंगी कि सिर्फ सब्द की उत्पति से उसकी परिवासा निकालने का तरीका, हर दम उप्रयोगी नहीं रहता है। सब्दकर्ट हमेशा अपने मौल से जुढा या बना नहीं रहता है। समय उप्रयोग के साथ साथ उसका आर्थ व्लदलना भी बदलता भी रहता है। अब कंप्यूटर सब्दी ले लो यह तेंज कंप्यूटरिंग यानि की गर्णा सब्द सेवा से बनाएं मुश्किल गर्णाओं को सहलता से करने के लिए बने यंद कोई कंप्यूटर कहा जाते हैं दरसल यह बहुत सकती साली केलकुलेटर है पर आज सायदी कोई इस अरत में कंप्यूटर सब दिखा प्रयोग करते हैं अब तो कंप्यूटर का व्योग लिखने पढ़ने डिजाइन बनाने संगीत बनाने सुनने और फ्ले में देखने में होता है सब्द ही सब्द वही रहते हैं पर समय समय बीतने के साथ उनका अरत बतलने सकता है ऐसी श्थिति में सरिफ सब्दों के मूल अरत पर ही भरोसा करना बहुत हो प्रयोगी नहीं होता मेंडम मेरी मेंडम आपके कहने का मतलब यह है इस बिसाय कप पर खुद सोचने कर कोई सौर्ट कट नहीं है हमें इसके अरत पर गौर करना यह होगा और इसकी परिवासा गड़नी होगी लिंग दो मेंडम एकदम सही इसलिए आओ अब यह काम कर ही डाले खुद करें खुद सीखें एक सरल परिवासा आईए उस चर्चा पर फिर से गौर करें जो खुद को लोग तंत्रे बताने का दावा करने बाली सरकारों के भी कि समानताओं और आसमानताओं से जुड़ी थी सभी लोग तंत्रे बेवस्थाओं का पहिए कि पहिच्जान के लिए एक बहुत ही सरल पैमाना था लोगों के पास अपनी सरकारों सरकार को चुणने का अधिकार होना इसलिए हम एक सरल परिवासा से शुरुआत कर सकते हैं लोग तंत्र सासन का एक ऐसा रूप है जिसमें सासकों का चुनाव लोग करते हैं देखिए एक सामान परिवासा है आपकी लोग तंत्र की लोग तंत्र सासन का एक ऐसा रूप है जिसमें सासकों को यानि कि आपकी सासक होते हैं इन्हें का चुनाव कुन करता है लोग यानि को लोग तंतरीक सास्थी वेवस्थां में अंतर कर थीम यारमार की सानेक साहकों का चुनाव लोगों नहीं गए जिन लोगों का सेना पर नेंतर था विदेश के साथ तक बन गए सासक की फैसलों में लोगों की भागी कोई भागी दाई नहीं है पिनों से चिले जिसे ताना साहों के चुनाव लोग नहीं करते हैं यही बाद राजसाहियों पर भी लागू हुती है साओधी अरप के साहे लोगों द्वारां सासक नहीं चुने गए बलकि राज परिवार में जनम लेने के कारण उन्होंने यह थक पाया है इस तरह से लेख सकते हुआ जैसे कॉंग्रेस 1885 से चले 1947 तक तक कॉंग्रेस बढ़िया थी जब तक बंडे जभालाल नहरू आके 62 तक रहे लेकिन उसके बाद इंद्रा के समय से कॉंग्रेस की हालत बुरी होने लिए और देखिए उसमें वो राश्तन्त की तरह हो जाता है कि कोई चुनाव ना हो समझ रहे और इंद्रा के बाद आपके राजी बाते हैं राजीत के बाद सौनियां के बाद राहुल डा जाते राहुल के बाद उनके बेटे उनके बेटे के बाद के बेटे तो यह राश्तन्त हो जाते हैं ठीक है जान लोगों की भागीदारी होगी वो लोगतंद और कि वागेदारी नहीं है एक राज़ परिवार कुछ चौन लिया जता है उसे या लोगतंतिक या रासा ait कर सकती हैं लेकिन ये सरल परिवाशा पूर या परयात नहीं है इससे हमें यह समझ में आता है कि लोगतंद का मतलब लोगों का सासन है पर इस परिवासा के प्रियोग यदी हमने बिना सोचे समझे किया तो फिर उन सभी सरकारों को लोगतांत्रे करना पड़ेगा जो चुनाव करवाती है और पिर हम सही नतीजे प पुद को लोगतांत्रिक कहना कहलाना चाहती है इसलिए हमें असली लोगतंद और दिखावटी लोगतंद बाली सरकारों की भी सावधानी पूरवक्त पड़ करना होगा या काम हम तभी करपाएंगी जब हम इस परिवासा की एक-एक सब्द को सावधानी से समझे और लोग वियांग स्कूल से घह रख गई उसने लोगतंद के बारे में कुछ अन्य पिस्सिद्ध बैक्तियों के कत्रों को जमा किया इस बार उसने इन उंक्तियों को कहने या लिखने वाले कि नाम का उप्यूग नहीं कि वह चाहती है कि आप भी इन्हें पढ़ें और बताएं कि य यह प्रिवली है लोगतंद हर वैक्ति को अपना सोसक आप सोसक आप बन जाने का अरिकाल देता है लोगतंद का मतलग है कि अपने तानाम साहों का चुनाव करना और उनके मुए से अपनी इच्छा की बातें सुनने के बाद वैक्ति की न्याय पे इता लोगतंद को संभव पनाती हैं लेकर अन्याय के पिति बैक्ति खरूजयान लोगतंद को जरूरी बनाता है लोगतंद साहषност का ऐसा तरीका है जो सुनिष्चित करता है कि हम जैसी सरकार के लाय है sandy बैसी सरकार ही हम पर सासन करें, लोगतंत की सारी बुराईयों को और अधिक लोगतंत से दूर किया जा सकता है, बात करते हैं लोगतंत की बिसेश्थाउं के लिए, डेमोक्रेसी, हमने इस साल इस सर्व परिवासा के साथ सुरुवात की, लोगतंत सासन का एक रूप, जिसमें जन्ता सासन का चुनाओ करते हैं, इस से अनेक सवाल ख़ड़े होते हैं, इस परिवासा के अनुसार सासन कौन है आके? किसी सरकार को लोगतंत्रिक कहे जाने के लिए उसके किन अधिकारियों का चुना हुआ होना आवस्थ है लोगतंत्र में बे कौन से पैसले हैं जो बिना चुने हुए अधिकारी भी ले सकते हैं किस तरह के चुनाव को लोगतांत्रिक चुनाव कहते हैं। किसी चुनाव को लोगतांत्रिक कहने के लिए किन सर्थों का पूरा किया जाना जरूरी है। कौन लोग सासमों को चुनाव कर सकते हैं या खुद सासम चुने जा सकते हैं। क्या इसमें पितेक नागरिक का बरादर सकती हैं सरकार के किस सवरोप को लोगतांत्रिक कहेंगे क्या चुने हुए सासर लोगतंत में अपनी मर्जी से सब कुछ कर सकते हैं या लोगतांत्रिक सरकार के लिए कुछ लचमड रेखायों में बंद कर काम करना जरूरी है क्या लोगतांत्रिक सासन विवस्था को नागरिकों के कुछ अधिकारों का अगर्ण करना चाहिए आई कुछ उदार्णों के साथ इन सब बारी बारी से बिचार करें प्रमों फैसले निर्वाचित देताओं के हाँ पाकिस्तान में जनरल परवेज मुसरप्त ने अक्टूबर 1929 में सैनिक तक्ता पलक की अगवाई थी उन्होंने लोकतांत्री डंग से चुनी हुई सरकार को उखाड की का और खुद को देश का मुख के कारिकारी हो शित्किया बाद में उन्होंने खुद को राटवती पुशित किया तो 2002 में एक जन्मत संग्राय करार की अपना कारकाल 5 साल के लिए बढ़ा लिया पाकिस्तानी मेडिया माना अधिकार संगटनों और लोकतंत के लिए काम करने वालों ने आरोक लगा हैं कि जन्मत संग्राय एक दोखा लगी है वे इसमें बड़े प्रमाने पर गड़वडियां की गई अगस्ते 2002 में उन्होंने लीगल पहमबग ऑड़र के जरिये पाकिस्तान की समीधान को बदल लाना इस ऑड़र के अन्वसार राष्ट्पती राष्टी और प्रांतिय असेमलियों को भंगिक कर सकता है मंत्री परष्ट के काम काज पर एक राष्टिय सुरक्षा परष्ट की निगिदाही रहती है जिससे जानातर सदस होजी अधिकारी हैं इस कानून के पास हो जाने के बाद राष्टी और प्रांतिय असेमली के लिए चुनाव कराएगे इस पिकार पाकिस्तान में चुनावी हुए चुने हुए पित्ती निदियों को कुछ अधिकारी भी मिले लेकिन सरोल सत्ता सैना की अधिकारियों और जनरल मुसरप्ट के पास थी इस पश्ट है कि General Musrug के सासनवाले पाकिस्तान को लोककंद ना कहिने कि अनेक ठोस चरचा करते हैं लेकिन यहां स्रिफ एक करन पर ही चल्चा करते हैं क्या हम कह सकते हैं कि पाकिस्तान में कि लोगों ने अपने सासक का चुनाव किया है हम ऐसा नहीं कह सकते हैं लोगों ने राष्टी और प्रांती असेंबलीयों के लिए अपने पिती निदियों का चुनाव किया है। लेकिन चुने हुए पिती निदिये बास्तिविक साजक नहीं थे। भी अंतिम फैसला नहीं कर सकते थे। अंतिम फैसला सेना के अधिकारियों और जनरल मुसर्रफ के हाथ में था जो जनता द्वारा नहीं चुने गए थे। ऐसा ताना साही और रासाही वाली अनेक सासन वेवस्ता वेवस्ताओं में होता है। वहार उपचारिक रोप से चुनी हुई संसद और सरकाल तो होती है। पर असली सत्ता उन लोगों के हाथों में होती है। जन्हें जनता नहीं चुनती है। कुछ देशों में असली तागत विदेशी सक्तियों के हाथ में रहती हैं ना कि चुनी हुई पितिनिदियों के हाथ में इसे लोगों का साशन नहीं कहाँ दर सकता है इससे हम लोगतंत्रिक सासन विवस्ता की पहली विशिष्टा पर पहुंचें। लोगतंत में अंतिम नेडर लेने की सकती हैं। लोगों द्वारां चुने हुए कितिने दियों के पास ही हौनी चाहिए। सेरिया जब तक बाज पार्टी की सदस्ता का फाम भरकर उसकी सदस्त नहीं बनोगे अंदर नहीं आ सकती है। चलते हमें। सुतंत और निस्पक्ट चुनावी मुकावला। सुतंत और निस्पक्ट चुनावी मुकावला। चेन की संसत को कवांगो गो रैम मिन दाइवियाओ दाहुई यानि कि राठ्टिय जन संसत कहते हैं। चेन की संसत के लिए इत्ती पांच बर्ट बाद नेमित रोप से चुनाव होते हैं। इस संसत को देश का राठ्ट पती निवट करने का अधिकार है। इसमें पूरे चीन से करेब 3,000 सदस्त आते हैं। कुछ सदस्तों का चुनाव सेना भी करती है। चुनाव लड़ने से पहले सभी उम्मीद बारों को चेनी कमिनिस्ट पाइटी से मन्जूरी लेनी पर होती है। दोजारत दो तीन में हुए चुनाव में स्रिफ्ट कमिनिस्ट पाइटी और उससे समद कुछ छोटी पाइटीों के सदस्तों को चुनाव लड़ने की अन्मती मिली। सरकाल सदा कमिनिस्ट पाइटी की ही मन्दी है। 1930 में आजाद होने की बाद मेक्सको में हर 6 बर्ष बाद राष्टपती चुनने के लिए चुनाव कराए जाते हैं। कहां मेक्सको में। देश में कभी भी फोजी सासन या तानासाई नहीं अलिए। लेकिन सन 2000 तक हर चुनाव में पी आर आई यानि कि इस्टिट्टिव्शनल डिवूस रिवूलेशनली पाइटी नाम की एक पाइटी को ही जीत मिलती थी। बेपक्षी दल चुनाव में साब लेती थी। पर कभी भी उन्हें जीत हासिल नहीं होती थी। चुनाव में तरह तरह के हतकंडे अपना पर हर हाल में जीत हासिल कंडे के लिए पी आर आई कुख्याद थी। सरकारी दप्तरों में काम करने वाले सभी लोगों के लिए पाइटी की बैठों में जाना निवार थी। सरकारी स्कूलों के अध्याप अध्यापक अपने चाच चात्राओं के माप बाप से पी आई के लिए बोड देने को कहते रहें। मीडिया भी जब तक विपक्षी दलों की आलोचना करने के अलावा उनकी गतिविदियों को नजरनदार ही करती ही। कई बार एकदम अंतिन चड़ों में मध्दान के अन्नों को एक जगए से अटाकर दूसरी जगए कर दिया जाता थी। जिससे अनेक लोग वोट ही नहीं डाल पाते थी। पी आर आई अपने उमीदवारों के चुनाओ आधियान पर काफी पैसा खर्च करती थी। क्या हम उपर बोड़े चुनाओ को लोगों द्वारा अपना सासक चुनने का उधार मान सकते हैं। इन उधार्णों को पढ़ने के बाद तो यहीं लगता है कि हम ऐसा नहीं कर सकते हैं। यहां काफी सारी समस्या हैं। चीन के चुनाओ में लोगों के सामने कोई वास्तविक और गंभी बेकल्प ही नहीं होता है। लोगों को सासक दल या उसके द्वारा सुईके तुम्ही द्वारों कोई बोट दिना होता है। क्या हमें इसे मनपसंद चुनाओ कह सकते हैं। मैक्सकों के मांगले में ऐसा लगता है कि कहने को कोई विकल्प होते हुई भी असल में वहां जंदा के पास कोई दूसरा विकल्प नहीं था। किसी भी तरह वहां सासक दल को पराजित नहीं किया जा सकता था। लोगों के चाहने पर भी नहीं, वहाँ हुए चुनाव भी निस्पक्ष नहीं थे, इस पेकार हम लोगतंत की अपनी समझ में एक अन्य पिसेस्ता या गुड के गुड को जोड सकते हैं, लोगतंत के लिए सिर्फ चुनाव कराना ही परयाप नहीं होता है, चुनाव में एक से इस पेकार लोगतंत निस्पक्ष कुछ सुतंत चुनाव पर आधारित होना चाहिए, ताकि सत्ता में बैठे लोगों के लिए जीत हार के समान आउसर हों, लोगतंत्रे चुनाव के बारे में अध्याय, तीर में और बातें करेंगी हुए उन्युक्त पता है आपको, कहा जाता है ऐसा कि जब आजात हुआ हमारा भारत, तो कहा गया कि जो पड़े लिखे हैं, जो कर देती हैं, उन्हीं को उट डालने का अधिकार दिया जाए, तो इस पर आपके जो पंडित जवालाल में रूप थे, उन्होंने बड़ा बबाल किया, कि नहीं कि सभी को अधिकार मिलना चाहिए, उन्हीं की बड़ालत हम लोगों को सब को बरावर रखा अधिकार मिला हुआ है, बोट डालने का, फिर चाहे वो गरीब हो, चाहे हमीर हो, दोनों बोट डाल सकते हैं, और दूसरा कहा जाता है कि सब की सलाय थी कि एक पार्टी हो, मारत मे एक या फिर दो, लेकिन पंडित जवाहल लाल लाहिरूटी की बतुलत हमारे में अनिक पार्टियां हो सकते हैं, तीसरी बात कहते हैं कि जब राजस्तंत की बात उठने लगती है, तो कहते हैं कि पंडित जवाहल लाहिरूप, इंद्रा गांदी को अध्यक्ष बनाया जाने पर खुस नहीं थे, उन्होंने ऐस हमती भी जिताई थी, ऐसा कहते हैं, देखो अपना अपना है, लोग कहीं उनमें ठमिया निकलते हैं, कई लोग अच्छाईया भी निकलते हैं, ये लेकिन इतिहास में देखा हुआ है, वही मैं बता रहा हूँ, अब चलते हैं हम लोग आ वैस्क मतादिकार के साथ जोड़ा था, अब इस से धांद को लगवा पूरी दुनिया में मान लिया गया, पर किसी व्यक्ति को मतान के समान अभीकार से बंचित करने के वो धारन भी कम नहीं है, 2015 तक साओधी एरम में औरतों को बोट देने का अधिकार नहीं था, एस्टोन करने में मुश्किल होती है, फीजी की चुनाओ पैनाली में वहां के मूल बास्कियों के बोट का मात बारतियमोल के फीजी नागरिगों के बोट से जाना है, लोकतंत राजनितिक समानता के बुन्यादी सिद्धानत पर आधारित है, इस पेकार हम लोकतंत की तीसरी लोगतंत में हर बैस नंगरिक का बोट एक बोट होना चाहिए और हर बोट का एक समान मूल होना चाहिए अध्याय तीन में हम इस बारे में जांदविस्तार से पढ़े हैं याद रुकिए नहीं पॉइंटों को आप लोग नूट करते जाएं ठीक है क्या रहता है कि यही आपक की लोगतंत की विशेश्था कुछता है कहीं कुष्चन तो वहां आंसर आप लोग इस तरह से लिख सकते हैं या कार्टून देखते रही है या कार्टून लाटिन अमेरिका की लोगतंत के काम का स्थी समझनी थे इसमें सिकों की थेलीयों काई क्या मतलब है राजिनिती में थेली साहों की मून क्या के बारे में काल्टून बनाने बालक क्या कहना चाहता ह। छली आंगे हम लोग चलते हैं आखिरकार एक बोट, एक बैकती एक बोट जो भी क्या दिन थे हैं बो भी क्या दिन थे जब मैं ही मैं ही एक बैक्ती और मेरा ही एक मात बोड़ता है और यह मुझे पसंद रहा है कौन बोल रहा है समझ में आ रहा है यह गर में बैटे हुए बात करते हैं कानून का राज और अधिकारीनों का आल है जिम्बॉंबव को 1980 में अल्वजंखेक गुरों की सासन से मुक्ति मिली उसके बाद देश पर जानू पी एप दल का राज है जिसने देश के सुदंत्र संगर्स की अगवाई की थे इसके नेता रावट मुगाबि पाजादी के बाद से ही सासन कर रहे थे चुनाव नेमित रूप से होते थे और सदा जानू पी एप दल ही जीतता था राश्टरपती मुगावे कम लोग पिरिये नहीं थे पर भी चुनाव में गलत तरीके भी अपनाती थे आजादी के बाद से उनकी सरकार ने कई बार समिधान में बदलाओ करके राश्टरपती के अदिकारों की मैं बिद्धी की और उनकी जवाबते ही को कम किया थी विवक्ची तलों के कारकरताओं को परेशान किया जाता था उनकी सवाहों में गरवर्ड कराई जाती थी सरकार बिरोधी प्यदर्शनों और आंदलोनों को गैर कानूनी गोसित कर दिया था एक ऐसा कानून भी था जो राश्टरपती के आलूचना के अदिकार को सीमित करता था टेली वीजन और रेडियो पर सरकारी नियंतर था और उन पर सरफ सक दल के विच्छार की पिसारित होते था अखवार सुतन थे पर सरकार की आलूचना करने वाले पत्कारों को परिशान किया जाता था सरकार ने कुछ ऐसे अदालती फैसलों की परवार नहीं की जो उसके खिलाब जाते थी और उसने जजों पर दवाबी टाला 2017 में मुगावे को राश्टवी पद से अटा दिया गया जो उम्बयम्वे का उधारन बताता है कि सास्कों के लिए बारबात जनादेश पाना लोकतंत की एक जरूरत है पर इतना ही परयाप्त नहीं है लोक पर ये नेता भी तानासाय हो सकते हैं अगर हम लोकतंत को परखना चाहते हैं तो चुनाओ पर नजर डालना जरूरी है पर अतना ही जरूरी है कि चुनाओ के पहले और बात की स्तितियों पर भी नजर डाली जाए चुनाओ के पहले सत्तर पक्च के बेलोधी समूहों के कामका समय सभी तरह की राजने दिक गतिव नियादी अधिकारों का आधर करें। उसको सोचने की, अपनी राय बनाने की, सारुजने को रोप से अपने बिचार वेक्त करने की, संगठन बनाने की, बिरोध करने की, और अन राजनितिक गत्ति विदियां करने की सुधनता होनी चाहिए। कानुन की नजर में सभी लोगों की समानता होनी चाहिए इन अधिकारों की रक्षा सुधन्त नियायपाल्गा को करनी चाहिए जिसके आधेसों का पालून सब्लोग करते हैं इन अधिकारों के बारे में हम अधिक दिस्तार से अधियाय पांच में पड़ेंगे। इस पेकार की कुछ दूसरी सरते हैं जो चुनाव के बास सरकार चलाने के तौर तरीके कौपर लागू होती है। एक लोगतांत्रिक सरकार सरफ इस कारण से मरमानी नहीं कर सकती है कि उसके उसने चुनाव जीता है। उसे भी कुछ वोन्यादी तौर तरीकों का पालन करना होता है। खास तौर से उसे अल्प मत बालिसमोहों को जी गई कुछ गारंटिया का आदर करना होता है। हर प्रिमोख फैसलाल लंबे विचार में वज के बाल लेना होता है। हर पतादिकारी को उस पद के साथ जोड़े अधिकारों और जिम्बेदारीयों समीधान द्वारां दी जाती है। यह सभी ना सिरुफ जन्ता के लिए कि पिती उत्तर दाई है बलकि अन्ह सुदंत अधिकारीयों के पिती भी उनकी जिवाबत ही होती है। इसके बारे में हम जन्ता विस्तार सी अध्याय चार में बढ़ें। इस परकार हम लोकतंत की चोतरी और अंत्य बिस्ता को रिकां के कर सकते हैं। यह आपको लिखने के लिए आ जाए तो आप इन्हें लेख सकते हैं। टीक और नोट कर लिए बात करते हैं परिवासाओं का सारण आई अब तक हुई चर्चा को समेटे हैं हमने लोकतंत की सरल सी परिवासा से बास रोख की थी कि लोकतंत सरकार का यह ऐसा रोख है जिसमें सासकों का चुनाव लोग करते हैं हमने पाया कि जब तब हम इसके कुछ पिरमुक सब्दों के बारे में और इस्पष्ट ना हो जाए या परीवास्ता पर्याप नहीं है अनेक उधार्णों के जड़ी हमने सासन के तरीके एक तरीके की रूम में लोगतंत की चार विसेस्ताओं को रेखांकित किया है इसके अनुसाल लोगतंत सासन का एक ऐसा रूप पाता है कि बेचाहें तो मौजूदा सासकों को भी बदल सकते हैं या विकल्प और आउसर्थ सभी लोगों को समान रूप से उपलद्ध हो इस चुनाव से बनी सरकाल समिधान द्वारा तैय बन्यादी कानूनों और नागरिक अधिकारों के दायरे को मानते हुए काम करती ह लोकतंत के कामकाज या उसकी अनुपस्तिती के इन पांच उदारनों को पढ़िए इनका मेल लोकतंत की उन प्रातंगी बिसेस्ताओं से कराईए जिनकी शर्चा उपर की गईए बोटान नरेश ने गोशना की कि आंगे से भी चुने हुए पितिने दियों द्वारा नहीं द्वारा दी गई सलाय पर काम करेंगे भारत से गई अने तमिल मजदूरों को स्रीलंका में बोट डालने का अधिकार नहीं दिया गया नेपाल नरेश ने राजनितिक जमावड़ों पिदरसनों और रेलियों पर रोब लगा दी भारत के सरवुच नेले ने बिहार विधान सवा बहंग करने को आसंब धानिक ठहराये बंगलादेश की राजनितिक पार्टीयां इस बास से सहमत हुई कि चुनाव के समय किसी पार्टी की सल्बकार ना रहे अब चलते हैं लोगतंत की लोगतंत ही क्यों आखिर मैडम लिंक दो इसमें दो लोगतंत क्या है फर दूसरा लोगतंत ही क्यों मैडम लेंग दोई की कच्छा में एक बहस स्वरूवी थी उन्होंने इस सद्याय को यहां तक पढ़ाने के बाद छात्रों से पूचा क्या उन्हें लोकतन थी सासन का सबसे अच्छा स्वरूप लगता है इस सबाल पर सबने कोई ना कोई टिपडी की लोकतन्त के गुड़ों पर चर्चा यह उलांदा हम लोकतन्तरिक देश में रहती दुनिया बर में सभी जगए लोक लोकतन्त चाहती जिन देशों में पहले लोकतन्तरिक सासन पढ़ाली नहीं थी वहां भी अब इसे अपनाया जा रहा है सभी महाल लोगों ने लोकतन्त के बाद में अच्छी अच्छी बातें करें क्या इतने सही एसपश्क नहीं हो जाता कि लोकतन्त सबसे चाहती क्या अब भी इस पर बहस करने की ज़रूरत है तांग की नहीं लेकिन लिंग दो है मेडम ने जो तु कहा था कि हमें किसी चीज कुछ तरफ इसलिए नहीं माल लेना चाहिए कि बाकी सभी ने उसे माल लिया क्या ऐसा नहीं हो सकता है कि बाकी सभी लोग गलप रास्ते पर जा रहे हैं यह यह गलप रास्ता ही है लोकतन्त ने हमारे देश को क्या दिया आदी सदी से जाना समय से लोकतंत है और तब भी देश में इतनी अधिक गरीबी है रिवियान लेकिन लोकतंत इसमें क्या करता है क्या हमारे यहां लोकतंत के कारण गरीबी है या फिर लोकतंत होने के बाद जूद भी गरीबी है जैनि जो भी है इससे क्या फरक पड़ता है मुद्दा है कि हम इसे सासन का सरुपसिष्ट रोप नहीं मान सकते हैं लोक्तन्त का मतलब है की अराज़कता आस्तिर्था वेश्टाचा और दिखावा राजनेता आपस में ही लड़ते रहते हैं देश की परवा किसे है पाई मौन तो फिर इसकी जगे कौन सी बेडाली होनी चाहिए क्या अंग्रेजी हुकूमत बापस लाई जाए बाहर से किसी राजा को देशपासासन के लिए बुलाया जाए रोज पता नहीं पर मुझे लगता है कि देश को एक मजबूद नेता की जरूरत है ऐसा नेता ही जिसे चुनाव की संसत की परवार ना हो एक ही नेता के पास सारी अधिकारों देश के इत में जो कुछ जरूरी है वह सब करने में उसे सक्चम होना चाहिए कोई पीचे से चलाया इसी को ताना साही कहते है अगर वह वह वैक्ती सत्ता का उपयूग स्रेफ अपने लिए और अपने परिवार के लिए करने लगे तो क्या होगा अगर वह खुद भेश्ट हो तब रोज मैं सरफ इमानार संजीदा और मज़ूर नेता की बात कर रही हूं दो यह ठीक नहीं है तुम बास्तविक लुपतंत की तुल्ला आदर्स ताना साही के साथ कर रही हो हमें आदर्स की तुल्ला आदर्स के साथ और बास्तविक की तुल्ला बास्तविक के साथ करनी चाह हैं होता सरफ यह है कि हमें उनके बारे में जानकारी उपलत नहीं होती हैं और सबसे बड़ी गड़बर तुया है कि आप उन्हें सब्ता से अठावी नहीं सकते हैं मैडम लिंग लोर इस चर्चा भी पूरी दिल्चत्वी से सुन रही थी अब उन्होंने हस्त छिप किया तुम सब लोग इतने मगन होकर इस बहस में लगे थी यह देखकर मुझे खुसी हुई मुझे नहीं मालूँ हो कौन साहिर कौन गलत थी यह तो आप लोग सुल जाएं प आपको अपनी बात कहने के लिए सजादी दी होती है तुनिष्चित त्रोप से आपको बहुत बुला रहता है क्या आप यसा उस देश में कर सकते हैं जा लोगतंत नहीं है लोगतंत के खिलाब तर्ट इस चर्चा में लोगतंत के खिलाब वे अधिकांस तर्च सामने आ लोगतंत में नेता बदलती रहते हैं इससे आस्तिता पेगां होती है लोगतंत का मतलब से राजनेतिक लड़ाईं और सत्ता का खेलर यहां नेतिकता की कोई जगए नहीं होती है लोगतंत्रे के विवस्ता में इतने सारे लोगों से बहस और चर्चा करनी परती है कि हर फैसले में देरी होती है चुने हुए निताओं को लोगों के एतों का पता ही नहीं होता है इसके चल्दे खराप फैसले होती है लोकतंत में चुनावी लड़ाईयां मत होन खरचिली होती है इसलिए इसमें वेश्टाचार होता है सावाल लोगों को पता नहीं होता है कि उनके लिए क्या चीज अच्छी है और क्या चीज बुरी है इसलिए उन्हें किसी चीज का पैसला नहीं करना चाहिए क्या लोगतंत के खलाब कुछ और भी बातें हैं जो आपके मनमे रह गई है इनमें से कौन सा तक मुख रूप से लोगतंत पर ही लागू होता है इनमें से कौन सा तक किसी भी तरह की सरकारद्वानी सत्ता गद रुपयों करने की मामले मैं लागू नहीं होता है इनमें से किस तरक किस से आप सहमत है निश्चित रूप से लोगतंत सभी समस्याओं को खतम करने वाली जादू की छड़ी नहीं है लोगतंत ने हमारे देश में या फिर दुनिया के अन्यसों में भी गरीवी नहीं मिटाई सरकार के सवरूप के तोल पर लोगतंत सर्फ इसी बन्यादी चीछ को देखता है कि लोग अपने बारे में खुद फैसला करें इससे इस बात की गारेंटी नहीं हो जाती है कि उनके सभी फैसले अच्छे ही होंगे लोग गलतियां भी कर सकते हैं इन फैसलों में लोगों को भागीदार बनाने से फैसलों में देरी होती है यह भी सही है कि लोगतंत में जल्दी जल्दी नेत्त परिवत होता है कई बार बड़े फैसलों सरकार की कार को सलता पर भी इसका बुरा असर होता है इन तर्कों से यह लगता है कि हमें लोकतंत का जो गुरूप देखते हैं वह सरकार का अधर स्वरूप नहीं हो सकता पर वास्तविक जीवन में हमारे सामने यह सवाल नहीं होता है वहाँ सवाल यह होता है कि क्या हमारे पास सरकार के स्वरुपों के जो बेकल्प उपलब्द हैं उनमें लोकतंत किसी भी दूतरे से बहतर है अब बात करते हैं लोकतंत के पक्ष में तर्ग चीन में 1958 से 61 के वीच के द्वराम बड़ा अकाल बिस्तियास का अब तक का सबसे भायावाग अकाल पड़ा इसमें करीब तीन करोर लोग भूख से मरी उन दिनों भारत की आतिक इस्तिती चीन से कोई बहुत अच्छी नहीं थी फिर भी भारत में चीन के समान अकाल प्रभूख मरी इस्तिती नहीं है अरत सास्तियों का मनना है कि ऐसा दोनों देशों की सरकारें सरकारी नीथियों के अंतर के कानत हुआ है बारत में लोगतांत्रिक बारत में लोगतांत्रिक विवस्था होने से बारत सरकार ने खाद सुरक्चा के मामले में जिस तरह से काम किया पैसा करने की जुरूरत चीनी सरकार ने महसूस नहीं की अरत सास्तियों का यह भी कहना है कि किसी भी सुतंत और लोकतंत त्रिक देश में कभी भी बड़ा अकाल बड़ी संख्या में बोकमरी नहीं हुए अगर चीन में भी बहु दलिये चुनावी विवस्ता होती तो विवक्ची दल होता तो सरकार की आलोचनकर सकने वाली सुतंत मेडिया होती तो इतने सारे लोग भूख से नहीं मर सकते थे यह उदाड़न लोकतंत को सरफसेष्ट सासन पदिती बताने वाली विसेश्ताव में से एक को बहुत धंक से सामने लाता है लोगों की जरूरत के अनुरूप आचनर करने के मामले में लोकतंतरिक सासन पदाली किसी भी अनपदाली से बढ़ता है गैर लोकतंतरिक सरकार लोगों की जरूरतों पर ध्यान भी देवी सकती है और नहीं प्रिया सरकार सबसरकार चलाने वालों की मर्जी पनिर्भा करें अगर सासकों को कुछ करने की जरूरत नहीं लगती तो उनको लोगों की इच्छा के अनुरूप काम करने की जरूरत नहीं है पर लोकतंत में यह ज़रूरी है कि सासन करने वाले आम लोगों की जरूतों पर तत्काल नियाने है लोकतंत्रिक सासन ख़विति दूसरों से बहतर है क्योंकि यह सासन का अधिक जवाब देगी वाला स्वरूप है गयर लोकतंत्रिक सरकारों की दुल्ला में लोकतंत्रिक सरकारों की बहतर फैसले करने हैं करना एक अन्म कारण पीर लोकतंत का आधार ब्यापक चर्चा और बहसे हैं लोकतंत्रिक फैसले में हर्दम जाना लोग सामल होते हैं चाज चाकर करके, फैसले होते हैं और बैटके होते हैं , अगर किसी एक मसले पर अनेख लोगों की सोच लगी हो, तो उसमें गल्तियाँ की गझायश कम से कम हो जाती है कि मत्मुन फक्रमिति मसलों पर थोड़ा समय लेकर फैसले करने तक अपने लाग भी है इससे जाना ओक या फिर गेरिजम्मेदार फैसल लेने की संभावना जटती है इस वेकाल लोगतंत बेहतर नेड़े लेने की संभावना बढ़ाता है इसी से जोड़ा तीसरा तक भी है लोगतंत मत भेदों और टकराओ को संभालने का तरीका उपलो पिकराता है किसी भी समाज में लोगों के हितों और विचारों में अंतर होगा ही बारत की तरह भारी समाजिक बिवित्ता वाले देशों में इस तरह का अंतर और भी जाना होता है अलग-अलग इलाकों में अलग-अलग समुखों की लोग रहते हैं बिवेन ने भासाएं बोलते हैं और उनकी धार्मिक मानता हैं अलग-अलग जातियां भी जुदा-जुदा दुनिया को ये सबाव अलग-अलग दिर्ष्टी कोट से लिखते हैं उनकी पसंद में भी अंतर एक समुग की पसंद दूसरे समुग की पसंद में टकराव भी होता है ऐसे टकराव को कैसे सुल जाएंगे इसे तागत के बल पर सुल जाया जा सकता है जिस समुग के पास जादा तागत होगी वर दूसरे को दबा देगा कमजो समुग को इसे मानना होगा लेकिन इससे नाराजगी और आसम दोस पहला होगा ऐसी स्थिति में विवन समुग जादा समयता साथ नहीं रह सकते हैं लोकतंत इस समस्या का इकमात सांतिकों समालान उपलत कराता है लोकतंत में कोई भी इस्थाई विजेता नहीं होता है कोई इस्थाई रुप से पराज़त भी नहीं होता है सो विवन समुग एक दूसरे के साथ सांतिकों धंक से रह सकते हैं बहारक की तरह बिवित्य वाले देश को लोगतंत ही एक जुट बनाये हुए है। बहतर सरकार और सामाजी जीवर पर प्रभाव के साब से इन तरक लोगतंत को काफी मजबूर साबित करते हैं। लेकिन लोक्तंत की पक्ष में सबसे मजबूर तरग उससे बनने वाली सरकार की कामकास से जोड़ा नहीं। यह तरग लोक्तंत और नाग्रेकों की रिस्तों का, लोक्तंत में नाग्रेकों की जो हैसियत होती है, वह किसी और वेवस्ता में नहीं होती। अगर इस बिवस्था में बहतर फैसले लेने और तरदाई सरकार चलाने का काम ना भी हो तब भी यह दूसरों से बहतर लोगतंत नागरेकों का सम्मान बढाता है लोगतंत राजनेतिक समानता कि सर्दान पर अधर रहते हैं या सबसे गरीब और अनपड़ को भी वही दरजा प्राक्त है जो अमीर को पढ़े लेके लोगों को हैं लोग किसी सासक की प्रिजा ना होकर खुद अपने सासक हैं अगर वे गलतियां करते हैं तब भी वे खुद इसके लिए जवाब दे ही होते हैं लोगतन्त के पक्च में आखित यह है कि लोग तांत्रिक व्यक्ता दूसरों से बहते हैं क्यूंकि इसमें हमें अपनी गलती ठीक करने का अउसर भी मुझत है जैसा कि हमने उपर देखा है कि इस बात का कोई की कोई गारंटी नहीं है कि लोग तंत में कोई गलती नहीं हो सक किसी भी किसमे की सरकार इस बात की गारंटी नहीं दे सकती है। इस मामले में लोकतंत का लाव यह है कि इसमें गलतियों को जादा दे तक छुपाय नहीं रखा जा सकता है। इन गल्तियों पर सार्वजनिक चर्चा की गुंजायज लोकतंत में हैं और फिर इन में सुधार करने की गुंजायज भी है इसका मतलब यह है कि क्या कि या तो सासक संभू अपना फैसला बदले या सासक संभू को ही बल्ला जा सकता है गैर लोकतंत्रिक सरकारों में ऐसा नही है हुआ शी। लोगतंत के का पंदे हमना है सब लूगतंत्रिक Да हम ऐसा सबी में समीन के समाधा निए लोकतंत्रों से चाहिए ओसा सब्स्रीर में कि यह था जिनने हम जाते हैं और ौनीया की लोगों जिनका अनुवार हो यह अच्छे पैसलों के लिए और अऊसर उपन जम इसमेए लोगों कि अच्छाओं का सम्मान किये जाने इसकी जान्दा संभावना है। इसमें अलग के लिए तरहे कि लोग जानदा बेटर बसे ससाफ साफ रह सकते है। अगर यह इनमें से कुछ काम करने में आसाफल रहता है तब भी इसमें गल्ती सुधारने की संभावना है इसमें सभी नागरेकों को जानदा संभान मिलता है इसी वजय से लोक्तंत को सबसे अच्छी सासन व्यवस्ता माना जाता है इन कार्टूनों को देख लिए हम मद्दा था बहुत ना रहा है हम और अब और सैन नहीं करें यह लिबरल बहुत घबंडी हो गए है इन्होंने सरकार में हमारा विश्वासी तोड़ दिया हमारा धन हड़क लिया है 28 चून को होने वाला चुनाव में हम वही करने जा रहे हैं जो एक कनेडियन सबसे अच्छे ढंग से करता है यानि हम उनको फिर से जिता जैंगी राजिस और मुझफर ने एक लेक पड़ा इसमें बताया गया थरगी किसी भी लोकतांतिक देश ने दोसरे लोकतांतिक देश के साब कभी लडाई नहीं लेरी यानि कि लड़ाई नहीं छड़ी, लड़ाई तभी होती, जब हम कम से कम एकदिस में गयर लोगतांतिव सरकार होती हैं, पर लिखने पढ़ने के बाद राजिस ने कहा कि लोगतांत के पक्ष में कोई अच्छा तरक नहीं है, ऐसा स्रिफ सायोग से होगा, यह समभवर की भव का अंदेशा काफी कम हो जाता है, अब हम लोग बात करते हैं, लोगतंत का बहतर अर्थ देखते हैं, आपको चेप्टर वाई इसलिए बोलता हूं, चेप्टर वाई चेप्टर पढ़ते रहे हैं, ति एक एक चेप्टर करके, इस अध्याय में हमने लोगतंत की एक सीमित और वेवडार्टमत से लिए में चर्चा किया है हमने सासन के एक स्वरूख के तौर पर लोगतंत को समझा है लोगतंत इस पेकार की ब्याक्या हमें उन्नी उन्तम विश्यस्ताओं या गुड़ों की पहिंचान कराती है जो लोगतंत की जरूरत है हमारे समय में लोगतं भाउमत को फैसले देने का अधिकार होता है और या बहुमत भी स्वर्ण सासन ने चलाता है बहुमत का सासन में चुने हुए पितिनी दियों के मात्यम से होता है यह जरूरी हो जाता है क्योंकि आधुनी लोगतंत्रिक सासन विवस्ता में इतने अधिक लोग होते हैं कि हर के लिए सब को साथ लेठा कर सामोई फैसला करपाना संभाव यह नहीं हो सकता है अगर यह संभाव हो तब भी हर नांगरे के पास हर फैसले बहाग लेने का समय इच्छा या या यूगता और कौसल नहीं होता है इसमें हमें लोकतंत की सबस्ट के किनियोंतम जरूरी समझ मिलती है इस इसबस्टता से हमें लोकतंत्रिक और आलोकतंत्रिक सरकारों में अंतर करने में मदद मिलती है लेकिन इससे हमें एक सामान लोकतंत और एक अच्छे लोकतंत के बीच अंतर करनें की छंता नहीं मिल जाती इससे हम लोकतन को सरकार से परे जाकर नहीं समझभाते हैं इसके लिए हमें लोकतन के बेतर आर्थ को समझना होगा देख लेजे कई बार हम लोकतन का परेख सरकार से अलग संगटनों के लिए करते हैं जरायने पर गौर कीए हम लोगों का परिवार कापी लोकतन रेख है जब भी फैसला करना होता है तो हमें हम सभी साथ बैठ कर आपसी सहमती से फैसले लेते हैं फैसले में बिचारों कापी नहीं मत होता है जितने मेरे फिताप लीका मुझे भी सिक्षक नापसंद है जो सिक्षक में शातरों को बोलने और सवाल पूछने की इजाज़त नहीं देते हैं मैं तो यसा सिक्षक पसंद करूँगे जो लोगतंत्रिक मानसिक्ता का हो एक निता और उसके परिवार के लोग इसपाइटी के वस सारे फैसले करते हैं कि अब लोगतंत की बात करेंगे इंने लिखोला लोगतंति सब्थ इस तरह कंपरियों फैसले लेने के उनके बुन्यादी तरीक के को बिजावर करता है लोकतांत्रिक फैसले का मतलब होता है कि उसे उस फैसले से प्रभावित होने वाले सभी लोगों के साथ विचारविवास के बाद और उनकी स्वेकिती से फैसले लेना यानि जो बहुत सक्तिसाली ना हो उसका भी किसी फैसले में उतना ही बात होना जितना की पहुँच सक्ति साली करो या बाद सरकार या परिवार पर भी लागू होती है किसी अनसंगठन पर भी इस परकार लोकतंत एक असा सिब्धान थे जिसका प्रयोग जीवन के किसी भी चित में हो सकता है कई बार हम लोकतंत सब्द का प्रयों किसी मौजूदा सरकार के लिए नहीं करके कुछ आधरसों के लिए करते हैं इन्हें पाने का प्रयास सभी लोकतंत्रिप सरकारों को सासन को दिवोर करना चाहिए इस देश में बार्टविक लोकतंत तभी आएगा जब किसी को भी फूब के पेट सोने की जड़ूबर नहीं रहेगी तो इस्तिती आपकी पता है मुझी लगता है गरीब हो बरस हमेशा गरीब बने रहेंगे कि आपने देखा होगा एक समय हमारे को राजया महराजा राज करते थे गरीबों की तभी यही घिसी पिटी इस्तिती थी पर उसके वागती करी इधान मंत्री आये हमारे यहां लेकिन आज भी वही इस्तिती है गरीबों की लोकतंत में प्रिदिक नागरिक को फैसला लेने इस समान भूमी का निभानी चलिए इसलिए बोर्ट के समान अधिकार भर की जरूरत नहीं है हर नागरिक को इसके लिए सूचना की समान और लग्दिता बुनियादी सिक्चा बुनियादी संसाधन और पक्त की निश्खा हो इंचाहिए अगर हम इन आदर्स प्रमानों के अधर पर आज की सासन वेवस्ताओं को परखें तो लगेगा कि दुनिया में कहीं भी लोगतंत नहीं है प्यवी आदर्स के रूमें लोगतंत की हमारी समझदारी हमें बारबार याए जयाद दलाती हैं कि हम लोगतंत को इतना न हत क्यों देती हैं इसनी हमें मौझूता लोगत Sozial के विवस्था को रखने की कमजोरीयों की पहिंचान करने में मदद मिलती हैं इसे हमें नियुन्तम या वे काम चलाओ लोकतंत और अच्छी लोकतंत के बीच का अंतर समझने में मदल मिलती है। इस किताब में हमने लोकतंत की ब्यापक आउदारना पर जादा बातें नहीं की। हमने सिर्फ सासन के एक तरीके के रूँ में लोकतंत की कुछ बुन्यादी, संस्थागत, स्वरुगों की चर्चा किया। अगले साल आप लोकतंत समाज और अपने लोकतंत की मूल ल्यांकर के तरीकों की बारे में और जाना बात जाने है। इस समय हमें सरे इतना याद कर लेना जरूरी है कि लोकतंत जीवन के अनेक पहलुगों में परासंगिक है और लोकतंत कई रूप गहन कर सकता है। समानता की आदार पर चर्चा और विच्चार विमर्ज के बुन्यादी सिद्धान को माना जाए तो लोकतंतरिक ड़न का फैसला की कई ही तरह का हो सकता है। आज की दुनिया में लोकतंतरिक सासन विवस्ता का सबसे आमरूप। लोगों त्वारा चुने के पितिनिदियों के मात्यम से सासन चलाना है। इसके बारे में हम अध्याय चार में ज्यादा विश्ता से पढ़िए। लेकिन जब समदाय छोटा हो तब लोगतंतरिक फैसले देने के दूसरे तरह की वही अपनाये जा सकते हैं। फिर तो सभी लोग साथ बैठकर सीधर वही फैसला कर सकते हैं। किसी गाउं की गिराम सभाव को इस तरह का काम करना चाहिए। कि आप लोगतंतरिक फैसले लेने के कुछ और तरीकों की कलपना कल सकते हैं। इसका यह भी मतलब हुआ कि किसी भी देश में आदर्स लोगतंत रहे हैं। लोगतंत जिन भी सिष्टाओं के चल्चा हमने इस अध्याय में की बेलोगतंत की नियूंतन सरते हैं। पर इनसे यह आदर्स लोगतंत नहीं बनता। एक आदर्स लोगतंत में नेड़र लेने के फिकरिया लोगतंतरिक होनी चाहिए। हल लोगतंत को इस आदर्स को पाने का प्रयास करना चाहिए। यह इस्तिती एक बार में और एक साथ सभी के लिए हांसिल नहीं की जाते है। इसके लिए लोगतंत्रिक फैसले लेने की फिकरिया को मनाय रखने और मजबूर करने की जाने की ज़गुत होती है। नागरिक की तौर पर हम चुबी काम करते हैं। वह भी हमारे देश के लोगतंत को अच्छा या कराब बनाने में बड़त करते है। यही लोकतंद की तागत और यही कमजोरी वी हिए देश का भवस शास्त्मों के कामकाच से भी जानधा नाग्रेकों के कामकाच पर निरोहत करता है यह चीज लोगतंत को अन्र सासन विवस्थाओं से अलग करती है राजसाई, तानासाई या फिर एकदल के सासन जैसी अन्र विवस्थाओं में भी मैं सभी नागरिकों को राजनिती में हिस्सेदारी करने की जरूरत नहीं रहती है दरसल अधिकांस गयर लोगतंत्रे सरकारें चांती ही नहीं कि लोग राजनिती में इससा लें लेकिन लोगतंत्रेक विवस्था सभी नागरिकों की सक्ष्रिय वागिदारी पर ही निर्वर करती है इसलिए लोक्तंत्र के बारे में पढ़ाई हो तो लोक्तंत्र एक राजनीती पर भी द्यान के अंदित करना चाहिए चलिए तो यह आपके questions दिये गए हैं इसी अध्याज से समझ दिये तो इन्हें आप लोग देख लेना आराम से पढ़िए और ध्यान से पढ़ते हैं तो आपको ऐसा कोई भी सब्ध नहीं मिला वक्त जो आप ना समझ पाएंगे क्योंकि बहुत कहानी का रूप देकर बहुत आपको समझाने के लिए बहुत कहानी गड़ेगी है अच्छी बहुत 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 बहुतर तरीके से आप में देखा होगा कि किस तरह ऐसी बाज़ता लाब करती हुए आपको सभी पक्ष्टों को दिखाया जाला है पिडियेब आपके इसकी टेलिगराम पर डाल दी गई है वहां से डाउंडोड कर लेना और अपने बास दख लेना तुझे थापका खश्टत्याए लोगतंत क्या है लोगतंत क्यों अब द्याएदो में हम लोग बात करेंगे समिधान की निर्मान समिधान का निर्मान करें नमस्का दोस्तों तो हम लोग बात करें थी NCEIT कच्छा नौबी की लोगतांत्रिक राजनेती हष्ट के नाम से जो आपकी बुक्स है उसी को देख रहे हैं तो इसमें आप लोग एक आपका अध्याय खतम कर चुके थे आज बात करने वाले इन दो अध्यायदों के बारी में इसमें हम लोग समीधान का निरमार करके रहेंगे से चिरोगता हैं आज हम लोग सब मिलकर समीधान का निरमार करते हैं अच्छी से पढ़िए और ध्यायरे के साथ लगन के जाँए अराम से कॉंसेस्ट कलियर हो जाएंगा this कि अच्छे से बने रही है परिचे पिछली अध्याय में हमने देखा कि लोगतंत में सासथ लोग मनमानी करने के लिए आजाद नहीं है कुछ बुन्यादी नियम है जिनका पालन नागरिकों और सरकारों सरकार दोनों को करना होता है ऐसे सभी नेवों का समलित रूप सम्मिधान कहला जाएं देश का सरवोच कानून होने की एसियत से सम्मिधान नागरिकों के लदिकार सरकार की सकती और उसके कामकाज के तोड़ तरीकों का नीजधारन करता है आपका सम्मिधान इस सद्ध्या में हम लोकतंत के सम्मिधानिक सवरूप पर कुछ बुनियादी सवाल उठाएंगे हमें सम्मिधान की जरूरत क्यों होती है सम्मिधान बनते कैसे हैं उन्हें कौन बनाता है और किस तरीके से बनाता है किसी लोगतांत्रिक देश के समिधान को आखार दने वाले मूल कौन कौन से है एक बार समिधार बन जाने के बाद क्या हम बाद में बदलती इस्तिरितियों के अन्रूप उसमें बदलाव कर सकते हैं इन ही सब्किर जबाब डूणने की हम लोग कौसिस करेंगे इस सद्ध्याई हाल के दिनों में समिधान बनाने कई खुधारन दच्छड अपी का करें वहां क्या हुआ और दच्छडी अपी की लोगों में ने किस तरह अपने समिधान निर्माड के काम को अन्जाम दिया है की चर्चा करेंगे और देखेंगे कि यह है किस तरह नागरीपों की जीवन और सरकार की अच्छे कामकार के लिए बढ़ी अधाचा और लब्द कराता है बात करते हैं दर्चड अफी का में लोगतांत्रिक समिधान देखिए नेलसन मंडेला मैंने गोरों की प्रिभुत के खिलाब संगर्स किया और मैंने ही आस्वेतों की प्रिभुत का गिरोद किया मैंने एक ऐसे लोगतांत्रिक और सुतन समाज की कामना की जिसमें सभी लोग पूरे मेल जोल के साथ रहें सबको समान अउसर अपलगत हों मैं इसी आदर्स के लिए जीवित रहना और इससे पाना चाहता हूं अगर जरूरत पड़ी तो इस आदर्स के लिए मैं ज्यान देन नेलसन मंडिला का कतर जिस पर दच्छड अपीका की गोरों की सरकार में देश दुरोह का मुकत्मा चलाया था और उन्हें और साथ अन निताओं को 1964 में देश में रंगभेत से चलने वाली साथन व्यवस्था गविरोत करने के लिए आजीवन कारावास की सज़ादी थी अंगले 28 वर्सों तक उन्हें दच्छड पीका की सबसी भयाव है जेल रुपेन दुईब में कैद रखा गया समझ में आया रंगभेत बाले दौर 1913 का एक साइन बोर्ड जिससे तब कि तना अपूल संबंदों का पता चलता है देख लिए इन सैंड बोर्ड पर लिखाएगी खतरा देशी आसवेट हिंदोस्तानी और रंगीन चमड़ी वालों अगर तुम रात में इस परिशर में गुसे तो तुम्हें लापता गुसित कर दिया जाएगा हत्यार बंद सुरक्चा गार देखते ही को जिमार नेंगी तो जंगली लास को लोच लोच कर खा जानी तुमने चेतावनी देदी गई है इन्हें देखे रहे हैं यहाल था पहले कि इसमें आपके कौन को सामलते देशी आसवेत इंदोस्तानी और रंगी चंपडी वाली चलते हैं रंगवेद की खिलाप संगर्स रंगवेद नसली बेदभाव पालादारित उस विवस्था का नाम है जो दच्छड अफीका में बिसिश्ट तोर पर चलाई गई कि दच्छड अफीका पर यह विवस्था यूरोप के गोरी लोगों ने लादी थे सत्रेवी और अठारवी सदी में व्यापार करने आई यूरोप की कंपिनियों ने दच्छड अफीका को भी उसी तरह हद्याय और जोर्ज बजश्टी से गुलाम बनाया जैसे भारत को पर भारत से उलट काफी बड़ी संक्या में गोरे लोग दच्छड अफीका में बस गई उन्हों इस्थानिये सासन को अपने हातों में ले लिया तो रंगवेद की राजनिती ने लोगों को उनकी चमडी के रंग के आधार पर पांटी है दच्छड अफीका के स्थानिये लोगों की चमडी का उरन काला होता है आदावी आबादी में उनका हिस्सा तीन चोथ ही है उन्हें आसवे कहा जाता है स्वेत और आसवेतों के अलावा वहां मिस्त्रित नसलों जिन्हें रंगी चमडी वाला बात कहा जाता था भारत से गए लोग भी थे गोरे साथ से गोरों के अलावा से सबको छोटा और नीचा मंद थे इन्हें बोट डालने का अधिकार भी नहीं था जैसे आप लोग उसी तरह से लेख सकते हैं जैसे आई मोग लिंच में हो रही है तो एक बड़ा तपका राश कर रहा है तो वह किसी को विमारत देते हैं इस तरह से वीड़वार में और एक आपने देखा होगा इतिहास पड़ा है तो अंग्रेज जायते तो भारत में क्या बूलते थे कि हम इन असब लोगों का बोज है हमारे उपर हम इने सब बोनाना चाहते हैं तो मतलब यह हम कर देत की सास्किय नीती आस्वरेतों के लिए खास तोर से दमनकारी थी उन्हें गोरों की वस्त्रियों मैं रहने वसने की जाज़त नहीं थी परमिट होने पर भी वहां जाकर काम कर सकते थी रेल गाड़ी बस टेक्सी होटल अस्पताल इस्कूल और कॉलेज कुस्तकाले से नहीं मागर नाय नाटगरे समुद्ध तर्णताल और सारजनक सोचलेयों तक मैं गोरों और कालों के लिए एकदम अलग-अलग इंतियाम थी इसे पित्थक करन क्या अलग-अलग करने का इंतियाम कहा जाता काले लोगों लोग गोरे गोरों के लिए आरक्ष जगेतों क्या उनके किर्जा घर तक मैं नहीं जा सकते थे आस्वेतों को संगठन बनाने और इस बेदभाव पूर्ण ब्योभार का विरूत करने कभी अधिकार नहीं था 1950 से ही आस्वेत रंगीन चम्री बाले और भार्तिय मूल लोगों के लोगों ने रंगवेत प्रणाली के किलाब संगर्स किये उन्होंने बिरूत पितर्शन किये और हड़ताल आयुजित किये बेदभाव बाली इस शासन प्रणाली का बिरूत करने वाले सक संगठन अखीकी नेशनल कॉंग्रेस के जंडे तले एक जोट हुए इनमें कई मजदूर संगठन और कई कमेनिस्ट पाई टीवी सामिल थी अनेक समझदार और समझिदन सिल गोरे लोग भी रंगवेत समात करने के आंदोलन में अखीकी नेशनल कॉंग्रेस के साथ आये और उन्होंने इस सं प्रवस्था के खिलाब आबाज उठाई लेकिन गोरी सरकार ने हजारों आश्वेत और रंगी चमड़ी वाले लोगों जत्या और दमन करके करते हुए अपना सासन जारी रखा दर्वन समुद तट पर अंग्रेगी अफिकांस वो जुलू भासा में लिखा नोटिस देखर इस पर लिखा है कि दर्वन अगर दर्वन समुद तट कानूर की धारा 37 के तहट इस तट पर नहाने का अधिकार स्रिफ सुईत नसल के लोगों को ही है अब समझ सकते हैं किस तरह है चलते हैं हम लोग एक नए समिधान की ओर तो रंगवेत की खिलाप जब संगर्स और विरूद बढ़ता गया तो सरकार को यह एह सास हो गया कि अब वह जोड़ ज तरकान ने अपने नीतियों में बदलाव शुरूंप लग बेदभाव वाले कानून को बात पस ले लिया गया राजनेतिक दलों पर लगा पितिवन्द और मेडिया पर लगी पावंदी उठा ली गयी चौवीस बर्स तक जिल में कैद रखे गए बाद नेलसन मंडेला को आ नेरा है और यह दुनिया का एक नया लोगतां त्रिक देश बन गया तो रंगेर वाली साथन व्यवस्ता समाप्त हुई वो सभी नसल की लोगों की मिली जुली सरकार का गठन हुआ याद रखे इने नेलसन मंडेला को दच्छड पीका का गांदी भी कहते हैं यह सब कैसे हुआ आईए आप साधारन बदलाव के बाद नए दच्छड पीका के पहले राष्टपती नेलसन मंडेला की मुझसे याज जाने है इतियासिक रूप से एक दूसरे के दुस्मद रहे दोर समुवरंग भेद बाली शासन विवस्था की जगए सांतिफू उन्ठन से लोगतांद्री की विवस्था अपनाने पर सहमत होगे क्योंकि दोनों को एक दूसरे की भल मन साहब परभरोसा था और वेसे मानने को तेयार थी मेरी कामना है कि दच्छड पीका के लोग कभी भी अच्छाईगा पर विश्वास करना ना चोड़े और इस बात मैं आस्था रखें की मनों से जाती पर विश्वास करना ही हमारे लो आगरे किया कि सता में रहते हूए गोरे लोगों ने जो जुल्म किया उन्हें पे मूल भूल जाये और गोरों को माप कर दें उन्होंने कहा कि आईए अब सभी नसलों तथा समानता लोगतांत्रिक मूल्नों सामादी जो और मानावधीकारों पर आधारे नए दच्छ रपीका का निर्मार करें एक पाइटी और निशन हत्याओं के जोर पर शासन किया था तो दूसरी पाइटी ने आजादी की लड़ाई की अगवाई की थी नए समिदार के निर्मार के लिए दोनों इसाथ एक साथ बैटें आज का दच्छ रपीका या तस्वीर आज के दच्छ रपीका की सोच को जागर करती है आज का दच्छ रपीका खुद को इन दनों सी देश करता है आज बात करते हैं दो वर्सों की चर्चा और बहस के बाद उन्होंने जो समिधार बनाया बैसा अच्छा समिधार दुनिया में कभी ही नहीं मना थी इस समिधार में डांगरेकों को चितने ब्यापक कदिक्यार दिये गए उतने दुनिया के किसी समिधार नहीं दिये साथ ही उन्होंने ये फैसला भी किया कि मुश्किल मामलों की समाधान की कौस्टिसों में किसी को भी अलग नहीं किया जाएगा और ना ही किसी खुबूरा या दोष्ट मान कर बरताओ किया जाए। इस बात पर भी सहमती बनी कि पहले जिसने चाहे जोग कुछ किया हो। लेकिन अब सिहल समस्या कि समाधान में सब की भागे दरी होगी। दच्छड अफी का समिधान की पिस्तावना ही इस भावना को बहुत खूब सूरत धंग से बैख करती है। दच्छड अफी का अफी की समिधान से दुनिया बर के लोकतांत्रिक लोग पेड़ा ले थी। 1994 तक जिस देश की दुनिया बर में आलोकतांत्रिक तोर तरीकों के लिए निंदा की जाती थी। आज उसे इस लोकतंत की मोडल की रूम में देखा जाता है। यह काम दच्छड अफी की लोगों द्वारा साथ रहने, साथ कम करने के द्रण, निश्चय पुराने कड़वे, अनुभवों के आंगे के लिदनुसी, समाज बनाने में एक सबक की रूम में प्रयोग करने की समझदारी दिखाने के गारण संभा हुआ। एक बार फिर मंडेला की सब्दों में ये बातें समझदारी दच्छड अफी का कसमिनान इतिहास और भविस्थ दोनों की बात करता है। एक तरप तो यही पवित समझाता है कि दच्छड अफीकी की रूम में हम एक दूसरे से वायदा करते हैं कि हम अपनी रंगवेदी, कुरूर और दमनकारी इतिहास को फिर से दोहराने की अनुमती नहीं नहीं। इस बार इतनी ही नहीं परवाद इतनी ही नहीं यह अपने देश को इसके सभी लोगों द्वारवास्तविकर्थों में सान्या करने की गोष्णा पत्त भी है। स्वेत और आस्वेत इस्तरी और पुरुष यह देश पून रूप से हम सभी का दक्या दच्च्डपी का कि सुतंता संग्राम में आपको भालतीय राष्टी आंदोलन की याद आई है। इन बिंदुवां की यादार पर दोनों संग्रसों में समानता और आसमानता बता सकते हैं। विविन समदाय की वी समंद, नेतत, गांधी-मंडेला, संग्रास का नेतत करने वाली पारटी अफिकी नेशनल कॉंग्रेस याँ आपके देना भारतिय राष्टी कॉंग्रेस, संग्रास का तरीगा, ओपन अवीस का चरित, अब चलते हमें, देखते हैं, हमें सम्मिधान की जरूरत क्यों है, जब किसी चीज की जरूरत होती है, तभी तो बनाई जाती है, बिना जरूरत का क्या किया जाती है, हमें एक सम्मिधान की जरूरत क्यों है, और सम्मिधान क्या करता है, इस बात को हम दच्छर अपीकी, अपीका के उधारन से समझ सकते हैं, इस नए लोग ऐसियत से रहने की उल्णा बना रहे थे। दोनों के लिए एक दूसरे पर भरोसा करना करपाना आसान नहीं था। उनके अंदर अपने-पने किस्म किटाद थे। वे अपने हितों की रखवाली भी चाहते थे। बहु संख्यक्त आसे इस बात पर जोबस थे कि लोगतंत में बहुमत के सासन बाले मूल सिद्धान से कोई समझता ना हो। उन्हें बहुत सारे सामाजी और आत्य कदिकार चाहिए। अल्व संख्यक्त गोरों को अपनी संपत्ति और अपने विसे सदिकारों की चिंता थी। लंबे समय तक चली बातचीत के बाद दोनों पक्ष समझोते का रास्ता अपनाने को तेजार हो गे। गोरे लोग बहुमत के सासंका सिद्दान और एक बैक्ती एक बोट को मान गए। बिगरीब लोगों और मजदूरों के कुछ पुनियादी अधिकारों पर भी सहमत हुए। आस्वेत लोग भी इस बात पर सहमत हुए कि सिर्फ बहुमत के आदार पर सारे फैसले नहीं होंगे। और भी कटिन था इससे लागू करने के लिए। पहले जरूरत थी कि वे एक दूसरे पर भरोसा करें और आगे वे एक दूसरे पर भरोसा कर भी लें तो क्या गारंटी है कि भविस में से तोड़ा ना जाए ऐसी इस्तिदी में भरोसा बनाने और बरकरार रखने का एक ही तरीका है कि जो बातें तै हुई उन्हें लिखत पड़त में ले लिया जाएं जिससे सभी लोगों पर उन्हें मानने की बातता रहे भविस में सास्कों का चुनाव कैसे होगा इसके बारे में नियम तै होकर लेकित रूम में आ जाते हैं चुनीवी सरकार क्या-क्या कर सकती है और क्या-क्या नहीं कर सकती है यह भी लेकित रूम में मौझूद होता है इन्ही लेकित नियमों में नांगरिकों की अधिकार भी होते हैं पर ये नियम तभी काम करेंगे जब जीत कर आने बाले लोग ने आसानी से और मर्माने टंग से नहीं बढ़ने भी दच्छट अपी की लोगों ने इनी चीजों का इंतजाम किया बेकुछ बुनियादी नियमों पर सहमत हुए बे इस बात पर भी सहमत हुए कि ये नियम सबसे उपर होंगे और कोई भी सरकार इनकी उपेक्छा नहीं कर सकती है उन इन्हें बुनियादी नियमों के लिखित रूप को समिधान कहते हैं समिधान रचना सिर्फ दच्छड अपी का की ही खासियत नहीं है हर देश में अलगलग समुहों के लोग रहते हैं संभव है कि उनके रस्ते दच्छड पी कही अफीका के गोरे और काले कालों जतने कट्टू का पूंड नहीं है पर दुनिया बर में लोगों के बीच बिचारों और रितों में फड़क लेता है लोग तांत्रिक सास्रा पढ़ाली हो या ना हो पर दुनिया के सभी देशों को ऐसे बन्यादी नेमों की जरूरत होती है या बात सर्फ सरकारों पर ही लागू नहीं होती है या संगठन के कायदे कानून होते हैं समिधान होता है इस तरह आपको एलाके कब कोई किलभो या सरकारी संगठन या राजनितिक दल सभी को समिधान की जरूरत होती है सम्मिधान लिकित नीमों की एक ऐसी किताब है जिसे किसी देश में रहने वाले सभी लोग सामुविक रूप से मानते है सम्मिधान सरवोच कानून है जिसे किसी देश में रहने वाले लोग जिने नागरिक कहा जाता है की बीच के आपसी संबंध तैह होने के साथ सब लोगों और सरकारों के बीच के संबंध भी तैह होते हैं समिधार अनिक काम करता है जिनमें ये पिर्मों काते हैं पहला या साथ रहे जाए बिवनत रहे की लोगों के बीच जरूरी भरोसा और सहयोग विक्सित करता है दूसरा यह सरकार करता है कि सरकार का गठन कैसे हुगा किसे फैसले लेने का अधिकार होगा तीसरा है यह सरकार की अधिकारों की सीमा तै करता है और हमें बताता है कि नागरेखों के क्या अधिकार है चौत्रा ये अच्छे समाज की कठन के लिए लोगों की आकांचाओं को ब्यक्त करता है जिन देशों में सम्मिधान है बेस अभी लोकतांत्रिक सासन वाले हो यह जरूरी नहीं है क्योंकि हम लोग देख भी चुके हैं पिछले अध्याय में कि समीधान हो या चुनाओं हो ऐसा नहीं कि देश मैं चुनाओं जनता चुन रही है तो वह संद्रूर्ण लोकतांत्रिक देश हो गया या वहाँ लोगतांत्र और एसा विएकिल भी नहीं है ठीक है वहां जाकर पढ़ लें पिछले अध्याय को आप बहुतर समझ में आ जाएगा एक लोगतंत की आखिक क्या-क्या परिवासान हो सकती है क्या-क्या वेसे इस्ताय हो सकती है लेकिन जिन देशों में लोग तांत्रिक सासन हैं वहां समीधान का होना जरूरी है लेकिन जिन देशों में लोग तांत्रिक सासन है वहां समीधान का होना जरूरी है बैटन के खिलाब आजादी की लड़ाई के बाद अमेरिकी लोगों ने अपने लिए समीधान के निमार किया फ्रांसी सी करांती के बाद फ्रांसी सी लोगों ने एक लोगतांत्रिक समीधान को मानता देए इसके बास से यह चलन हो गया कि हर लोगतांत्रिक सासन विवस्था में एक लिखित समीधान हो बात करते हैं भारतिय समिधान का गठन पहुंशते हैं लोग भारतिय समिधान का गठन देखते हैं दच्छिड अपीका की तरह भारत का समिधान ये बहुत कठिन परिस्तितियों की बीच बना भारत जैसे विशाल और विवित्ता भरे देश के लिए समिल्यान बनाना आसान काम नहीं था भारत के लोग तब गुलाम की हसियत से निकल गन्नागरेक की हसियत पाने जा रहे थे देशने धरम की आधार पर हुए बटवारी की विवीज का जीनी थे भारत और पाकिस्तान के लोगों के लिए बटवारा भारी बरबादी दहलाने वाला अन्वोटा कई विद्वाने उन्हें का अंग्रेज उन्हें विश्वार नहीं कि भारत लंबे समय तर एक होकर नहीं रह पाएगा तूट जाएगा पहले तो चुनोंती देगई कि भारत अ जा रहा उससी निपट्या निवटा अच्छे से लिए बीभाजन से जुड़ी हिंसा में सीमा के दोनों तरफ कम से कम 10 लाग लोग मारे जा चुकी थी एक बड़ी समस्या और भी थी अंग्रेजों ने देशी रियासतों के सासकों को यह आ जा दी थी कि वे भारत या पाकिस जब समिधान लिखा जा रहा था तो देश का भविस यतना सुरप्चे तो चैन्मरा नहीं लगता था जितना आजे समिधान निर्माताओं को देश के बरत्मान और भविस की चिंता थी यह आपके बल्ला भाई पटल बल्ला भाई जहावर भाई पटल इनका जीवन रहा है 18 1975 से 1950 जरम गुजरात में हुआ अंत्रेम सरकार में एक गयर है सूचना एवं पिसारन मंत्री थी बकील और बार्दॉली किसान सत्यागय की निता थी भाधती है रियासत है कि बिलाय में नेडाय कून का बाद में यह उप्यधान मंत्री भी बने आपके बल्लबाई पटल देश्री रियासतों को बिलाय करने में इनकी सबसे बड़ी भूंगता रही है यह आपकी सरोज निनायरू इनका जीवन रहा है 1889 से जनम आंध्र विदेश में हुआ था इनका कवीत्री लेखी का राजनेतिक कारिकात था कॉंग्रेस की अग्णी महलाने था अबाल में उत्तर विदेश की राजपाल रही है कि पहली राजपाले है याद रखिये किसी भी राज़िगी समिधान निर्माण का रास्ता सारी मुस्किलों के वाथ्यूद भारती समिधान निर्माता ओं कोही बड़ा लाजपता है दच्छन पीका में जिस तरह समिधान निर्माण के दौत में ही सारी बातें परसाहमती बनानी पड़े वैसे इस्तिती उस समय भारत में नहीं थी भारत में आजादी की लड़ाई के दोरानी लोगतंत समय अधिकांस बुनियादी बातों पर राष्टिय सहमती बनाने के काम हुचुखत हमारा राष्टी अंदूलन सरफ एक विदिशी सप्ता के खिला संगर्ष बरन नहीं था यहना केवल अपने समाज कुफ़े से जगाने का बरन अपने समाज और राजनिती को बदलने नए सरे से गढ़ने का अंदूलन भी था आजादी के बाद भारत को किस राष्टे पर चलना चाहिए इसे लेकर आजादी के संगर्ष के द्वरान भी तीके मतवेद थे ऐसे कुछ मतवेद तब तक भी बने हुए हैं पर कुछ बन्यादी बेचारों पर लगवत सभी लोगों की समती कया हो चुकी थी 1928 में ही मोतिलाज नहरू और कॉंग्रेस के आठ अन नेताओं ने भारत का एक समिधान लिखा उन्नीस तो इकत्तीस में कराची में हुए भारती राष्टे कॉंग्रेस के दिवेशन में एक पिस्ताओं में यह एक रोप रेख्या रखी गई कि आजाद भारत का समिधान कैस अधिकारों की रक्षा की बात की गिरी इस पेकार समिधान की रचना करने के लिए बैठने से पहले ही कुछ बोनेयादी मूलने उपर सभी नेताओं की सहमती पंचुकी थी ओपनेवेसिक सासन की राजनितिक संस्थाओं और वेवस्थाओं कुछ जानने समझने से भी नई राजनितिक विवस्था का सवरों तैय करने में मदद मिली अंग्रेजी होकुमत से बहुत समलोग लोगों को बोटका अधिकार दिया था इसके अधार पर अंग्रेजों ने जिस विधायगा गगठन किया ता हुआ है बहुत कम्जोर थी 1937 के बाद पूरे वेटिस सासन बा भारत में प्रादेशिक असेंबलियों के लिए चुनाव कराएगे इनमें बनी सरकारें पूरी तरह से लोगतांत्रिक नहीं थी पर विधान सभाओं में जाने और काम करने का अभू तब बहुत लाबदायक हुआ कि इन्हें क्योंकि इनी भारतियों भारतियों लोगों को संस्थाओं ॔र विवस्थाऑं बनानी तीर और चलाना था इसी कारण भारतिय समीधान में कई संस्थाओं और विवस्थाओं पुरानी विवस्थासी लगवात जस्क अपना लीयाई था जैसे ही की 1935 का भारत का ऑर्सरकार कानम यह आपके अबुल कलाम आ जाते। इनका जीवन रहा है 1888 से 1959 जनम हुआ था साउधियरम में एक शिक्छावित लेखक, धराम सास्तों के ग्याता, अर्वी के विद्वान, कॉंग्रेसी नेता और राष्टी रांदुलन में अगडी भूंचा नेवाई, मुसलिम अलगावव भूंदब राष्टी विरोधी थी बाद में पहले केंदरिया मंतरी में शिक्छा मंतरी बने। केंद्रिय मंतरी मंदल में पहले आपके शिक्छा मंतरी थे, अबुल कलाम आ जादू। इस Anne, पॉयंट याद रखा कि उन्हें बाहर की विचार और अनभवों को अपनी ज़रूरत के अनसार अपनाने में कोई हिचक नहीं हुए हमारे अनेक निता फ्रांसेशी करांती के आदर्सों बैटेंड के संसरिय लोकतंत के कामकार और अमेरिका के अरिकारों के सूची से काफी पिरभावित थी रूस मे हुए समाजबादी करांती ने भी अनेक भारतियों को पिरभावित किया वे सामाजिक और आर्थिक सम्ता पर आधारिक विवस्ता बनाने की कल्पना करने लगे थी लेकिन वे दूसरों की सिर्फ नकल नहीं कर रहे थी हर कदम पर यह सवाल जिरूर पूँचते ते कि क्या ए चीज़ें भारत के लिए उपेप्त होगी इन सभी चीज़ों हमारे समिधान के निर्मार में मदद लिए यह आपके टीटी किष्णे मेहनन है अठारे सो नियारव से उन्नीसों चोगतर तर इनका लिए मदा जनम तमलाडु में हुआ प्यारू कमटी के सुधस्ते उद्मी और कॉंग्रेसी नेता थी बाद में केंद्रिय मंदल में वित मंत्री बनी जैसा कि आपको पता हुआ ॏ कि हमने कहते हैं हमने कही जगे से समिधान कि जब अपना गठन किया बनाया तो कहा moral देश कुई अम्यरिका हो फर चाही रोस हो अफीयगा ऑस्स्टलिया हो जैसे इसतरह कि कहते हैं का पधार पधार समिधान कंशोंसे प्हता हरा लेकिन हमने क्या किया कि जस्का तस नहीं रखंगी अब समीधान को जैसे हमने आपका अधिकार लिये अब जस्की तस बहरत मेंसामिलने ही जिस्की तस अपने केशिफ साबस्पाराइट है उनी को हमने लिया बाकी किसी भी देश से जस्का तसलीकत भारत में सामिल नहीं किया भारत की सम्मिधान सभा की बारे में पिर भारत की सम्मिधान की निर्माता कौन दो यहां आपको सम्मिधान बनाने में तरहों क्या निवाने वाले कुछ निताओं की बारे में बहुत संचि देखिए राजिनिक्साल सहाब 1884 से 1963 यह रही यह बिहार कि थी इनका जनम बिहार में हुए समिधान सभा की अध्यक्ष थी इस्थाई अध्यक्ष थी ठीक है बकील और चंपारा सत्यागे की प्रमुक्त भागीदार तीन मार कॉंग्रेस सत्यास बाद में भारत की पिथम राष्टकदी बनें याद रखिए डॉक्टर सिजद्यानन सिंग्ष यापकी आइस्थाई अध्यक्ष थी समिधान सभा की लेकिन इस्थाई आपकी डॉक्टर र समिधान सभा के लिए समयनाएंच सभा के लिएप युलाइऑ 1946 में चुनाओए समिधान सभा की प्रहिए देश यस्था पाहारित की सभाच और पाकिस्तान सभा बारती समिधान लिखने बाली सभा में 299 सदस्ति इसने 26 नवंबर 1929 को अपना काम पूरा किया 26 जनवरी 1950 को लगूगा इसी दिन की याद में हम हर साल 26 जनवरी को गड़तन तुबस मनाते हैं याद रखिए कुछ विरावधान तो आपके 26 नवंबर 1929 को लागू हो गए थी लेकिन पूरी तरह से आपको समिधान 26 जनवरी 1950 को लागूगा जैपाल जैपाल 1903 से 1970 तक इनका जीवन का लागूगा जनम इनका जारगंद में हुआ एक खिलाड़ी और सिक्षा वित्ति भारती होकी टीम के पहले कप्तान आदीवासी महसाभा के संस्ताफ़ पकद्यक्ति बाद में जारगंद पार्टी के संस्ताफ़ रहें ठीक है आगे चलते हमको एद इस सभा द्वारा 50 साल से भी पहले बनाए संविधान को हम क्यों मानते हैं हमने पहले ही एक कारण का जिटकर किया है संविधान सिर्फ संविधान सभा कि सदस्तों के विचारों को यह बैक्त नहीं करता है यह अपने समय की व्यापक संतियों को बैक्त करता है दुनिया के कई देशों में समिधान को फिर से लिखना पड़ा क्योंकि समिधान में दर्जे बुनियादी बातों पर परी वहां के सभी सामाजिक समुहों राजनेतिक दलों की सहनुती नहीं थी कई देशों में समिधान है पर हुए कागज कुछ टुकड़ा है या किसी भी अन्य किताब की तरह का दस्तवेज भर है कोई भी उस पर आचन नहीं करता पर हमारे समिधान का अगवा एकदम अलग है पिछली आदी सदी से जंदा किया होती है मैं अनेक समाजिक समुहों ने समिधान के कुछ प्रावधानों पर सवाल रता है पर किसी भी बड़े समाजिक समुह या राजनितिक दलों को समिधान की व्यत्ताफत सवाल नहीं था या हमारे समिधान की आसादान अपलब्दी है आज भी आप देखते होंगे कि समि वरोजा है समिधान पर यह आपके हैच सी मुखर जी अठाइसो सतासी से उनीसो चक्ट मन रहायन कर जी बनका तो इतने दने विज इंदिगी रही इन के जनम इनका बंगाल में उगाता है समिधान सभा के उपाद्यक्ष थे पिछल दिन लेकर और सिप्छावित थे कॉंग्रे बने जी द्रुगापाई देशमुक निस्सोनों से उनीस सिख्यासी जनमिन का अंध्यविदेश में भुगा बकील और महिला मुक्ती कार्यकर्ता थी आंध्य महिला सभा की संस्थाफत कॉंग्रेस के सक्क्रे नेता थी बाद में केंद्रिय समाज कल नेयाड़ गोर की समिधान को मानने का दूसरा कारण है कि समिधान सभाव भारत के लोगों का ही पित्ति निदित कर रही थी उस समय सार्भौन वर्स्क मतादिकार नहीं था इसलिए समिधान सभा का चुनाव देश के लोग प्यत्यक्चिड़न से नहीं कर सकते हैं इसका चुनाव मुक्रोख से उन प्रांथी एसमलियों के सदस्वों ने ही किया था जनका जिक्र हम पहले कर चुके हैं इसके कारण देश के सभी भोगले देशों का चेत्रों का इसमें उचित पिति निदित हो गया था इन सभाव में भारतिय राष्टी कॉंग्रेस के सदस आसे थे जो कॉंग्रेस के विचारों से जह्मत नहीं थे सामाजिक रूप से सभा में सभी संभू जाती वर्ग धरम पैसों के पैसों के लोग पैसों के लोग थे समिनान सभा के गटन सारगों वैस्क मतादिकार के जड़िये हुआ होता तो तरह भी इसका स्वरूप काफी क कुछ इसी तरह होता है अब आपने देखा होगा गांधी की और अमबेटकर साब की विचार कई जगह नहीं मिले नहीरूजी से कई जगह मतविद रहे लेकिन उन्हें कानून वंतरी बनाये गया बिरोध होने के बाद भी उन्हें पद्दी आ गया यही तो महारे समिनान की खास लिए थे क्योंकि नहीरूजी और गांधी जानते थे कि एक कानून की अच्छे समझ रखते हैं इसलिए उन्हें कानून वंतरी बना करें जाए और अन्तता जिस तरह समिधान सवाने काम किया हुआ समिधान को एक तरह की पवित्ता बेदिता दित्त है समिधान सवा का क काम काफी विवस्ति खुला सरब समले सरब सम्मिती बनाने के प्रयास पर आधा रहता सबसे पहले कुछ बन्यादी सिद्धान तैगी और उन पर सबकी सहमती बनाएगी फिर प्यारूप कमिटी के प्रमुक डॉक्टर बीरा बीयार अंबेडकर ने चर्चा के लिए एक प्य प्यारूप की पितेगदारा पर कही कही दोर में चर्चा हुई दोहजार से जान्दा संसुधन पर बिच्छार हुई तीन बरसों में एक सब चोदै दिनों की जंबीर चर्चा हुई सभा में पेस हर बिस्ताव हर सब्ल और वहां कही गई हर बात को रिकॉर्ड किया गए और समाला गए इनक कॉंस्टिट्यूट असेमली डिविट्स नाम से बारे मोटी मोटी खंडों में पिकासित किया गए इनी बरस बहसों से हदर प्रावदान के पीछे की सोच और तर्ग को समझावे जा सकते हैं समिधार की ब्याक्या के लिए इस बहस के दस्तावेश का उप्य अब चलते हैं हम लोग भारती समिधान के बुने आदी मूल ने उपर भारती समिधान के बुने आदी मूल देखते हैं इस किताब में हम विविन बेसें उपर समिधान के प्रावदान का अध्यन करेंगे अभी हम यह जानने की कौसिस करें कि हमारा समिधान के पीछा का धरसन क्या है यह काम हम दो तरीके से कर सकते हैं, अपने निताओं के समद्धान, समदनी विचार पढ़कर, हम इस बात को समझ सकते हैं कि परण, तेहें परणतु हमारा समद्धान स्वाएम अपने दर्सन के बारे में जो कहता है, उसे पढ़ना भी उपना ही ज़िरूरी है, समद्धान के यही काम करती है आए इस पर बारी बारी से ग्रोल करें सपने वह और वाहिदे आप में से कुछ को भारतिय समिधान निर्माता की सूची में एक बड़ा नाम ना होने परहरानी होई होगी यानि कि मातमा गांधी का नाम बेश समिधान सभा की सदस नहीं थे पर समिधान सभा की अनेक सदस उनके विचारों के अनुवयाई थे 1931 मैं अपनी पतिका यंग इंडिया किसकी पतिका है गांधी जी की ठीक है मैं उन्होंने समिधान से अपनी अफेक्षा में लेखाता हूँ जो से गुलामी और अधीनता से मुक्त करें मैं ऐसे बहरत के लिए प्रयास करूंगा जिसे सबसे गरीब व्यक्ति अपना मांने और उसे लगे कि देश को बनाने मेन उसकी भी और वागयतारी है ऐसा भारत जिसमें लोगों कमकुछ बर निम्नबरग ना रहें ऐसा भारत जिसमें सभी समधाय के लोग पूरे मेल जोल से रहें ऐसे भारत में चुगाचूत या सराप और नसीली चीजों के लिए कोई जगह ना हो औरतों को भी मर्दों जैसे अधिकार हों मैं इससे कम पर संतुष्ट नहीं होंगा बल्देव सिंग उन्नी सो एक से उन्नी सो एक सठ जनम हर्याना सफल उद्मी और पंजाब विधान सभा में पंतक अकाली पार्टी के नेता समिधान सभा में कॉंग्रेट द्वार मनुनित बाद में केंद्रिय मंत्री मंदल में या के रक्षमंत्री भी रहे बल्देव सिंग टीक कनेया लाल मडी मडिकलाल मुन सिंग 1887 से 1971 तक निका जीवन का जा जनम गुजरात में उगा था बकील एतियासकार और भासा वित्ति कॉंग्रेशी नेता बाद में गांधी बाद में केंद्री मंत्री मंदल में मंत्री रहे सुतंत पार्टी के संस्थापत भी रहे स्यामाप प्रिसाद मुखरगी 1901 से 1903 जनम पश्यमंगाल में अंत्रिम सरकार में उत्यव एबं आखूर्ती मंत्री सिक्षा विद और बकीले हिंदू महसाबा में सक्रिय बाद में भारतिय जनसंख के संस्थापत रहे बेदभाव और गेर बरावी मुक्त भारत का सपना डॉक्टर अंबेडकर के मन में भी था जन्होंने समिधान निर्माण में मत्पून भूमिका निवाई आसमानता कैसे दूर की जा सकती है इस बारे में उनके विचार दूसरों से लगती है उन्होंने एकसर गांदी और उनके नजरिये की खटू आलोचना की समीधान में दियेगे अपने अंद्रिम भासन में उन्हेंने अपनी चिंताओं को बहुत इस्पर्ट जंग से रखा थ 26 जन्वरी 1950 को हम बिरोधावासों से बरे जीवन में प्रिवेश करने जा रहे हैं राजनीती की मामले में हमारे यहां समानता होगी पर आर्थिक और आर्थिक जीवन आसमानता से बरा होगा राजनीती में हम एक व्यक्ति एक वोट और हर वोट का समान मत कि सिद्धानत को मानेंगे अपने सामाजीक और आर्थिक जीवन में हम अपने सामाजीक और आर्थिक दांचे की कारण ही एक व्यक्ति एक वोट कि सिद्धानत को नकारना जारी लखेंगे हम इस विरोधावास पूर जीवर को कितने लंबे समय तक जीत रहेंगे हम अबने सामाजीक और वह आरृतिक चीवन में कब तक समानता को में नकारदी रहेंगे अगर यह नकारणा जान्दा लंबे समय तक चला तो हम अपने राजनेतिक लोकतंत को यह संकट में डालेंगे भीम रावं बिड़कर देख लिजिए 1891 से 1956 तक इनका जीवन चला मद्धिश में इनका जनम गुए था प्यारव कमिटी के अध्यव्ष थे सामाजी किरांती चिंतक किरांतीकारी चिंतक जातीकत बटवारे और भेदभाव की खिलाव अग्णी आंदूलनकारी थे भारत में सुतंद भारत की पहली सरकार में कानून मंत्रियों रेपब्लिकन पार्टी ओप इंडिया की संस्ताफ़ दूई रही याब रखना कि यह आपके जवाहलाल मेहरू है 1889 से 1964 तक इनका समझ जनम उत्तरपिश में अंत्रिम सरकार के पिदान मंत्री बकील और कॉंग्रेज नेता समाजवादी लोकतंद और समराजवाद बिरूत की भक्षिदर बादम भारत की तिरह मिंत्री सौनात लहेडी 1901 से 1984 जनम पश्चिमंगाल में से लेका कोर संपालत थे बादमें पश्चिमंगाल विधान साभा में सदस्वीरे आखर में आई हम 15 अगस्त 1947 मद्रात्री के समय समिधान सभा के दिये में दिये जवाहलाल नहिरू के पिस्ट भासर्ण को यहाद करें या पर पंडी जवाहलाल नहिरू ने मासर दिया था बरसों पहले हमने अपनी नीती के साथ साथ चातकार किया था और अब वक्त आ गया है कि हम अपने बादों पर अमल करें पूरी तरह या हर तरह से नहीं तो कापी हफ्तर गणियां जब ठीक मत रात्री करन घंटा होती होगी तब भारत नए जीवन की सुवात करेगा आजाद होगा यानकी इतिहास में कभी कभा ही सही पर एक ऐसा च्छण जरूर आता है जब आप पुराने को छोड़कर नए में प्रिविश करते हैं जब एक युकांत होता है और जब लंबे समय से किसी राष्ट की दभ पूर इसके लोगों ततह उसके उस्ते भी अधिक मानावता की सिवा में समल्पित करें यही हमारे लिए पूचेत है आजादी और सत्ता जिम्मेंदारियां लादी है भारत के संपर्भू लोगों का पितिनेधित करने वाली इस संप्रुभूता संपन सभा प been गया सब्सद इसमें कुछ दर्द अभी भी बने गुए है फिर भी इतियास अभी चुका है और अब भावेस्थ में सुनायरी संकेत दे रहा है या भावेस्थ बहुत आराम करने या सुस्ताने पत का नहीं बल्कि उन वायदों को पूरा करने के लिए नियंतर प्रयास करने का है जिने हमने अब अफसर किया है और एक सपत हम आज भी लेंगे भारत की सेवा करने का अज़द दुख और परेस्यानियों में पड़े लाकों करोणों लोगों की सेवा करना है इसका अज़द है कि दर्दिता आज्ञान बीमारियों का अउसर की समा आसमानता कांद हमारे युग के महान हमारे आज़ादी की काना हार आप से आसु पहुचने कि है संभावए की हमारे काम हमारे भर से पूरा नहीं ना होगा जब तक लोगों की आपकों में आसु कर्ष्ट है तब तक हमारा काम खतम नहीं होगा इस आपका पंडिजवाहलाल नहीरू का भासन इस पता है एक बात आज की राजनीती में और तब की राजनीती में जमीन आस्मान का पढ़ते हैं अब क्या है आप समझ रहे हैं अब वो राजनीती नहीं रहे गई है गांदी नहिरु वाली बात करते हैं हम लोग अब आंगी चल की समिधान का दुशार जिन मूल्यों से सुतंता संग्राप की पेड़ा दी और उसे दिशा नेदिस दिये जो इसक्रम में जाज परक लिए गए बे भारती समिधान की पिस्तावनों में इन्हें सामिल किया है बारती समिधान की सारी दार नहीं के अनरूप बने च Ο्हbnस में सब्सक्रम में इत्ता लेकर अपने समिधान की पिस्तावना का पिस्तावना के साथ करते हैं आईए हम अपने समिधान की पिस्तावना को बहुत साधानी से पढ़ने और उसमें आए पितिक मत्पूर सब्द के मतलब को समझे समिधान की पिस्तावना लोगतंद पर एक खुबसूरत कभिसाती लगती है इसमें वह दर्सुर सामेल है जिस पर पूरे सम्चान का निर्मा हुए है यह दर्सण सम्चार के क heating चारों की आध्यकार की पर फैसले की मुल्याकर और परिक्षर का मानत टेहुता है इसके सहारे परेखा जा सकता है कि कौन पर तक है कौन रह अच्छा या बुरह है इसमें भालतिय समिदान की आत्मा बसती है गर्पिस्तावना की आसपास ही आत्का पूरा समिदान गूमता है यहां देख लेते हैं कुछ पॉइंट दिये गए सयुत्तराज जी कि हम सभी लोग अधिक अच्छा स्थंग बनाने नयाय की स्थापना करने गरेलू सांती बनाने, सांजा सुरक्षा विवस्ता बनाने, जन का लियाड को बढ़ावा देने तो था अपने और अपनी सम्रिदी में तो दंता का लाप लेने के लिए सयुत्तराज जी अमेरिकास के इस समिदान को स्थाफिक करते हैं और इसका विस्तेख करते हैं हम दच्छड अफिका की लोग अपने इतिहास में हुए अन्याय को सुविकार करते हैं और अपनी मुवी पर आजादी और न्याय के लिए संगर्ष करने में कर्ष्ट उठाने वालों को सलाम करते हैं अपने देश को बनाने और विक्सित करने में मदद करने वालों का अदर करते हैं और मानते हैं कि दर्चिन अफीका उन सभीका है जो यहां रहते हैं यहां की विवित्ता से जुड़े हैं इसलिए सुतंत रूप से चुनी के चुनी अपने पितिनिदियों के मात्यम से अपने गरतंति के सरवोच कानून के तोर पर इस समीधान को सुईकार करते हैं जिससे पहले कि बिभाजन मिटे लोकतांत्रिक मूल, मूल्यों सामाजिक न्याय और मौलिक मानावधिकारों पर आधारित एक समाज बने एक ऐसे लोकतांत्रिक और मुप्त समाज की स्थापना हो जिसमें सरकार लोगों की एक्छा के नुसार बने और चले और हर्च नागरेक को कानून से समान सरक्षन बिले सभी नागरेकों के दीवन की गोडवत्ता में सुधार हो और हर एक प्यक्ति की संभावना को फलने पूलने की सुधनता हो और एक सयुक्त और लोकतांत्रिक दच्छ रफीका की निन्यमार हो जो राष्णों की संभू में एक संपर हो देश के तोर पर अपना उच्जित काम प्राप्त कर सके इस और हमारे लोगों की रफ्चा करें कि एक आपकी पूरी कि उद्देशी का देखिए पढ़ लेते हैं पहले पिर देखते हैं हम लोग आपको बड़ी एक-एक अध्याय पढ़ना है ठीक है भारत का समिधा कुद्देशी का हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण फिर्भुत्य संपन समाजवादी पंतने रपेक्ष लोगतंत्रात्मक गड़राज बनाने के लिए तता उसके समश्त नागरेकों को सामाजिक आर्थिक राजनेतिक में आये विचार अभिव्यक्ति विश्वास धरम और पपासना की सुधनता पितिश्ठा और और आउसर की समता राप्त कराने के लिए तता उन सम्में ब्यक्ति की गरिमा राष्ट की इरिकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंदुता बढ़ाने के लिए द्रड संकल्प होकर अपनी समिधान सवादें आज तारीक यानि 26 नवंबर उन्नी सो नंचास को मिती मार्क दर्स मार्क सीस सब्तिमी संबत 2006 विक्रमी को इद्धत द्वारां इस समिधान को अंगीकित अधीने में और आत्मर्वित करते हैं यह आपकी क्रिस्तापना यह आप कंठस्त याल रहना चाहिए ठीक है इसे याद कर देना अब इसके हम लोग अलगला सब्तों की बारे में जानते हैं हम भारत के लोग भारत को भारत की समिधान के नियमाण और अधी नियम भारत की लोगों ने पितीनी दियों के माद्यम से किया है नागी से किसी राजा या बाहरी आदमी ने उन्हें दिया है अब आप लोग जाते हैं कि अभी भी आपका समिधान में संसोधन होता है तो कौन करता है उसमें आपके राजसभा भी सामिल रहती है लोगसभा भी सामिल रहती है और राजसभा और लोगसभा को पित्यक्ष कह लेती है या बेजा आप लोगों नहीं है अब यह गल्ती हो सकती है कि आप ने गलत लोगों को भीजा हो लेकिन भेजते आप लोग ही मतलब जनता यान ऐसा बीन आप अपने प्रिये बिधायक को चुनते हैं यानि कि rust and do you do प्रेस अब आप से ही हैं, अब आपके बारे में क्या फैसला लेती हैं, उन पर निर्वार करता है। प्रभुत संपन्द लोगों को अपने से जुड़े हर मातमली में फैसला करने का सरवोचा दिखाए, कोई भी बायरी सकती भारत की सरकार को आदिस नहीं दे सकती। प्रेस समाजबादी, समाज में संपदा समविक रूप से प्यादा होती हैं, और समाज में उसका बटवारा समानता की साथ होना चाहिए। साकार और जमीन उद्ध्यों दन्यों की हगदारी से जुड़े काहले कान इस तरह बनाएं कि सामजे कारतिक आसमानता कम लेकिन पता है, हकीकात ही है कि काहती हद तक अभी भी आसमानता मिटी नहीं है, हमारे समाज में पता नहीं कब तक चलेगी। अभी भी आप देखते हैं कि कुछ भी हो, सबसे जाना मार किस पर पड़ती है, गरीब तब किसान मजदूरों पर, क्या उनका गरीब होना गुना है करते हैं, जिससे उनों ही पर सब कुछ थोप गिया जाता है। आँगे चलते हैं पंतने रुपेच नाग्रेकों को किसी भी धर्म को मानने की पूरी सुदंता है, लेकिन कोई धर्म अधिकारी नहीं है। सरकार सभी धार में मानता हूं, वो आचन को समान देती है। ठीक है। एक बात और हमें सा याद रखी है। कि मैं अभी पढ़ रहा तक कल पर सूँ, न्यूजपेपर। कि कहीं भूख से जब पूरा परिवार, पांच-छा परिवारस में चार बच्चे थे और उसके माबाप, उनके माबाप जोगी हूं, तो उन माबाप ने सुसाइड कर लिया जब मेडिया में ख़वर उठने लगी, तो मेडिया वाले भी अपना धरम नहीं नवारे, MLA MP तो नवाई ही नहीं रहे, लेकिन वो भी अपना धरम नहीं नवारे, पाई अगर मौत से पहले पहुंच जाते तो उन्हें बचाया जा सकता था कि नहीं बचाया जा सकता था, यह तो पुलिस से बदतर रिस्तिती में पहुंच वे हैं, कहते नहीं कि पुलिस कुछ टायम बाद ही पहुंचती है, जब क्राइम हो जाते हैं, तो इनका भी वही हाल है, नेता मुखत, लोग तंतरातमत, सरकार का एक ऐसा स्वरूप, जिसमें लोगों कुछ समान विराज अधिकार प्राफ्त रहते हैं, लोग अपने सासन का चुनाओ करते हैं, वो उसे जवाबत ही बनते हैं, यह सरकार कुछ मुन्यादी निमों के अनरोग चंती हैं, गड़ राज, गड़ राज सासन का प्रमुक लोगों द्वारा चुना हुआ, बेखती हुआ, ना कि किसी बं जैसे पिदल मंतरी बनीगा, तो आपने MP चुने हैं, अपने MP को चुना है, अब सभी आपके MP स्था लेगी को हमारा पिदल मंतरी बनेगा, ठीक है, लेघ। तो आपके गवारा आपका पूरा हात रहता हैं, बनाने में बिखालों न्या है, नागरेकों के साथ उनकी जाती धरम और संगत धरम और लिंग क्या दार पर बेदभाव नहीं किया जा सकता है यह बात आप समझ रहें कपकी बात है 49 से कवर 26 नवंबर 1909 आज हम कहां खड़े 2020 में 21 सदी में आगए लेकिन यह पूरी तरह से आपका खात्मा नहीं हुआ है समिदार में लिख दिया गया है आज सिक्टन उननी सो पुननचास की तरी तब से आज तक यही चल्दा है सुदंतार नांगरिक कैसे सोचें किस तरह अपने विचारों को अभिव्यक्त करें और अपने विचारों पर किस तरह हमल करें इस पर कोई अनुचित पावंदी नहीं है आपको बोलने की, संगटन बनाने की, इस तरह की घुपने फिरने की सब सतनता है, ठीक है, इस पर कोई अप्पावंदी नहीं है, आर्टिकल 19 के थैर आपको सभी सतनता हैं दीगेंगा, समतार, कानून के समख्च सभी लोग समाने, पहले से चली आरे, सामाजिक आसमनताओं को समाप खुना होगा, सरकार हन नांगरिक को समान अउसर और बलद गारानी की विवर्षा कोई, बंदुता है, हम सभी ऐसा आचन करें, जैसे की हम एक परिवार के सतन, कोई भी नांगरिक किसी दूसरे नांगरिक को अपने से कमतर ना माने, तो यह आपकी बंदुता होगा, म अगर इंसान के दिमाग में एक बात है, घुष्ट जाए, अच्छे से, कि उसका जीवन इस धर्थी पर इस्थाई नहीं है, तो वो आदे जो को करम है, यानि की भेष्टा चार है, वो नहीं करेगा, लेकिन आदमी एक बात ठान के बेढ़ जाता है, कि मैं धर्थी पर अमर तो मुझे किन रास्तों को चुनना चाहिए, उन रास्तों को चुनना चाहिए, यह जो हमें सांती दें, और हमें अपने आप से सिकाय पुना रहे है, अगर कल हम मर जाते हैं, चले जाते हैं, तो हम अपने अपने संतुष्ट तो हैं, किसी के साथ ना तो मैंने औरा किया, न समिधान तरी मुल्म और दसन का बयान बत नहीं है। जैसे हम पहले जिक्र किया है, कि समिधान इन नमुल्लेओं करता दोक या जिसे हम भारत का समिधान कहते हैं, उसका अधिकान सिस्वा सहां इनी वैवस्ताओं को टाइब करने माला है। या एक बहुत ही लंबा उबिश्थित दस्ताविजी इसलिए समय समय पर इसे नया रूप देने के लिए इसमें बदलाओ की जरूरत पर से बारती समिदान के निन्वाताओं को लगा की से लोगों की भावनाओं के इन रूप चलना चाहिए और समाज में हो रहे हैं बदलाओ को समय पर समय समय पर सामिल करने का प्रावदान भी रखा इन बदलाओ को समिधान संसुधन कहते हैं समिधान ने इन संस्थागत विवस्थाओं को बड़ी कानुवी बाहसा में दर्ट किया अगर आप समिधान को पहली बाद पढ़ने तो इससे समझना मुश्किल लगी है फिर भी संस्थाओं के बुनियादी स्वरूप को समझना बहुत मुश्किल नहीं है किसी भी समिधान की दर्यभारती समिधान भी बे नियम बताते हैं जिनके अनसास सासकों का चुनाव किया जाएगगी इसमें सबस्थ लिखाएगी किसके पास कितनी सकती होगी और कौन कि इस बारे में फैसले लेगा साथ ही समिधान नागरेकों को कुछ इसबस्थ अधिकाल देगा सरकार के लिए लच्मट रहे का तैतर देता है कि सरकार इससे आंगे नहीं बढ़ सकती है पुस्तक के सीन तीन सेस तीन अध्याय बारती समिधान के इनी तीन पक्षों के बारे मे हैं पिते एक अध्याय में हम कुछ प्रमुख समिधाने प्राओधानों पर नजड़ा डालेंगे वह समझने की कौसिस करेंगे कि लोग तांतरिक राजूती में एक इस तरह काम करते हैं लेकिन यह किताब भारती समिधान के द्वारा इस थाब ये सारी प्रमुख पर आपके अंगले वार्स की पताम में भी सहचा करेंगे यानिकी अंगली वार्स में यहां के कुछ सब्द दीए गए यहने भी देख लीज़े रंगवेद दच्चर अपीका की सरकार की 1949 से 1989 की बीट काले लोगों के साथ नसली अलगाओ वो खराब बेवार करने वाली सासनोज धारा किसी दस्तावेच का खास इसा यानिकी अनुचे समिधान संसुन देश की सर्वोच बिधाई सत्ता द्वारा उस देश की समिधान में किया जाने वाला बदला समिधार सवा, जनपिती निदियों की वह सवा जो समिधार लिखने का काम करती है प्यारूर, किसी कानूनी दस्तविच का प्यारा भी करूँ दर्वसन, किसी सोच और काम को दिशा देने वाले बुनियादी बिचार, पिस्तावना समिधार का हुआ है पहला कतन, जिसमें कोई देश अपने समिधार की बुनियादी मोल गया हूँ और अवधार्णाओं को इसपर्ट धंसे करता है देश दुरूर, देश की सरकार को खार फेटने की कौसिस करने का अपरहाद आपका देश दुरूर इसी अध्याय से सम्मधित आपकी एपिस्टन है, इन्हें भी आप दो देख सकते हैं, पीडियेप जो आपकी है, टेलिग्राम पर डली हुए, वहाँ से अपने पास रख लें, और कच्छा नौवी से आपकी बुक्स, अकीकत में आपके लिए बहुत लाबदाये सिद्ध ह इसलिए अब इन्हें अच्छे से पढ़िए, कच्छा चटवी से लेगा साथ आठवी तक, तो यह आपका नीचे से बेश बनाने में सहूलियत दे रही थी, लेकिन अब यही आपके लिए जरूरी है, ठीक है, तो यह था आपका दूसरा द्याय, तो तीसरा द्याय होगा आ चुनावी राजनीती के बारे में हम लोग जानेंगे तीसरा द्याय में, नमस्का दुर्तों, तो चलिए हम लोग बात पर रहे थे, NCEIT कच्छा नावी की लोग तंत्रिक राजनीती थ्ष्ट, यह नाम से जो आपकी बुक से, तो इसमें हम लोग अध्याय, दो अध्याय द देखेंगे हम लोग चुनावी राजनीती, आपको बता दें कि बहुत ही साधार्ण सब्तों में देखेंगे हैं, यह कह लिजे बुक सिविल सर्विस की तैयारी के लाप, उनके लिए नहीं, या फिर कफ्छा नावी की बिद्यारती के लिए, मैं तो गहता हूँ कि जो भी इंडिया में निवास करता है, भारत में रहता है, उसे सक्को पता होना चाहिए सामान जानेकारी के आरे में, फिर चाहिए आपकी बहुगोले कि इस्ते थी वो, राजनीती वो, अर्द्विवस्था आओ, आपको पता तो होना चाहिए कि आपका चुनाव किस तरह से होता है किस तरह से राजनिता बन जाते हैं किस तरह से विष्टा चार होते हैं किस तरह से नेता मतलबी देखते हैं सब पता तो होना चाहिए या फिर वही हाल है कि किस लिए जीए पता नहीं किस लिए मरे पता नहीं वहाल छोड़कर अपनी राजनीती को देखिए उसे पहचानी प्रण बोट देने में भी नेडर ले सकेंगे कि किसे बोट दिया जाए कौन सा ही नेता है हमारे लिए का गलत है कि एक पषय देखते हैं हम लोग अध्याय एक में हमने दिखा कि लोगतंत के लिए या ना या ना तो संभव है नहीं ज़रूरी कि लोग सीधे सासन करें हमारे समय में लोगतंत का सबसे आमशरोरों लोगों द्वारा अपने प्रतिनी धियो के मात्तिम से सासन चलान करें करें यहां कहने का मतला वे है कि 135 करो जन सरकार है हमारे वारत की लगों तो ऐसा नहीं है कि 145 135 या 145 हो जाएगी कुछ नहीं में तो इस सब मिलकर नेड़ ले सकें अब हर किसी से अब आप ही नोटवंदी ले लिए सरकार का पैसला अब हर आदमी से तो नहीं कूछने जा कि उसके लिए आपने अपने मेले एंबी पिदानमंद्री तक को चुनाए कि वो आपके बारे में फैसला ले अब यह अलग बात हो जाती है कि आपका विदायक आपके हक के लिए लड़ता है या अपने पेट भरने के लिए तो इस अध्याय में हम देखेंगे कि कि किसी लो समझने से करेंगे कि लोकड़् में चुनाव कियोँ जरूरी है और उप्य होगी है हम यह भी समझने की कौशिज करेंगे कि विभिवस्य ने दलों की पीत्तीज्वरणद्ता किस तरह लोगों को लाँ पहुंच जाती है फिर हम यह सवाल उठाएंगे कि किन-किन चीजों के कारण कोई चुनाव लोगतांत्रिक होता है इसलिए कि सारे हम लोगतांत्रिक और गैर लोगतांत्रिक चुनाव का अंतर समझ पाएंगे तो आपने अगर अध्याय इसका एक और दो नहीं देखा है चेक्टर तो उसे जाक पर लिए उसके लिए तो इसके बना कुछ है यह जाए अध्याय के बाकी हिससे में हम इनी पिर्मानों के आदारपन भारत में हुए चुनाव कमूल्यान करेंगे इस करम में हम चुनाव के पिटिक चरन यानि कि विभिन चुनाव चेत्रों के सीमा निर्धारन से लेकर चु सवाल पूंचनी क्या होना चाहिए और पित्यक चुनाव में क्या होता है अध्याय के आखिर में हम इस सवाल पर विचार करेंगे कि भारत में हुए चुनाव निश्पक्च और सुदंद रंग से हुए या नहीं या हम निश्पक्च और सुदंद चुनाव कराने में चुन कि युलिए भा veut कि बात करते हैं चुनाव क्यों को सुधारन से बात करते में सिर्जान सुधा चुनाव को दिखते हो आधी रात के बाद सब का समय उत्सुक बीड सहर की चौराय के पास पिछले पांच गंटों से अपने नेता के आने का ज़्याद कर रही है आयोजक बीड को बार-बार भरोसा दिला रहे हैं कि नेता बस आने ही वाले हैं जब भी कोई गाड़ी पास से बुज़ती तो लोग अपने नेता को देखने की उम्मीद में उठ खड़े होते हैं उन्हें लगता कि हमारा नेता आ गया एवात आप लोग अक्सर देखते होंगे यह नेता थे आपके स्त्री देविलाल जो हर्याड़ा संगल संती के प्रमुक जो गुरुबार की उस रात कर्णाल में वास्टन देने आने वाले 26 वर्ष के इस नेता को आजकर जरा सी फोर्षत नहीं उनका राजनेती कारिक्ट्रम सुबए आठ बजे से सुरूब होका रात ग्यारे वजे तक चलता है आज सुबह से उन्होंने नौ चुनावी सवाओं में भासट दिये पिछले 23 कि इतने 23 मन्त से भी लगाता जर्जन सवाओं कर रहे हैं और चुनावों की तेयारी कर रहे हैं राज में 1982 में कॉंग्रेस पार्टी की अगवाई वाली सरकार थी तब विपक्षे के एगनेता चौदरी देविलाल ने नियाय योद नामकांदुलन का नेतित किया और लोग दल नामक अपनी नई पार्टी का गटन किया उनकी पार्टी ने चुनाव में कॉंग्रेस के खिलाब अन्र विपक्षी दलों को मिलाकर एक मोचा मनाय अपने चुनाव प्रिचार में देविदयाल ने कहा कि अगर उनकी पार्टी चुनाव जीती तो विकिसानों और चोटे बयापारियों के कर्ज माव कर लेंगे उनका वायदा किया ही उनकी सरकार का पहला करें आप लोग अक्सर इस तरह के वायदे देखते रहते हैं इसके बारे में कई वार हम तो आप से ही किया जाता है आपका माप करके मुफ्तान आप से ही किया जाता है उसके लिए। सरकार के पास कोई पेड़ तो लगा नहीं है पैसे का कि उतोड़ के तुम्में माप कर दे या तुम्हें देधी। लियाद रखे आपका ही पैसा आप पर नहीं लुटा दिया जाता है और आपको नीचे तपके तक आते आते वो 10 पैसे बचते हैं, एक रोपे में 100 पैसे होते हैं, तो 90 पैसे खा जाते हैं लोग बीच वाले, इसलिए हमारे इसकर यहाल है, लोग तपकी सरकाल से नाकुष थे, बे देवी दयाल कि बाइदी की तरफ आकर सित हुए, इसलिए जब चुनाव ह हुए तो उनों ने लोग दल और उसके सहयोगी दलों के पक्ष में जम कर वोट दिये, लोग दल उसकी सहयोगी पार्टियों को राजविधान साबा की 90 सीटों में से 76 पर जीत हुए, लोग दल को अके लिए ही 60 सीटें मिली और उससे इस पश्ट अभाउमत नला, कॉंगरि लोग दल के नव निर्माचित बिधायकों ने देविधायल को अपना नेता चुनाओ, राज़िपाल ने देविधायल को नए मुखमंत्री के रूम में काम समालने क्वा निमंतर दिये, चुनावी नतीजों की गोश्टना के तीन दन के अंदर बे मुखमंत्री बन गये, पार्टी ने राज में चार बसों तर साथिन किया अंगले चुनाओ 1991 में इस बार उनकी पार्टी को लोगों का समर्थन नहीं बला और कॉंग्रेस पार्टी उने चुनाओ दीता और सरकार बनाए तो क्या होता है आप याद रखिए जब एक पार्टी को बहुत मिल जाता है य तो अगर उसके बाद बहुमत हुआ तो वो सरकार बना सकता है फिर उसके बाद दूसरे को आपने अभी महराष्ट में देखा हुआ तो सबसे पहले बीजेपी को दिया बीजेपी के पास पूर्ण बहुमत नहीं था तो उसना चोड़ दिया फिर एंसीपी फिर आपके प्रॉज है मैं शिर्णाप उसके बाद कॉंग्रेश को फिर कॉंग्रेश सेना उन्हें उन्हें अने बैना लिए प्रूशी तरह गोलाते हैं कि जगदीप और नवनीप में इस कथा को बढ़ा और निवली कि निसकल्स निकाले क्या आप बता सकते हैं इन में कौन से निसकर सही हैं, कौन से गलत हैं, चुनाव से सरकारी नितियों में बदला हो सकता, उदराचपाल ने देवी दयाल की भास्नों से फ़िभावित होकर उन्हें मुकमंत्री अन्यका नियुता दिया है, ऐ गलत है, लोग हर सासक दल से नाराज रहते हैं, और हर इस ते ना राज हो जाएं आपके रख में काम ना गर तो आप अंही लिए में इससे अवोइट कर देंगे मतलब इसे छोड़के कॉंग्रेस को वोट दें जेगे चुनाव जीतने वाली पारिटी सरकार बनाती हैं सही है इस चुनाव ने से हतियार हर्याणा की आर्थिक विका अक्तर क्या होता है कि जैसे ही पार्टी हारती है तो चुनाओ तो क्या होता है मुक्मंत्रिय अपना इस्तीफा दे देता है आपने देखा होगा देविन पर्णा ने सरकार बनाई महराष्ट में तो उन्हें पता था कि गरने वाली सरकार तो उन्होंने इस्तीफा दे दिया क्योंकि बहुमत सावित होता, गिर्ती तो तब भी करने थी, तो पहले ही इनने अपनी इज्जित थोड़ी धूमिल होने से बचा ली, ठीक, चुनावों पी दिरूर अताकिर क्यों है, बात करते हैं, चुनाव आकिर क्यों कराना जरूरी है, किसी भी लोगतंत में नेवे तंत देश ऐसे जो लोगतंत पर नहीं है, वहां भी चुनावों होते हैं, तो आप एक बात हम इसा यादर किये, जहां लोगतंत है, वहां चुनावों होना जरूरी है, लेकिन ऐसा नहीं कि हर चुनावों जहां होता है, वह देश लोगतंत होगा, यह विल्कुल नहीं है, ठीक? लेकिन जहां लोगतंत है वहां चुनाव कराना चेरूरी है पर हमें चुनाव की ज़रूरत क्यों होती जाकर है आहिए बिना चुनाव वाले लोगतंत की कलब न करें अगर सारे लोग रोज साथ बैठें और सारे फैसले मिल जूर कर लें तब बिना चुनाओ के लोगों का सासन संभव है लेकिन जैसा हमने अध्या एक में देखा कि किसी भी बड़ी संभ़ाय के लिए ऐसा करना संभव नहीं ना ही यह संभव है कि हर किसी के बास हर मामले पर फ लोग तंत्रिक धन से पिति निदियों के चुनाओ किया जा सकता है आई एक ऐसे जगह के बारे में कलपना करें जहां पिति निदियों के चुनाओ और अनुभाव के आधार पर किया जाता है या ऐसी जगह की कलपना करें जहां पिति निदियों का चुनाओ सिक्षा या घ् जाने यह तैकन्य में थोड़ी परेशानी आ सकती है परियाय माल लें कि लोग मिल जूलकर इन परेश्यान नियों को दोर कर लेंगे इस परष्ठे कि फिर ऐसी सथ जगह पर चुनाओ की जरूरत नहीं रहताएगी लेकिन क्या फिर हम इस विवस्ता को लोगतं कह सकते हैं हम यह कैसे पता करेंगे कि लोगों को उनका पिती निदी पसंद है या नहीं हम इस विवस्ता कैसे करेंगे कि पिती निदी लोगों की इच्छा के अनुरू की सासन करें हम इस चीज की विवस्ता कैसे करेंगे कि जो प कितिने दियों को चुन सकेने उगर एक्जा हो गोगों है तो उन्हें बदल सकते इत इस वी वस्था का नाम चुनाव है कि लिए हमारे Daiya NeNe वाले लोकतंत में चुनाव को जरूरी माना गया है। चुनाव में मद्दाता कई तरह से चुनाव करते हैं। बे अपने लिए कानून बनाने वाले का चुनाव कर सकते हैं। बे सरकार बनाने वो बड़े फैसले करने वाले का चुनाव कर सकते हैं। आप मानिये या ना मानिये अगर जन्ता जागरूर हो जाए वो अपना नेता बिना भी दभाव के चुनना सुरू कर दे यानि की समझ रहे हूं दिल्ली का उधारा ले सकते हो भी देखिए अर इसमें कोई चत नहीं है कि अरवेंद के जीवाल ने काम किया बहुत बढ़िया काम किया अब आप सोचीए स्कूल मैंस मैं तो कहता हूं कि 90 से 95 परसंट समझना एक खतम हो जाए अगर सभी के बच्चेओं को अच्छी स्कूल सि फनास्त हो गया इसली शिख यही तो गरीब की ज़रुबरत है यही तो हर इनसान की जरुब दिल्ली की जनता मैं समझता हूं मालिये ना मालिये तुम्हारे हाथ है उस वहारे बिदायक या तुम्हारा सरबंच हो कोई भी हुबाइटी नहीं काम करां एंगली बदल दिए द चुनाव के टाइम पर इतना जहर उगल दिया जाता है और दिमाग को बंद कर दिया जाता है जनतारी तो यही पैसला वही हवा में चुनाव में बूट डाल देते हैं कि इसकी हवा चल लए है उसी को ले दिया मैं बताता हूँ मैंने एक जगे ऐसा देखा है कि वहां के लोगों को अपने सांसत का यानिकी MP का नाम पता नहीं है फिर भी उसने उसे जिताया सरफ इसलिए क्योंकि वह किसी एक खास पार्टी का और पार्टी का नाम नैशनल लेवल पर है अब समझ सकते हैं जैसे अपने राजा का नाम पता करते हैं चुनाव को लोगतांत्रिक बनाने के आदार क्या है चुनाव कहीं तरह से हो सकते हैं लोगतांत्रिक देशों में तो चुनाव होती है यहां तक कि अधिकास गयर लोगतांत्रिक देशों में भी किसी ना किसी तरह के चुनाव होते हैं जो चुनाव लोगतांत्रिक हुए इससे जाशने के लिए हमारे लिए क्या पिर्माने हैं हमने अध्याइए एक में सवाल पर हल्की सी चर्चा के थी हमने वहां नेक देशों के चुनाव के उधारन दिये थी जिने हम लोगतंत्रिक चुनाव नहीं मान सकते हैं आई वहां सीखे सबक को याद करें और किसी के मत का समान बोलो दूसरा चुनाव में विकल्प उपलब दो पाइटी पाइटीयों उमीदवारों को चुनाव में उतरने का आजादी हूं और भी मत दातनाओं के लिए विकल्प पेश करें तीसरा चुनाव का उसर नेमित अंत्राल पर मिलता रहे नए चुनाव कु जिसे लोग सचमुच अपनी इच्छा से बैक्ती का चुनाव कर सकें यह सरतें बहुत आसान हैं और सर लग सकती हैं लेकिन अनेक देश ऐसे हैं जहां कि चुनाव में इन सरतों को भी पूरा नहीं किया जाता है इस अध्याय में हम अपने देश के में हुए चुनाव पर भ पित्वध्वध्वध्वध्वध्वध्वध्वध्वध्वध्वध्वध्वध्वध्वध्वध्वध्वध्वध्वध्वध्वध्वध्वध्वध्वध्वध्वध्वध्वध्वध्वध्वध्वध्वध्वध्वध्वध्वध्वध्वध्वध्वध् अपने देश में माल लिए एक ही पार्टी हो कोई भी पार्टी हो बीजी भी पिर कॉंग्रिस आपके पास एक ही ऑप्सन है कि आपको इसी को वोट देना है फिर क्या है चुनाओ का मतलब जा रहा है फिर तो आप पुराने जमाने का ठपा ठोग दिजिए कि राजया एक ही बन चुंगा किन राजनितिक पिती द्वयंदिता कहों अच्छी चीज है चुनावी पिती द्वयंदिता में कुछ इस पर नुखसान दिखते हैं इस से हर वस्ती ॥र घर में अक्सर एक दूसरे के खलाव आरोब लगाते हैं। पायटियां और मीदवार चुनाव जीतने के लिए तरह तरह के अपकंडे अपनाते हैं। कुछ लोगों का कहना है कि चुनावी दोड़ जीतने का लिए दवाब सही किस्म की दिवित कालिक राजनीती को पनपने नहीं देता है। समाज और देश की सेवा करने की चाहे रखने वाले कई अच्छी लोग इन्हीं कारणों से चुनाव भी मुकाबले में नहीं उतरते हैं। उन्हें इस मुस्किल और बेग नंगी लड़ाई उनों तरना अच्छा नहीं लगता है। आप ही सोचिए कि आप एक इमांदर हैं। अब मन से सेवा करना चाहते हैं। लेकिन लेकिन कहाा आप इमांदरी से जीत भाऊंगे समाज। फिर आपके पास पैसा नहीं और बीवक्च के पास पैसा है। तो आप कहां उनसे भाइट करभाएं। आपे छड़ जाएंगे तो इसलिए इमानदार नेता हट जाते हैं वो जनता इतनी समझदार कहाएगी वो तुम्हारी इमानदारी दे कि तुम्हें चुनेगी इसके लिए मैं देल्डी की जनता को बार-बार बोलताम कि वो मुझे समझदार लगी कि सबने अपनी दम लगा ल पूरा देश चुनावी परचार में लग गया था अपने देखाव अगसर लेकिन फिर भी वहां की जनता को मन नहीं बदल सके कोई आगे बात करते हैं हमारे समीनार निर्माता इन समस्याओं के प्ति सचित थी पिर भी उन्होंने भविस्थ के नेताओं के चुनाओं के लि इस सभी राजनितिक नेताओं को मालूम होता है कि लोगों का हितकर किन चीजों में हैं तथा ये सभी नेता लोगों की सेवा की पेड़ा से ही राजनीती में आते हैं फिर असल जीवन में ऐसा नहीं होता है दुनिया बर के सभी नेताओं को अन्यप पैसों की लोगों कि समा आगे बढ़ने की अपने केरियर बनाने की चिंता होती है, बेसरता में बने रहना चाड़ते हैं या अपने लिए बड़ी से बड़ी कुर्सी और जानदा से जानदा अधिकार पाना चाहिते हैं संभावाई कि उनके अंदर लोगों की सेवा करने की भावना भी हो पर सरिफ इस भावना से कि भरोसे चीज़ों को छोड़ना जोकिन का काम है यह भी सम्हव है कि उनके अंदर। पर उन्हें यहीं मालूम नहुं कि यहेया काम कैशी किया जैसे हैं? यह फिर यह भी ऌह सकता है कि उनकी मन में जो विचार हूं उनका लोगों की जरुरत यह इस्थानी इस्तित्बियों से मेल हीना हो में ठीखCU ऐसे में हम इन वास्त्वित्ताओं का सामना कैसी कर सकते हैं एक तरीका तो राजनेताओं की ग्यान और चर्ट में बदलाओं सुधाल लाने का है दूसरा जानदा वेभारे तरीका यागे कि हम ऐसी विवस्ता बनाएं जिसमें लोगों की सेवा करने वाले राजनेताओं को कि नेवित चुनावी मुकाबली का लाव राजनितिक दलों नेताओं को मिलता है वे जानते हैं कि अगर उन्होंने लोगों की इच्छा के अनुसार मुद्दों को उठाया तो उनकी लोग फिरी एता बढ़ेगी और अंगले चुनाव में उनकी जीत की संभावना भी कर दिए अपने काम कासि मद्दाताओं को संतुष्ट करना में आ सपल रहते हैं तो वे अंगला चुनाव नहीं जी सकते हैं कि अब आप फी सुचिए आपने अक्सर देखा भी होगा कही जग्या है कि आत्वी पास से कोई आट वी पास उसे स्वास्त मंत्री बना दिया रहे है उसे विदेश मंत्री बना दिया रहे है, कुछ खायदा होगा आपकर लगता है अगर किसी पढ़े लेखे जो विदेश या कोई पुराना अभी उडिकारी आई एस आई पेस जो भी हो जो जानता हो इन चीजों के बारे में अगर उसे आंगे वो राजमीति में उतरता है तो उसे मेरा मानना है कि अगर उसे बेहतर काम करने का इस समया आप लेजिए विदेश मंत्री एस जैसन करें मुझे ये फैसला बहुत बढ़िया लगा क्योंकि उन्हें जानकारी दो है विदेश के बाले में वो इस तरह की नीती नियमी बना सकते हैं वो अपना काम अच्छे सकते हैं अब आप सोचिए कि उन्हें की जगह किसी आपके सांसत को जो आठवी पास नाओ उन्हें बना दिया जाता है क्या करते है कहीं पढ़ा था मैंने कि सबसे बुरी इस्तेदी हमारे देश में है कि पढ़ा लेखा राजनीती नहीं करना चाहता है और जो पढ़ा कि नहीं जाएंगे राजनीती में तुम्हारा देशो ही चलता रहेगा बस डढ़कता रहेगा जिस तरह से चलता है इस तरह यदि कोई राजनीतिक पार्टी सिर्फ सत्ता में आने की चासे ही आगे आई है तो भी उसे मजबूरन जंदा की सिवा करनी होगी कुछ-कुछ इस दुकान देखेगा और ठीक इसी तरह राजनीतिक मुकाबले से संभब कुछ बेदभाव पनपें और लोगों में आपसी मनमुटाओ पैदा हूं लेकिन आकिरकार इस तरह राजनीतिक दल और इसके निता लोगों की सेवा के लिए अबात होती है मेरे पास ही उजना नेटा जी देकिनदे का वीस लगता है चुनाव के पहले रहते हैं इस तरह से जनता यह से राजा रहती है चुनाव के परिल देखेगे यह काट्on में दिखाए गया है इस इस बोर्टे गई क्या गया है यहाँ पोटर है कि प्रेश हो एक मिश्क लाइदा कि बोड़ सफिक जी तने के वाद can आगे चलते हैं लोग चुनाव की हमारी प्हारी बात करते हैं हैं चुनाव की हमारी प्रेणाली क्या है क्या हमारे देश में होने वाले चुनाव लोगतांकित हैं इस सवाल का जवाब देने के लिए आईए देखें भारत में चुनाव किस तरह बोते हैं हमारे यहां लोगसवा और विधान सवा के चुनाव और पांस साल बाद होते हैं Yo Mmm लोखसवा न विदान सवान भइन भन्गव हो जाती है वह सभी चुनाओ चेत्रों में कि दिन या एक चोटे अंत्राल में अलग-अलग दिन चुनाओ होती है इसे याम चुनाओ कहते हैं खईवास प्रिप एक चित में चुनाओ कोता है मिन फिर्ट्स पहला हों जो किसे सदर्श की मित्ती विया इसtsåीप सीख खली हुआ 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 हम इसे पॉक चणाओ पहसु जब आपने देखा हुआ कि सदर्ट की मित्ती हो जा है आ ко давно को आफ्याइन कि लोहों ने 90 विधायव कों का चुनाव किया यानि की विधानसाब सीटें कितनी अर्याणा नहीं थी 90 वे कब बूब करते हैं। चुनाओ की उद्देस से देश को अनेग चित्रों में बाट लिया जाते हैं। इससे निरवाचं चित करते हैं। एक चित्र में रहने वाली मद्द्दा था, अपने एक पितिनी दियों का चुनाओ करते हैं, लोग चुनाओ के लिए देश को 55 निर्वाजन चेत्रों में बाट अगया है, हर छेत में चुने गए पितिनी दियों को संसल सदस कहते हैं, लोग तंत्रिक चुनाओ की विसेश्टा एक हर बोट का बराबर मूल, इसलिए हमार यहां बोट का यह मतलब नहीं है कि आप का बोट और किसी अमीर का बोट में अंतर है, यहां सब के बोट की कीमत बराबर है. जिसे आपकी यहां मद्दाद निर्वाचन छेत है तो आप वहां के विदाय को चुनेगे इसी तरह दूसरे छेत की जो मद्दाता होंगे वो अपने छेत की निर्वाचन छेत की सदस्त को चुनेगे इसी पकार पितिक राजी को उसकी विदान सबा की सीटों के हिसाब से बाता गया है इन सीटों से निर्वाचित की तिनीदियों को विदाय कहते हैं क्या कहते हैं विदाय को यहां संसद कहते हैं संसद सदस MP और इसे मले कहते हैं विदाय को ठीक है नहीं आगर आ आले में मले लिखा दूर आप याद रखि और मकसत यी यह निर्वाचन शित में विदान सभागे कई कई nirवाचन शित हैं पंचयतों और नगरफालकाओं के चुनाओं मों भी यही तरीखा अपनाया jatay है। पितेक पंचयत को कई बाढ़ों में बाता जाते हैं को छोटे-छोटे nir 광पTh bold पितेगबाड से पंचाथ या नगरपालका के लिए एक-एक सदस्का चुनाव होता है। कईवार निर्वाचन चित को सीट भी कहा जाता है। क्योंकि हर छित, संसद या विधानसवा की एक सीट का चितिने दिफ्ट करता है। इसलिए हम कहते हैं कि लोगडल ने हर्याणा की 60 सीटें जीते हैं। तो इसका मतलब है कि विधानसवा कि 60 निर्वाचन चित्रों से लोगडल के 60 लोग जीतकर राज विधानसवा में मंचित। अब आप कहेंगे कि विधायक का चुनाव कैसे बूता है। आप वोट देगी और तीन कैंडिकेट हैं। तो जिनकी सबसे जाना वोट होगी उनी को विधायी उसे कर दिया जाएगा। जैसे आप कि हाँ 10 वोट हैं मांग लीजे तो जिसे इसमें से तीन को हैं एक को मिले दो वोट एक को चार वोट च्छे होगा। सौरी एक को दो एक को तीन और एक को पांच तो ये पांच वाला विजाई रहेगा। अब बात करते हैं आरफचित निर्वाचिं शेत्र के वालें हमारे समि anno पिते एक नागरिए को अपना पिती दीनिदी चुनने और जन्पिती नडी के तोर पर चुनने जाने का अदिकार देता है लेकिन हमारे समीधान निर्वाताओं को चिंता थी कि वे संभव है कि खुले चुनावी मुकाबले में कुछ कमजोर समूव के लोग सभाव और विधान सभाव में पहुच नहीं पाई संभव होई कि चुनाव लड़ने और जीतने लायग जरूरी संसाधन सिक्षा संभड उनके पास हो भी नहीं संसाधनों वाले प्रभावसी लोग उनके चुनाव जीतने कुछ सिरयोपी सकते हैं अगर ऐसा होता है कि तो संसद और विधान सभाव में हमारी आवादी के बड़ है से थूर कि आवादी नहीं पहुंच पारी इसके लिए लोग त अंतडरिक पितिनिदित कर्चरित कम जूर होगा ब्रया विवस्था कम लोग नें होगी इसके लिए हमारे समिधार निर्माताओं ने कमजोर वगों के लिए आरक्षित निर्वा चंद्षित की विसेश व्यवस्था सोचिए आरक्षित सीट हैं अपने देखा हुआ कई जगे विदानसावा सीट हैं आरक्षित होती हैं तो यह उसी के बारे में चल्चा चल द आरक्षित होती हैं तो कुछ्चत अनसुचत जनजाती के लिए कि लोगों के लिए आरक्षित होती हैं मतलब वहीं लोग चुनाव लड़ सकते हैं लेकिन बोर्ट सब लोग देख सकते हैं प्रच्या और व को वी सी ओ सामनवाय गो में है यानि कि बहुत हर्गोई दे सकेगा उसमें अनसुचित जाती के लिए आरक्षे सीट पर केबल अनसुचित जाती का ये पेक्ति चुनाव लड़ सकता है इसी तरह सिर्फ अनसुचित जन जाती के लिए आरक्षे चुनाव छेत से चुनाव लड़ सकता है अभी लोगसवा की 84 सीटें अन्लूचे जाती हों के लिए और 27 सीटें अन्लूचे जोप्सुचा के लिए कब की कि आख का 26 जन बरी याद रखना मा है, अगर कोई पूचे कि लोगसवा में कितनी अन्लूचे जी जाती के लिए सीटें और अनुसूचित जाति यानिक यह इसित आबादी में इन समूओ के इस विए जनजातियों के लिए आरख्छ शीठें किसी अनुसक्त हिस्से में एक कुछ नहीं लेती हैं कमजोर समूव के लेग के लिए आरक्षण की यह विवस्ता बाद में जिला और इस्थानी इस्तर पर भी लागू की लिए अनेक राज्यों में अब गिरावीर पंच्यायतों और सहरी नगर पालता हूं और नगर निगूओं इस्थानी निकायों में अनपिच्ड़ी वर्गों के लिए आरक्षण लागू हो गया पर हर आज में आरक्षण सीटों करपाद अलग लग होता है इस पेकार गिरावीर और सहरी इस्थानी निकायों में एक दियाई सीटें महिलाओं के लिए आरक्षण की गए देखिए यह आपका प्यारा भा आरक्षण अन्सूचित जाती 84 आरक्षण अन्सूचित जन जाती यानि कि स्थी से कहते हैं यह आपका स्थी हो गया स्थी के लिए चौरासी एस्थी के लिए 47 यहां यह एक जानकारी और आपको देरें जो सामान के लिए सीटें हैं उसमें कोई भी चुनावा लड़ सकता है उसमें ऐसा नहीं है कि यह बस जनर या भी सी बाले लड़ पाएंगे चुनाओ वहां अगर एस्थी बाला चाहिए चुनाओ तो इस एक बात हमेशा याद रखिए तो आंध कि देश में आपकी 25 होगे इन सीटों को याद रखिए कि क्या रहता है आपका प्रयम से पहुंच लेता है और जिस स्टेट से हैं उसे स्टेट की सीटों को याद रखिए क्योंकि अक्सर इंटर्वियू या कहीं इस तरह के बिहार में 40, 36 गड़ में 11, गुवार में 2, गुजरात में 26, हर्याणा में 10, हिमाचल के देश में 4, जम्मू कसीमिर में 6, यानी 6, जाहरगंड में 14, करनाटक में 28, किरल में 20, मद्वेदेश MP में 29, महराष्ट में 48, मडीपुन में 2, मेगाला में 2, मिजूरम में 1, नागाल जाहर राजिस्थान में 22, सिख्यम में 1, तहिलाडू में 49, तिलंगाना में 77, तिपुरा में 2, उत्तर पिदिस में सी, उत्तराकंड में 5, पश्च मंगाल में 42, अन्वान एबं निकुवार दूर्षमू में 1, चंडिगण में 1, दादरा एबं नगर हविली में 1, दमर और दिल्ली में आपकी साथ हैं, लक्चदी में एक है, उदुचेरी में आपकी एक है, इस तरह से आपकी 543 सीटें हो जाती है, अपने अपने स्टेट की राजसभा, पिलस लोगसभा की सीटें याद रखा करिएगा, क्योंकि यह आपकी कहीं भी इंटर्व्यू में पूंच ल तो याद रखिए, जो संसद होती है, तो इसमें आपके तीन भाग होती है, राश्ट्पती, लोगसभा और राजसभा, तो जो लोगसभा होता है, इसे जनता डारेक्ट चुनती है, इसके सदस्तों को, तिया, जैसे आप अपने याँसे MP को चुनते होगे, और जो सभा, राजसभा, पिलस बिद्यान सभा, कि सभी निर्वाचि सदस्त, एक सब देहां याद रखे, कौन निर्वाचि सदस्त के वल चुनते हैं, ठीर, जैने मनोनीत किया जाता है, उन बोट नहीं चुनते है, इसमें भाग नहीं लिए ठीर, एक बार जब निर्वाचन चित का फैसला हो जाता है तब या जाता है कि कौन बोर्ट दे सकता है कौन नहीं इस फैसले को अंतिम दिन तक के लिए किसी के भरोसे नहीं छोड़ा जा सकता है लोकतांत्रिक चुनाव में मद्दान की यवधा रखने वालों कि सूची चुनाव से काफी पहले तेयार के लिए जाती हैं और हर किसी को दे दी जाती हैं इस सूचिम्ट को अधिकारिक रूप से मध्दाता सूची कहते हैं, आम बोल्चाल में इसे बोटर लिस्ट भी कहते हैं, पता है आपको, जो हमारा देश में 1947 में आजा दुगा, तो कई लोगों ने आवाय उठाइस थी, कि बोट डालने का अधिकार या बोट देना का अधिक तो इस समय गांदी जी और नेहरू ने, ये मुद्दागों समात किया, उन्होंने बोला कि सब को वोट देने का अधिकार होना चाहिए, यानि कि सब को इसमें भाग लेने का अधिकार होना चाहिए, आप सोचिए अगर पढ़े लिखे और जो कर देते होंगी, टेक्स भरते अगर उन्हें मद नेता चुनने का अधिकार होता, तो गरीबों की आलत इससे और बर्तर हो जाती है, क्योंकि फिर तो कोई किसी को मतलब ही नहीं रहता आप से, अभी तो बोल्ट के लिए कम से कम आपके यहां तक पहुच जाते हैं, आपकी गेट तक, फिर तो तुम से किसी को समान अउसर मिल लें से है, पहले हमने सार भूम वैस्क मतादिकार के बारें पढ़ाता, वेवार में इसका मतलब है कि हर किसी को मत देने का दिखार होना चाहिए, और हर एक कमत समान मोल का होता है, तब ठोस कारण ना हो किसी को मतादिकार से बंचित नहीं किया जाना जाहिए यानि कि आपकी उम् 16 साल हो भी तो आप पोट देंगा की काबे लूए और फिर आपका बोट और पिर चाय कोई भी का उसके बोट का और आपके बोट का बरावर मोल भूगा आपके बोट की भी उतनी कीमत है जितनी एक अमेर की एक बड़े लेकर आप अलगलंग नाग्रेक अनेक मामलों में एक दूसरे से भेंद होते हैं कोई अमीर है कोई गरीब कोई बहुत पड़ा लिखा है तो कोई कम या एकदम आसिक्षित है कोई बहुत दयालू है तो कोई नहीं पर हर कोई इनसान तो है और अपनी जरुद्टों और विचारों की उपर की उमी के सभी नाग्रेक चुनाव में बोट डाल सकते हैं नाग्रेक की जाती धरम लिंग चाहे जो उसे मत देने का अधिकार है अपरादियों और दिमा की आसंतुलन वाले को कुछ लोगों को बोट देने के अधिकार से बंचित किया जा सकता है लेकन ऐसा सरे बेहत खास octiयों में ही भूत है यादस कि सभी सक्षम मत्दाताओं का नाम मत्दाता सूची में हो या orवस्ता करना सरकाल की जिम्मेदार है चुकि हम अंगले चुनाव में नई लोग मद्दाता बनने की उम तक आ जाती है इसलिए हर चुनाव से पूर मद्दाता सुची को सुधारा जाता है जो लोग उस इलाके से बाहर चले जाते हैं या जिन की मौत हो जाते हैं तो उनकी नाम इस सुची से अकार दिये जाते हैं हर पांच बर्स में मद्दाता सुची का फूर नवीनी करन किया जाता है ऐसा मद्दाता सुची को एकदम ताजा रखने के लिए किया जाते हैं पिछली कुछ बर्सों से चुनाओं में फोटू पाइचानपत की नई विवस्ता लगू किये लिए सरकार ने मद्दाता सुची में दर्ज सभी लोगों को यह कार्ड देने की कौस की बोट देने जाते समय मद्दाता को यह पाइचानपत साथ रखना होता है जिससे किसी एक का बोट कोई दूसरा ना डाल दे पर मद्दात के लिए यह कार्ड अभी तक अनिवार नहीं हुआ है बोट देने के लिए मद्दाता रासन कार्ड या प्रडराइविंग लैसेंस जैसे पैचानपत भी दिखा सकता है तो यह थी मद्दाताओं की कहानी अब चलते हैं हम लोग उम्मीद्वारों की कहानी पर जिनने आप चुनते हैं उम्मीद्वारों का दावंकर हमने उपर देखा है कि लोगतांत्रिक चुनाव में लोगों के पास बास्तिविक बिगल्प होना चाहिए यह तब ही होगा जब किसी के लिए चुनाव लड़ने पर लगने कि लगवक किसी किसम की बंदिस ना होगी हमारी चुनावी पेडाली ऐसा ही करती है जो कोई ब्यक्ति मद्दाता है वह उम्मीद्वार भी हो सकता है कोई भी व्यक्ति 18 वर्स की बोट डालने का अधिकार हो जाता है अगर आप 18 साल की हो गए तो आपको बोट डालने का अधिकार तो हो गया जबकि उम्मीद्वार वर्ने की नियूंतम आयो 25 वर्स कहिया दो बात में इस आया टुकिए अगर आप 18 वर्स के लुए तो आप बोट डालने के अधिकार हो गए अगर आप सरबंची का चुना लगते हैं तो इसके लिए 21 वर्स उम्म जरूरी है अगर राज्य सभा के लि अगरा कि उम्मीद्वार बनने में भी अपरादियों वगयर पर रोखें लेकिन यह पावंदी भी बहुत ही कम मामलों में लागू होती है और आजनियतिक दल अपने उम्मीद्वार मनोनीत करते हैं जिने पार्टी कर्चुनाव चलना और समय बिलता है पार्टी के मनोनेयन को बोल्चाल की वासा में टिकेट कहते हैं कहते हैं आपने सुनाव अक्सर किसे चुनाव इसे टिकेट में ले गया है इस तरह ऐसे होती है आपकी देख लिए निरवाचन निरवाचक नामबली चुनाड़ लड़ने के चुक हर एक उम्मीदवार को एक नामंकन पत्त बनना पड़ता है कुछ रकम जमानत के रूम में जमा करानी पड़ती है हाल में सरवच नियाले के निरदेश पर उम्मीदवारों से एक गोश्णा बाद पत्त भरवानी की नई बढ़ाली भी अब अब अपने जिदने भी आप टिकेट देते हैं तो उनके बारे में बताना हुआ क्यों आपने टिकेट दिया ऐसे उनके जो भी अपरादिक पर करिया रही है उनके जो भी केसरे हैं उन्हें अपनी साइट पर अपलोड करना हुगा जिससे जैनता भी देख सकते हैं कि वो जिसे चुन रहे हैं उसका हाल क्या है इस सूचना को सारवजनिक किया जाना चाहिए इससे मददाता को उमिदवार अगरा खुद के वारे में सूजना क्या अधार पर अपने पैसली करने का मुखा मिलता है। अधार की सेक्षडे की वोगता जब देश का सभी नुकरीयों के लिए किसी ना किसी किसम की सेक्षडे की वोगता जरूरी है। तो विदायक और सांसत बाहत पूर पदों के चुनाव के लिए किसी किसिन की सेक्षिंड ये उगुता की जिरूरत क्यों नहीं है कि अभी उद्यूरत है अगर आक को कौलश टेवल की परिच्छा देनी है तो सब्यसे कम से कम दस्मीं पात्स होना ज़रूरत है स्चेड़ कर देखा हुआ देशिए क idée'M बनने के लिए ज्या फिसे कोई मत्रीन है आपको किसी भी पढ़ाई की जरूरत नहीं है जरूरत सकते हैं अच्छा क्रकेट खेलने की युगता जरूरी है इसी पिकार बेदाय कि असंसक की सबसे बड़ी यह गुता यह है कि वह अपनेचेत के लोगों की समस्याओं को समझे उनकी चिंताओं को समझे और उनके हितों का पितिनिदित करें बेया काम कर रहे हैं या नहीं इसकी परिक्षा उनके लाखों बोटर पांस साल तक रोज लेते हैं अगर शिक्षा एक डिगरी की प्रासंगिक्ता हो भी तो यह जिम्मा लोगों पर छोड़ देना चाहिए कि बेश सेक्षड के गुता को कितना मत देते हैं हमारे देश में सेक्षड यह गुता की साथ लगाना एक अनक कारण से भी लोगतंत की मूल भावना के खिलाब होगा इसका मतलब होगा कि देश के अधिकास लोगों को चुना लड़ने की मौलिक अधिकार से बंचित करना जैसे अधि उम्मीदवार के लिए बीकॉम या फिर बीएस्टी के सुनादक डिगरी को भी अनिवार किया गया तो नब्वे पिस्टी से जाना नागरिक चुना लड़ने की आयोग हो जाना अगर आपसे पूंच शुकता है एक अतन कि उम्मीदवार को सेक्षड योग ताक कि बारत की चुनाव प्रेणाली की कुछ विश्यस्ता है कुछ सिद्दात दिये हैं इनकी सही जोड़ी बना सकते हैं सार्फ भूम वयस्क मता दिका है अठारा वयस्क या उपर के सभी उपर के सभी कुमता दिका है कमजोर बर्गों को पिती निवित अनसुचित जातियों और जन जातियों के लिए आरक्षित सीट हैं खुली राजनितिक पिती द्वन दिता हर चुनाव चित में लगवग बरावन मत दाता एक मत खुली राजनितिक पिती द्वन दिता सभी को पाईटी बनाने या चुनाव लड़ने की आजादी होगी इसका मतलब क्या है कि खुली राजनितिक पिती द्वन दिता तभी तो होगी जब आपके सामने उपलब्द होंगे विकल पिती होगी तो तभी होगी अब आप सूच एक किसी भी सरकारी जौब में नौप्री आती हैं उसमें दस सीड़ें निकली हैं 10 पित्रिक हो भी हो तो किस लिए या पर आप लोग इसे पित्र देंदिता थोड़ी कहेंगे आप इस तरह से ले सकते हैं से या माली जी एक रेस चल रही है उसमें तो इसमें दोड थोड़ भी हो रही है आप पे जाई हैं ना दोड़ें तब ही आप बेजए तो अगल अगल वगल में दोचार ख़ड़े हैं दोर में इनी तो पिती द्वन्दी थे थे सबीक Ananditra अग्मांगल हर चुनाओ अभयान देख लिए नामंकन हो गया जो चुनाओ अब आहन पर आते हैं तीसरी के लिए चुनाओं का मुक कुधिस, लोगों को अपने पसंद के प्पितिनीधियों, सरकार और नीधियों का चुनाओ करने का आउसर देना है इसलिए कौन पितिनीधी बेहतर है, कौन पाईटी अच्छी सरकार देगी या अच्छी नीधी कौन सी है इस बारे में सुतंत और खुली चर्चा भी बहुत जड़ी है चुडाओ अभियान के द्वरान यही होता है हमारे देश में उमीदवार की अंतिम, सोची की गोशना होने और मद्दान की तारीख के लिए आम तोर पर दो सप्ताय के समय चुनाओ प्रचार के लिए दिया जाता है इस सॉधी में उमीदवार मद्दाताओं से संपर्ख करते हैं राजनिता चुनाओ भी सभाव में भासन देते हैं राजनितिक पार्टियां अपने समर्द्कों को सब्क्रिय करते हैं इसी यौदी में अकबार और टीवी चैनल उपर चुनाव से जुड़ी खबरें और भहस भी होती हैं पर असल में चुनाव अभियान स्रिक दो हफ्ते नहीं चलता है राजनितिक दल चुनाव होने की महिन ने महिनों पहले सी इसकी त्रीलारी स्रूअ कर देते हैं है चुमाव अभियान के दवारा राजनितिक पारटी है लोगों का दिहान कुछ बड़ी मुद्वों पर केंदित कικ स्थकलते हैं दे गांधी की नितत वाली कॉंग्रिस पाइटी ने 1971 की लोगसभा चुनाओ में गरीवी अटाओ का नारा दिया था पाइटी ने वाइदा किया कि वह सरकार की सानी नीतियों में बल्लाओ करके सबसे पहली देश में गरीवी अटाईगी लेकिन आप देख रहे हैं कहां हागत है 1977 में वह लोगसभा चुनाओ में जैपिकास्ट नारायन की नितत में जन्ता पाइटी ने दिया के लोगतंत बचाओ पाइटी ने आपातकाल के द्वरान हुई जानतियों को समात करने और नागरिक आजादी को बहाल करने का वाहला किय जैसा कि आपको पत्त होगा 75 त 77 के बीच इंद्रा गांदी ने अपनी सरकार अपनी राजनेतिक करियर बचाने के लिए जो आपातकाल लगाया था उसी काला उस समय को काला समय बोलते हैं मतलब समझ सकते हैं काला ने तो अपनी मनमानी की इंद्रा गांदी है तो उसके सदत्तर में यह था आपका तब जैविकाह नाराहन ने जन्ता पार्टी ने नारा किया दिया था लोगतंत बचाओ क्योंकि लोगतंत खतम हो गया था उस समय इंद्रा गांदी ने इतना दानाता ही देखाई थी हरकोई उ जाल उचना करता है उस समय की बांपत्ती दलों ने 1977 में पश्चमंगाल बिधानसवा चुनाव में जमीन जोतने वाली को नारा दिया था 1983 के आंद्रप्रिश की बिधानसवा चुनाव में तेलगू देशम पार्टी के निता एंटी रामा राव ने तेलगू स्वाविमान का नारा दिया था लोकतंत में राजनितिक दलों और उम्मीदवारों को अपनी मर्गी के मताबिद चुनाव परशार करने के लिए आजार थोड़ देना ही सबसे इच्छा होता है पर सभी दलों कोचित और समान अवसर के लिए मिले इसके लिए कई वार कुछ दफल देना जरूए है चुनाव के कानून के अनुसार कोई भी उम्मीदवार पार्टी से यह सब काम नहीं कर सकती है मददादव को पिलोगन देना गोश्ट देना या धंकी देना नहीं कर सकती है उसे जाती है धरम के नाम पर बहुत मालना बिलकुर मना चुनावी अभिहान में सरकारी संसादनों का इस्तिमाल नहीं कर सकती है लोकसवा चुनाव में एक नेरवाचन शित में 25 लाग विदान और इसके लिए सत्तर हो गया, ठीक है लग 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 है, अगर अगर इन में से किसी भी मामले में दोसी पाय जाते हैं, तो चुने जाने के बापजूद उनका चुनाव रद भुसित हो जाएगा, इन कानूनों के अलावा हमारे देश के सभी राजनित्री पार्टियों ने को भी सुईकार किया, आपने सुना होगा कि आचार सहिता लग गई, तो यह वही आचार सहिता, इसमें उम्मीदवारों को पायटी की यह सब करने की मनाई होती है, आचार सहिता में, चुनाव प्रचार के लिए किसी धर्मिस्तल पर का उप्यों नहीं कर सकते, सरकारी बाहा आधिकारियों का चुनाव में उप्यों नहीं कर सकते, चुनाव की अधिगोशना हो जाने के बाद, मंत्री किसी बड़ी यह उजना का सिलाल नियास, बड़े नीतीगत पैसले, या लोगों कुछ जन्त, सुगदाय देने बाले बाइदे नहीं कर सकते हैं, इससे क्या होता ह कि हम लगववववववव लाष्ट परणाली में पहुंचने बाले हैं, चुनाव का आखरी चड़, मद्दाताओं द्वारा बोट देना, इस दिन को आम तोर पर चुनाव का दिन कहते हैं, मद्दाता सूची में नाम बाला हर वैक्ती अपने अलाके में इस बिक मद्दान के दिन पर जाता है, या आस्थाई तोर पर इस्थानी स्कूल या किसी सरगारी हिमारत में बना होता है, जब मद्दाता मद्दान के दिन में जाता है, तो चुनावी अथिकारी उसे पहचान कर उसकी अंगली पर एक काला निसान लगा देते हैं, उसे बोट डाल लें की अन पहले मद्दाता एक मद्दपत पर अलगलग चात्ते उमीदवारों की नाम चुनाव चुन्न से, अपनी पसंद के उमीदवार के चुनाव चिन पर मुहल लगा कर अपनी पसंद जाय करते हैं, अब मद्दान के लिए एलेक्ट्रोनिक बोटिंग मसीन का इस्तिमाल होने मद्दाता को जिस उमीदवार को दिना होता है, उसके चुनाव चिन के आगी बटन बने बटन को एक बार दवार बर देना होता है, मद्दान हो जाने के बार सभी वोटिंग मसीनों को सील करके सुरक्चित जगए पर पहुंचा दिया जाता है, पर एक तै तारीक पर एक मद्दाना का काम निस्वक्षिदंग से हो सके, किसी चुनावी चित में सबसे जाना मत पाने वाले उमीदवार को बिजयी खुसित किया जाता है, आम चुनाव में अमूमन सभी निर्वाचन चित्रों में मत्दाना एक ही तारीक पर होती है, तेवी चैनल, रेडियो, सरकार बनाने जा रहा है, क्या हमारे देश में चुनाव बहुत महिंगे है, बारत में चुनाव करवाने का बहुत जान्दा रेकम खर्च होती है, जैसे 2014 में लोगसभा चुनाव पर ही, सरकार ने करीब 3500 करूर खर्च की है, हिसाब लगाएं तो मद्दाता सूची में दर् बनाम पर 40 के करीब खर्च होती है, 40 रोपे की, पायटी और उम्मीदबारों ने चुनाव बहुत सरकार से भी जाना खर्च किया, मौटी अनुमान के अमसार सरकार पायटी और उम्मीदबारों का कुल खर्च करीब 30,000 करोर, कितना 30,000 करोर खर्च हुए चुनाव बहुत अ लोगों पर एक बोज है मुल्क हर 5 साल पर चुनाव कराने का बोज नहीं उठा सकता है आए इस खर्च की तुल्ला अनकर्चों से खरें सन 2005 में सरकार ने प्रांस से छै परमाणू पंडुब्बियां खरीदने का फैसला किये पितेक पंडुब्बी की कीमत करीब तीन हजार करोड है दिल्ली ने सन 2010 में राष्ट मंदल केलों का अनुमानता इस पर आपके पीस हजार करोड से भी ज्यादा खर्च होई तो क्या चुनाव को महेंगा माना जा सकता है इस बैपसाय पर अपनी राय दे सकते हैं ठीक है गुलबरगा की चुनाव पईडाम लेती है आपने देखा हुगा करनाटप एक बार फिर गुलबरगा की उधारण पर गोर करें सन 2014 में यहां कोल आठ मीदवारों ने चुनाव लगा यहां के मद्दाताओं की संक्यार 17.21 लाग थी इन में से 9.98 लोगों ने अपने मद्द अधिकार का प्रयोग किया आधे लोगों ने अधी लोगों ने मद्दाता का अपने मद्दान का प्रयोगी नहीं का किसी को बोट इन दिया कॉंग्रेस फाइटी की उमीदवार मलिकार जुन खड़गे को 5.07 लाग बोट मिले यह पोल पड़े मतों का 50.82 फिच दीता लेकि किसी भी उमीदवार से जान्दा बोट पाने की कारण उन्हें गुल्वबार्गा संसरीय चित से संसर निर्वाचित किया गया था 2014 की बात चुर्वाचित अब हम बात करते हैं भारत में चुनाव क्यों लोग दानते रिखे हैं हम चुनाव में गड़वडियां और धानलियों के बारे में अक्सर पढ़ते रहते हैं अकवार और टीवी चनलों की खबरों में अक्सर ऐसी गड़वडियों की चर्चा प्रहते हैं और आरोब लगाया जाते हैं, अधिकान्स कबरों में कुछ इस तरह की गड़वडियों की सूचना होती है, मद्दाता सूची में फरजी नाम डालने और असली नामों को गायव करने की, साइद दल, सासक दल द्वारां, सरकारी सुप्धाहों और अधिकारियों की दुर पे उ होता है, चुनावी दानली, मद्दाताओं को डराना, प्रफजी मद्दान करना, इन में से अनेक ख़बरें सही होती हैं, और ऐसी खबरों को पढ़ने या टेवी पर देख लिखते हुए, हमें कुछ हमें दुख होता है, और सौभाग दिर से ये गड़वडियों इतने हो जाती है, क्या कोई पार्टी बिना जन्द समर्थन के, सिर्फ चुनावी दानलीयों के सारे चुनाव जीत कर सत्ता में आ सकती हैं, यह एक मात्कून सवाल है, आईए सवाल के विमिन, पहलूँओं पर सावधानी पूरवक्त हमें लोग गौर करें, सुतन्द चुनाव आ है, यानि कि चुनाव कराने वाले लोग सरकार से सुतन्त हैं, या फिर सरकार या सासक, पार्टी उन्द दवाप प्यभाव बनाती हैं, क्या उनके पास सुतन्त और निफ़क्त चुनाव कराने की सकती हैं, क्या बे इन सकतियों का वास्तों में त्रयोग करते हैं, हमारे दे का कि समानी आजादी प्रापते हैं मुख निरवाचन आयो क nursery भारत की राक्तपति करते हैं एक बार में प्रस्टाने के वाद निरवाचन आयो कर राक्टपति या सरकार केक्ति जबाब दहये नहीं रहता है अगर सासिक पाइटी या सरकार को चुनायो पसंद ना हो तब भी मुख निर्वाचन आयग थो हटा पाना लगव का संबवर। दुनिया के साइध ही किसी चुनायो को भारत निर्वाचन आयग जितने अधिकार परावत हों। जितना आप लोग नियापालिका पर वरोसा करते हैं उतना भी चुनायो अधिस सुचन जारी करने से लेकर चुनायो नतीजों की गोष्ना तरण पूरी चुनायो फिक्रिया के संचालन के हर पहलू पर निर्वाचन आयग छंता लागू करता हैं। और इसका उरलगन करने वाले उम्मीदवार को पायटियों को सजा भी लिता है। चुनाव के द्वारां निर्वाचन आयवत सरकार को दिशा निर्देश मानने का आदिश दे सकता है। इसमें सरकार द्वारां चुनाव जीतने के लिए। चुनाव में सरकारी मसीनरी का दुर्पयों रूपना या पिर अधिकारियों का तबावला करना भी सामय ले चुनाव ड्यूटी पर तैनात अधिकारी सरकार की नियंतर में नहूंकर निर्वाचन आयग के अधीन काम करते हैं पिछले करीब 25 बरसों के दौरान निर्वाचन आयग उने अपनी सारी सक्तियों का उपयोग सुरूं किया साथ ही उसने अपनी सक्तियों में बेस्तार भी किया अब यह आम बात हो बही है कि निर्वाचन आयग सरकार और बिसासन को उनकी गलतीयों के लिए फटकार लगा रहे अगर चुनाव दिकारियों को लगता है कि कुछ मद्दान के अंदों पर या पूरे चुनाव छित में ठीक धन से चुनाव नहीं हुआ तो वेवां फिर से चुनाव का आदेश देते ही यानि कि उस जगे का चुनाव रद्द कर सकते ही अक्सर सासक दनों को निर्वाचन आ आयो कि कामकार से परहसानी होती है लेकर उने निर्वाचन आयो के अदिस मानने होती है अगर निर्वाचन आयो सोतन्त और सक्ती साली नहीं होता वेया संभव नामना चुनाव ने चौदेवी लुखसवा के गर्दन की अधिसूचना जाली है बिहार में चुनाव में मद्दान के लिए फोटो पैच्छान पत अनिबाल चुनाव ने चुनाव खर्च पर नक्यल कसी उचन्याले ने चुनाव से अपराद्धी निताओं पर रोक लगाने को का चुनाव को रियाणा की मेरे पुलिस प्रमुक की निफ्ती स्विकार चुनाव ने 358-98 मद्दान केंद्रों पर प्रेसे गोड़ डालने का आदेश दिया चुनाव का एक और गोज्राद दोरा चुनावी तरयाईयों तरयाईयों का जाज़ा विराजनेतिक बिग्यापनों और सेंसर का अधिकार को चुनाव चुनाव ने गर्ग मंत्राले के चुनाव सुधार संबन्दी सुझाव चुनाव की गुप्त खरच पर चुनाव की नज़ाईयों पर प्रितिवंद लगाने की फिलाल कोई योजना नहीं है चुनाव इस तरह कि आपने अक्सल कर्टिंग की देखी होगी न्यूश्विटरों में कहीं नकाई इस तरह की सब्सक्राइब पढ़ती रहते हैं आप लोग अब चलते हैं लोग चुनाव में लोगों की भागिदारी देखते हैं बाती पौने की चुनाव फिक्रिया की गुर्वत्त कुछ जानने का एक और तोरे का आयँ है इस इमनने लोगों फाधारी करते हैं या नहीं अगर चुनाव पिक्रिया सुतन तो निश्पक्ष नहीं होगी तो लोग इसमें भागीदारी करना जारी नहीं रखेंगे अब इन लेखा चित्रों को बढ़ी और भारती चुनाव में लोगों की भागीदारी के बारे में कुछ निश्कष निकल दी अब आप भी सोचे कि अगर पता हो आपको कि आपके वोर्ट से कुछ नहीं होने लेगीज है तो किसलектив बॉ를 एма आप लोग बोट तो तब ही देने जाने को एक भागीदोरी जहीं में तो वही कार में आएगा तो आपको पता है कि उसका निर्दारत जीत के लिए रहे तो आप घर से ही नहीं निकलो भारत और बैटन में मक्दान कभी दी सकते हैं यह बैटन की विक्रिया है और यह आपकी इंडिया भारत में अमीर और बड़े लोगों की तुल्ला में गरीब निरक्षर कमजोर लोग जानदा संख्या में मद्दान करते हैं समझ में आया हमारे देश में अमीर और बड़ी लोगों की तुल्ला में गरीब नेरक्ष्र है जो कमजोर लोग हैं वो जाना संख्या में मद्दान करते हैं यानि कि वो जाना बोर किप्ति, मद्दान किप्ति जागरूँ हैं पश्रittiयम के लोगतंतों में इस्तिती पूलटे हैं, अमेरिका में गारीब लोग अपिकी मूल के लोग और हिस्पनेक लोग अमीर और सुष्ट लोगों की तुलना में काभी कम मददान करते हैं मत्दान करना हमारा अधिका है वो करना चाहिए एक अन्य देशव में देखिए अमेरिका में आप सामने ही उधार है तुछ पढ़े लेके लोग जानब जागरूप रहते हैं वोट के पूति अब देखिए भारत व अमेरिका में विभिणिस सामाजी क्तंवों में मत्दान पि पिछडी खनसूचे खनसूचे जन्जाती यानि कि एस्टी सबसे जान देख लीए यहाँ अमेरिका में गोरे लोग सबसे जाना त्र आशवे हिस्पैनिक चुनाओ क्या है कि चलते हैं आगे हम लोग बात करते हैं चुनाव में लोगों की भागय दियारही का प्रमाना आमत्वर मद्दान करने वाली लोगों के आंकड़ों को बताया बनाया जाता है मद्दान की युगता रखने वाली कितने 30 सद लोगों ने असल में मद्दान किया यह हिसाब लगाना मुस्किल नहीं पिछले 50 वर्सों में यूरोप और उत्री अमेरिका में लोग तांट्रिक देसों में मद्दान का फिते सत गिराएं भारत में यहा तो इस तर रहा है यह पर ऊफर घया है दानी की बढ़ा है यह तो इस तर रहा है कमी नहीं है भारत में आम लोग चुनाव को बहुत महतु देते हैं, उन्हें लगता है कि चुनाव की जरीए बेराजिनितिक गलों पर अपने अनुकूल लेती और कारकृमों के लिए द्वाब डाल सकते हैं, ज़िए अधी की आधा आधा थे बहुता है कि देश के सासin संचाललन के टों में हुनका बोट को माड़ में यानि कि भरोसा ब्रक़रो तरहे है कि आपको लगता है कि आपकी पर या भरोस मारत थे चर्ट थे ़र फर्क पढ़ता है जिस दूसरा 18 परसेंट लोग कहते हैं फरक नहीं पड़ता है और 15-30 लोगों को पता ही नहीं है कि क्या होता है साल दर्स साल चुनाओं से समधित गतिविदियों में लोगों की सक्रियता बढ़ती जा रही है 2004 के चुनाओं में एक तेहाई से जाना मद्दाताओं ने चुनाओ अभियान बाली गतिविदियों में किसी न किसी तरह की भागिदारी की आजे से ज्यान्द लोगों ने खुद को किसी नकिसी दल के नद्रूत पताय न क्थम जब साथ मतब्धाथां में से एक बैक्ति न किसी नकिति राजने से दल का सदस्त चुनाव के बात करते हैं चुनाभी नतीज नतीजों को सुईार करना है चुनाओ को सुतंत और निश्पक्त छोने का आखरी प्रमाना उसके नतीजे ही है अगर चुनाओ सुतंत और निश्पक्त डंग से ना हो तो नतीजे हर दम तागतवर जमात के पक्ष में ही आते हैं ऐसे इस्तिति में सासक पार्टी चुनाओ हारती ही नहीं है आम तोर पर हालने वाली पार्टी गड़वर डंग से कराए गए चुनाव की नतीजों को सुईकार नहीं करती है। भारत में चुनावी नतीजे खुद ही काफी कुछ कह देती है। भारत में सासक दल राष्टी है और परांती इस तर पर अक्सर चुनाव हालती रहे हैं। बलकि पिछले 15 वर्सों में भारत में जितनों चुनाव लिए उनमें से प्तेक तीन में से दो में सासक पार्टी पार्टियां हारी हैं। अमेरिका में मौजूता चुनाव हुआ पितिनी थी साहधी कभी चुनाव हालता है। भारत में निर्वलत्वार सांसद और विधायकों में से आदे चुनाव हाल जाते हैं। बोट खड़ी तोने में सक्चम पैसे वाले उम्मीदवार हुआ या अप्राथिक प्रिष्टिवी वूमी वाले उम्मीदवार हुँ। उनका भी चुनावाना बहुत कम बहुत दाम है। कुछ एक अब बादों को छोड़ने तो सरकार अफसर हारी भी पार्टी भी चुनाव की नितिज्यों को जनादेश मानकर सुईकार कर लेती हैं। आपने देखा हुगा लेकिन 2014 की बाद जो आपके 2019 में आम चुनाव हुए इसमें नरदमोदी सरकार दुबाल रहा है। क्योंकि लोगों को भरोसा है उनकर इसलिए दुबारा उन्होंने चुनावने अब बात करते हैं सुतंत और निस्पक्च चुनाव की चुनाव की चुनावती हैं। यह कहने की क्या ज़रूरत थी कि हमने अपने योग और जीतने वाले विश्तेदारों को ही टिकट दिया प्रेस कॉंफरेंस। इन बातों से हम इस सरण से निस्करस पस पहुंचते हैं कि भारत में चुनाव बन्यादी रूप से सुतंत और निस्पक्च जो पाटी चुनाव जीतकर सरकार बनाती हैं उसे लोगों का समर्थन पराप्त होता है। यह संभवे की हर निर्वाचन चित में यह बात लागू ना होती है। कुछ उम्मीदवार पैसों के जोर पर यह गलत तरीकों से जीते जा सकते हैं। पर चुनाव का कोल नतीजा अभी भी लोगों की एक्छा को यह बताता है। पिछली पचास बार से में हजार देश में इस सामान नियमों के थोड़े बहुत अफराद हमारे देश में इस सामान नियम के थोड़े बहुत अबवाद रहें। और यही चीज भारतिये चुनाव पिणाली को लोगतांत्रिक मनाती है। पर जब आप थोड़े जनदर गंगीर मसलों पर गौर करके कुछ सवार उठाएंगे तो तस्वीर थोड़ी अलग लगेगी। क्या लोगों पूरी समझदारी और सारी चीज़ें जानकर पैसले करते हैं। क्या मद्दाताओं के पास सचमुश स्वास्त वेकल उपलब्द होते हैं। क्या चुनाव मेदान सबको बरावरी का वसर देता है। क्या कोई सामन नंग्रे चुनाव जीतने की कलपना भी कल सकते हैं। इस तरह के सवाल भारती चुनाव बिवस्था की सिमाओं और चुनोतीनों की वोड़ हमारा ध्यान दिलाते हैं एकोच हैसे ही मुद्धे हैं जादा रुपे पैसे वाली उम्मीदवार और पार्टीयां गलत तरी के सुचनाव जीत की जाएंगी यह कहना मुश्कित है पर उनका इस्तिती दूसरों से जादा मजूद रहेगी टूडे है टूमारो देश के कुछ इलाकों में अपराधिक पिश्टूमी और संबन्धों वाले उम्मीदवार दूसरों कुछ नाव मैदान से बाहर करने हैं और बड़ी पार्टियों के टिकेट पाने में सफल होते हैं अलगलग पार्टियों में कुछ एक परिबारों का जो रहे उनके रिस्तेदार आसानी से टिकेट पा जाते हैं अपसर आम आदमीं के लिए चुनाव में कोई धंग का विखल नहीं होता है क्योंकि दोनों प्रमुक पार्टियों की नीदियां और बेभार कामों बेस एक से होते हैं बड़ी पार्टियों की दोला में छोटे दलों और निरदलिये उम्मीदबारों को कई तरह की प्रहसानियां उठानी परता हैं इस चनोतियां भारत की ही नहीं है कई इस्ताफित लोकतंतरों की भी यह इस्तितिय हैं लोकतंत में जो लोक आस्ता रखते हैं, उनके लिए भी इस चीज़ें गहरी चिंता का भी सहें, इनमें से कुछ समस्याओं से मुक्ति पाने के लिए चुनाओ पिडाली में, ज़रूरत बदलाओ कि मांग नागरिकों और सामाजी कारिकर्ताओं वह संगत्नों की तरह तरफ से होती रहे हैं, क्या आप कुछ चुनाओ सुधार सुजा सकती हैं, इन चुनाओतियों का सामना करने के लिए एक आम नागरिक के बारे हैं, यहां कुछ सब दिए हैं, नेनपी देख लिए, चुनाओ धानली, चुनाओ में अपने बोर्ट बढ़ाने के लिए उमेद्वार, उमीद्वारों और पार्टि ओं द्वारां की जाने वाली गडबडी या फ्रेव, इसमें कुछ ही लोगों द्वार कापी सारे लोगों के बोर्ट डाल देना, एक ही रिश वारां अलग अलग लोगों के नाम पर बोर्ट डालना, मद्दान अधिकारियों को दरादमकार कर या रिष्पत देकर अपने उम्मीदवार के पक्ष में काम करवाना जैसी बातें सामय निर्वाचन चित एक खास वहोली चित के मद्दा था जो एक पितिनी दी कर्चनाव करते हैं आचा सहीता चुनाव के समय पाल्टी हैं और उम्मीदवारों द्वारा जाने माने माने जाने वाले कायदी कानून और विशाने देश्ट समझ में आगा अब इस सद्ध्याय से समद्धित आपके कुछ कुछन से लिए हैं इन्हें देख लेना आपको वह वाब की जो पीडिय कि अच्छे से बढ़ते रहे हैं आपको सब्कुछ समझ में आ जाएगा क्योंकि इसमें ऐसा कोई भी सब्द नहीं मिलेगा जो आप ना समझ सकें बस देहर के साथ आपको पढ़ना है क्योंकि देहर ही सबसे वड़ी तावरत है आपकी वह एक दून में तो कुछ को खड़न ने वाला नहीं है आपी सोचिए तो आपको मेहनद तो करनी पड़ेगी ना नहीं करने पड़ेगी देख लिए राफ्टी हम मत दाता दिवस कि आपको 25 जनवरी को मनाय जाता है हम भारत की नागरिक लोगतंत में अपनी पूर आस्ता रखते हैं वे ऐसा पत लेते हैं कि हम देश की लोगतांतरिक परंपराओं की मर्दाओं मर्यादा को बनाए रखेंगे तता स्वतन्त निस्पप केवं सांतिपूर निर्वाचन की गरीमा को अच्छोन रखते हुए निर्वीक होकर धरम बढ़ जाती समधाय भासा वा अन किसी पीपिलोगन से प्रभावित हुए सभी निर्वाचन में अपने मत्या दिकाल का प्रियोख करेंगे। तुई थाप का कौन सा चेप्टर तीसरा चेप्टर अगली ख्लास में आप बात करेंगे 14 चेप्टर के बारे में संस्थाओं का कामकाज देखेंगे संस्थाओं का कामकाज नमस्का दोस्तों तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे NCRT कुछा नौवी की लोगतांत्रिक राजनीती फष्ट के नाम से जो आपकी बुक से इसी को देख रहे हैं तो इसमें अभी तक हम लोग तीन चैप्टर आपे कतम कर चुके हैं इसे आपका 14 चैप्वरा में चलिए संस्थाओं का का कामकाज के बारे में संस्थाओं के कामकाज के बारे में बात करेंगे इससे पहले जो भी आपके अध्याए पछाम के बारां एक करन deg capacit सब के लिए यह जरूरी है, अगर आप भाहत में रहते हैं, तो आपके लिए बहुत ही जरूरी है यह सभी चेक्टन, एक परचे, लोकतंत का मतलब लोगों द्वारा अपने सासकों का चुनाओ करना भर नहीं है, लोकतंत्रिक विवस्था में सासकों को भी कुछ कायदे कानू करना होता है, उन्हें भी संस्थायों की साथ और संस्थायों के भी काम करना होता है किने असास को यह अध्या लोकतंत में संस्थाओं के कामकार से सम्मंदीत है हम इसमें समझने का प्यरयात करेंगी कि हमारी देश में किस तरह मत्पूम भूमिका निवाने वाले तेन संस्थाओं यानि की विधायका, कारिपालिका, नियायपालिका पर द्यान केंदित करेंगी पता है लोक तंत के चार इस्तम जिनमें से आपका विधायका, कारिपालिका, नियायपालिका और चौत्रा है आपका मेडिया आपके पहले ही कच्छा हूं मैं इन संस्थाओं पे बारे में कुछ जानकारी हासिल कर चुपे हैं, हम यहां उनका संचे में बारडन करके कुछ और मतहूं सवालों पर ध्यान देंगे, हर संस्था के सम्मंद में हम एयर पर शुन करेंगे कि वह किस तरह की काम करती है, एक संस किस तरह इस संस्थाय मिलकर सरकार का काम करते हैं कई वार हम इनकी तुनलां दूसरी लोगतांत्रिक विवस्थाओं की इसी तरह की संस्थाओं से करते हैं इस सद्याय में हम राश्टी इस्तर की सरकार के कामकार से उधारन देंगे। राश्टी इस्तर पर वारत की सरकार को केंद्रिया, केंद्रिया संगी की सरकार भी कहा जाते हैं। इस सद्याय को पढ़ते हुए आप अपने पिदेश की सरकार के कामकार के उधारनों पर भी नज प्रव सकेंगे आप जान सकेंगे यह राज सरकार क्या क्या करते हैं तो चलते हैं सुरूं करते हैं सबसे पहले पिरमुक नीतिकत हैसलिक कैसे लिये जाते हैं एक सरकारी आदिस, 13 अगस्त 1990 की दिन 12 सरकार ने आदिस जारी किया, इसे कारियाल ग्यापन कहा गया, सभी सरकारी आदिसों की तरह इस ग्यापन पर भी एक संख्या थी, यह आदिस उसी संख्या से जाना जाता है, ओ एम नमबर 36 सजाय बारे, 36 सजाय बारे, 31 नमबर, यह का ओ एम नमबर है, कार्मिक जन्न सिकायत और पहेंशन मतराले के कार्मिक एवन सीख्षन विभाग के एक सेवत सचिपने, इस आदिस पर दस प्रिखत किये थे, यह चोटा सा आदिस मुश्कल से एक पन्ने का था, अगर आप इसे देखेंगे तो यह एक वैसा ही आम सरकूलर या नोटिक्स लगेगा जैसे आपने स्कूल में देखे होंगे, सरकार हम हर रोज विविन मसलों पर सेटुड़ों आदिस जारी करती हैं, लेकिन यह आदिस बहुत मध्वून था, और कई सालों का प्विवाद का कारण बनाते था, आईए देखें कि एहनेड़ किस तरह लिया गया, इसके बाद क्या दोब? इस सरकारी फैसले में एक पिदेश प्रमुक नीती गत फैसले की बुष्णा कीई, इसमें कहा गया, देखिए है, इसमें क्या कहा गया? इसमें कहा गया कि भारत सरकार के सरकारी पदों और सेवाओं में 27-27 पीस दिरिखती हैं, सामादी किवं सेचड़े, दृष्टी से पिचड़े बरवों, यानि कि OVC, SEBC भी बोलते हैं से, कि लिए आरच्चित होनी, अब तक जिन जातियों समुहों को सरकार पिचड़ा मात ही है, उन्हें का एक और नाम E, SEBC यानि कि Socially and Educational Backward Classes, अब तक क्या है, अब तक नौकरी में आरच्चन का लाग केवल अन्दू सूचित जाती ही, यानि कि SC और ST यानि कि जन जातियों को ही मिल रहा था, अब SEBC यानि कि सामाजिक और सेच्चित, द्रिश्टी से पिछड़ी परगों के लिए तीसरी सेने ही त्यार की जा रही थी, इसके लिए 27 पीस्दी का अलग खूटा त्यार किया जा रहा, अनलोग इन 27 पीस्दी नौकरीयों के लिए पित्ती योगता नहीं कर सकते हैं, आरच्चित का मतलब यह हो जाता है, पता है जैसे अपने लोग सवा राज सवा में सीटें आरच्चित देखी थी, कि अगर अनुसूचित जाती के लिए 10 सीटें आरच्चित तो इस पर केवल अनुसूचित जाती कि सदस्थी कपचा कर पाँगे, यानि कि उनी के लिए होनी, ये किसी और के लिए नहीं होनी, याद र किया होगा, जिसके अस्ताक्षर उस दस्तावीच पर थे, वह अपने मंत्री द्वारा दिये गए निर्देशों को लागू करने वाला अधिकारी था, कामक और पिसीक्षर विभाग की मंत्री ने भी खुद या नेड़े नहीं लिया होगा, आप अनुमान लगा सकते हैं कि एक बार फिन प्रमुक बिन्दूमों कर सरसरी नजर डालते हैं, राष्टपती राष्ट अध्यक्त होता है और पुप्चारिक रूप से देश का सबसे वड़ा अधिकारी होता है, यह भारत का पिथमनागरी राष्टपती को ही माला जाता है, यह राष्ट प्रमुक होता ह पिधान मंत्री सरकार का पिरूप कुदता है और दरसल सरकार की ओसे अधिकास अधिकारों का इस्तेमाल वही करता है, पिधान मंत्री पिधान मंत्री की सिफारिस वड़ाष्ट पती मंत्रियों को निफ्ट करता है, इन से बनने वाले मंत्री मंदल की बैठकों में ही राजकास से जुड़े अधिकतर नेड़े लिये जाते हैं संसद में राष्टपती और दो सदन होते हैं, लोगसवा और राजसवा, संसद में कितने सदन होते हैं, तीन, राष्टपती, लोगसवा और राजसवा, पिधान मंत्री को लोगसवा के सदस्वा के मुहमत का समर्थन हासिल होना चाहिए तो क्या कार्याले ग्यापन के फैसले के मामले में यह सब सामल थी इसके बारे में पता करती है यह सरकारी आदेश एक लंबी घटनाकिरम का परेडाम था 12 सरकार ने 1989 में दूस्तरा पिछ्टी जाती आयोग का गठित किया था इसकी अदिक्ष्टा बीदी मंडल ने की थी और इसी के कारण इसे आम तोर पर मंडल आयोग कहते है इसे भारत में सामाजीक और सेक्ष्टरिक देश्टी से पिछले वर्गों की बैचान के लिए मापतन तै करने और उनका पिछलापन दूर करने के उपाय बताने के जम्मा सौपा गया इस आयोग ने 19 स्वस्ती में अपनी सिफारिसें दी और आयोग द्वारा सुझायगे उपायों में एक सिफारित थी कि सरकारी नौकरियों में सामाजिक और सेक्षरिट दिश्टी से फिच्ड़ी वर्गों के लिए 27 पिस्दी आरक्षन देना इस रेपोर्ट और उसकी सिफारिसों पर संसब में चर्चा हुई कई यानि कि बरसों तक पायटियां संसब इसे लाव करने की मान करते रहें पर 1989 में लोकसवा चुना हुआ जन्तादल ने अपने चुनाव उठना पत्में बाला किया कि सत्ता आने पर वह मंडल आईक इसे फार्चों को लाव करेगा चुनाव के बाद जन्तादल की ही सरकार बनी और इसके ने तब बीपी सेंग पिधारमंत्री बने इसके बाद कई गतुनाय हुआ हुआ कौन सी गटनाय है नई सरकार ने संसद में राश्पती के बालसाण के जरिये मंडल रेपोर्ट लावू परने की अगनी मंसा की पूर्चनल की चाय अगस्त 1990 को केंद्रीय कैमिनेट की बैठक में इसके बारे में एक उप्चारिक नेड़य लिया गया अंगलिय दिन पिधार मंत्री वीपी सिंह ने एक बयान की जरिये इस नईड़य की बारे में संसद के दोनों सदनों को सोचित किया क्या क्या सोचित किया कैमिनेट के फैसले कामक क्रामक तरह तथा पिसीक्षण विवाग ने को भेद दिया गया करमिक तथा पिसीक्षण विवाग विवाग की वरिष्ट अथिकारियों ने कैमिनेट के नेड़ाई के मताविक एक आदिश तेयार किया मंतरी की केंद्रिय सरकार की तरफ से लिए एक अधिकारी ने साधीस पर अस्ताफ्टर किये इस तरह 13 अगस्त 1990 को ओ एम ए ओ एम एन नंबर यानि कि चतीस जार बारे एकतीस नब्यते जार हो गया अंगले कुछ महिनों तक यह देश का सबसे जाना चर्चित मुद्दवनारा सभी एकवार और पत्तिकाओं में इस मुद्दी पर तरह तरह के विचार आए बहस चलिए इसके चलते कई पिदलसन और जबाब भी पिदलसन हुए इनमें से कुछ हिंसक भी ही हुए इससे नोपरियों के हजारों आउसर पे भापित होने बाले थे इसलिए लोगों की इतिकरिया बहुत तीकी थी कुछ लोगों का मानना था कि भारत में बिभेन जातियों की बीच आसमानता पिकारां नहीं, नोपरियों में आरक्चन जरूरी थी उनका मानना था कि इससे उन लोगों को बराबरी पर आने का मुखा मिलेगा जिनको सरकारी नोकरियों में अभी तक कुछ इतिनिदित नहीं मिला। दूसरे पक्च के लोगों का मानना था कि इस नेड़े में से जो पिछले का कि नहीं है उनके अवसर चिनेगे। अधिक योगता होने पर भी उनको नोकरियां नहीं मिलेगे। कुछ लोगों का मानना था कि इससे जाती वाद बढ़ेगा जिससे देश की प्रगिती और एकता पर असर होगा। यह नेड़े अच्छा था या नहीं इस अध्याय में हम इस बारे में बात नहीं करेंगी। हम इस उधारन को यहां सिर्फ यह समझाने के लिए बता रहे हैं कि देश में प्रमुक्ष नेड़े कैसे लिए जाते हैं। उन्हें कैसे लागू किया जाते हैं। पर इस बिवाद का निप्टारा किसने यह आप जानते हैं कि सरकारी नेड़े से उठने वाले बिवादों का निप्टारा सर्वोच नियाले यानि कि सुप्रेम कोट और उचनियाले यानि कि हाई कोट करते हैं इस आदेश की बिरोधी कुछ लोगों और संस्ताओं ने अदलतों में कई मुकद्मे दायर कर दिये उन्होंने अदलत से इस आदेश को अव्यद गोसित करके लाउगों होने से रोखने की अपील की बारत के सरवोच नियाले ने इन सभी मुकद्मों को एक साथ जोड़ दिये इस मुकद्मे को इंदरा, साहिनी एवं अन्न बनावराज सरकार मामला कहां सarm चनियाले के 11 सबसे बरिष्ट नियादीसों ने दोनों पक्षों की दलील सुनी उन्होंने 1992 में बहुमच से पैसला किया भारत सरकार के रहादिज अवेड नहीं लेकिन सरवोच नियाले ने सरकार से उनके मूल आदिश में कुछ संसुधन करने को कहा उसने कहा कि पिछडे बढ़ के अच्छी स्तिती वाले लोगों को आरक्षन का लाब नहीं मिलना चाली उसी के मुताबक 8 सेटमबर 1993 को कार्मिक एवं डिसिक्षन मंत्राले ने एक और आदिश जारी किया यह विबाद सुलज गया और तवी इस नीती पर अमल किया जा रहा है आरक्षन के मामले में किसने क्या किया सर्वोचनेयाल केविनेट सर्वोचनेयाल ने आरक्षन को बैद करा दिया केविनेट 27 पीसरी आरक्षन देने का मांग राटपती आदेश जारी करने की गोषना सरकारी मंदलाइट की सिफारिसों को लागू करने की उपचारी गोषना चलते हैं हम लोग आगे राजनितिक संस्थाओं की आवस्थता आके क्यों है हमने एक उधारन देखा कि सरकार कैसी काम करती है किसी देश को चलाने में इस तरह की कई गतिवनिया सामिल होती है मिसालकी तौर पर सरकार पञाग्रेकों की सुरक्ष शुनिश्चित करने और सबको सिछ्चा यहओं स्वास्ता सुविदाए मोरेहा मधयाकर आने की जुम्यदारी होती है हुआ है करेْकठ़ा करती है इसे सेना पुलिस विकास कारतों में उस ठर्च करती है आकी सरकार कुछ व्यक्तियों को इन गतीविदियों को चलाने के लिए फैसला करना होता है कुछ लोगों को इन लागू कराना होता है अगर इन फैसलों या लागू करने में कोई विबाद होता है तो यह अत्य करने वाला भी कोई होना चाहिए कि क्या सही है क्या गलत है सब के लिए जानना भी जरूरी है कि कौन किस काम को करने के लिए जिम्यदा है यह भी जरूरी है कि भली ही प्रमुख बदों पर बैठे लोग बदल जाएं लेकिन एक रतीवनिया जारी रहें नहीं लेहा जा सभी यातुनीक लोगतांत्रिक देशों में इन कामों को देखने के लिए विविन विवस्थाएं की गई है अब आपने सुना होगा है पीएम से बड़ा पीएमो होता है क्योंकि पीएम बदलता रहता है पीएमो वापिस हमेशा वही रहता है कोई भी पिदान मंत्र को अच्छी तरह करती है किसी भी देश के समिधार में पितेक संस्था के अधिकारों और कारियों के बारे में बुनियादी नेवों का बर्डन होता है देव उधारन में इस तरह की बेविन संस्थाओं को काम करती है देखा है पिदान मंत्री और कबिनेट ऐसी संस्था है ज सर्वोच न्याला यवर संस्था है जहां नाग्रिप और सरकार की बीच बीवाद अंतता सुल्याया जाते हैं कि आप इन उधार्णों में दूसरी संस्था के बारे में सोच सकते हैं उनकी भूमिक्यार क्या है संस्थाओं के साथ काम करना आसान नहीं है, संस्थाओं के साथ काइदे कानून जुड़े होते हैं इन से निताओं के हाथ बंद सकते हैं संस्थाओं के कामकार में कुछ बैठके, कुछ संतिया, कुछ रूटीन काम होता है कुछ सामार रूटीन होता है इनके कारण अक्सर काम में देरी और परयसानिया होती है। इसलिए संस्थाओं के साथ कामकार में परयसानी, मौ再 की जा सकती ही. ऐसे मैं कोई सोच सकता है की एग ही वेक्थी सारे फैसले कानून और वैटकों की क्या जरूरत है। परिया सोच लोगतंत की मुन्यादी भावना की अन्कूल नहीं है। संस्थाओं के कामकाज की तरीके से जो कुछ परियर्शानिया होती हैं या थोड़ा बक्त लगता हैं वह भी कई मायनों में कोफयोगी होती हैं। किसी भी फैसले के पहले अनेक लोगों से राय विचाय करन आसान नहीं होता हैं। लेकिन संस्थाओं संस्थाओं बुरा फैसलावी जल्ड जल्दी लेट बाना मुस्किल बना देती हैं। इसी कारण लोगतंत्रिक सरकारें संस्थाओं पर जोड देती हैं अब आप ही सूचिए कि एक एक आदमी आपके पूरे 135 करोड जनसंख्या के जाते हैं। इसलिए आपके विधायक चुने जाते हैं। आपका MP होता है जो आपकी संस्थाओं को लेकर जाएं। इसी तरह के सभी MP अपने-अपने MLA अपने-अपने छित्रों के मुद्दे ले जाते हैं। तब ही उससे निश्करस्थ निकल बाता है। बात करते हैं संस्थ। कारया लेग्यापन के उधारन में क्या आपको संस्थ की भूंच्या याद है। साइज नहीं। चुकि यह फैसला संस्थ नहीं नहीं किया था। लेहाज आपको लग सकता है कि इस फैसले में संस्थ की कोई भूंच्या नहीं थी। लेकिन पहले हम कुछ घटनाव पर नजट डालूत कर देखते हैं। क्या उनमें संस्थ का कहीं कोई जिक्ड़ था। हम उने निमलिकित बात्रों को पूरा करने की कौसि पिधार मंतरी ने यह फैसला सीधे संसथ में संसथ में नहीं किया था। लेकिन इस रेपोर्ट पर संसथ में चर्चा से सरकार की राय प्रभावित हुई थी। आपने देखा कोई भी कानून आता है या विधिया करता है कोई भी नियम लाग होने वाला उस पर पहले संसथ म जैसे ही वो राष्टपती के हस्ताक्ष यानि की राष्टपती की स्वैकिती मिल जाती है वो अधिनियम में आपका फैसला बदल जाता है ठीक है। इसी बज़े से सरकार पर मंडल आयो कि सिफारिश पर कारवाही करने के लिए दबाव पढ़ा था। अगर संसथ इस फैसले के बक्ष में नहीं होती तो सरकार यह कदम नहीं उठा सकती थी। क्या आप अंदाजा लगा सकते हैं कि क्यों सरकार यह कदम नहीं उठा सकती थी। आपने पहले कप्छा में संसथ के बारे में जो पढ़ा है उसे याद करके यह सला करने की कॉसिस कीजिए कि अगर संसथ न राम अंदिर मुद्दा पर तो आपका सुपर इंकूर्ट का निड़ा रहा है तो उसमें नहीं ले सकते हैं लेकिन जमू कस्मीर का आपने देखा है जमू कस्मीर जब आपकी NDA सरकार आई 2014 में तभी क्यों नहीं हटा दी गई 307 इसलिए क्योंकि राजसवा में उनका भूमत नहीं था जैसे ही 2019 में उनका राजसवा में भूमत हुआ लोगसवा में तो पिछली बार उनका भूमत था इस बार भी भूमत था तो राजसभा में, उनका जैसे ही बहुमत आया, उन्हें पेसला ले लिए ठीक Links अगर राजसभा में उनका बहुमत नहोता या लोगसभा में नहोता तो इस पास करवाना मुश्किल होता, हमें संसत की आवस्त्ता आखे क्यों पढ़ती है। कि यह जन्ता की वोल से कई तरह से राजनितेक अदिकार का प्रयोग करती हैं किसी भी देश में कानून बनाने का सबसे बड़ा अदिकार संसत होता है कानून बनाने या विदी निर्वान का यह काम इतना मत्मून होता है कि इन सभाव को विदायखा पहते हैं मौजूदा कानून में संसोधन भी कर सकती हैं तथ मौूदा कानून को खतम करके उसकी जगए नए कानून बना सकती हैं आप इस तरह की विवस्था देखते हैं अब आप ही दोएखिये, कि कई बार क्या होता है, तदकाल अभी ले लिजिया, महामारी अधिनियम था, तो 1858 के करिये, इसमें बदला हुआ, ठीक है, उसके बाद अभी 2020 में आपका बदला हो रहा है, बना था यह अंग्रेजों के समय, इसमें बदला हुआ, कई अधिनियम थ जो अंग्रेजों के समय बने, उन्हें खतम कर दिया गया, यानि कि हटा दिया गया, यहां से, तो यह बदला होते रहते हैं, जैसे आपने देखा हुआ, संसुधन की बात करें, तो अभी मानवदिगार यादो आको, मानवदिगार अधिनियम पर संसुधन हुआता है, ठीक संसुधन होते हैं, नए आते हैं, और हटा दिये जाते हैं कुछ, जो अपनी जरूरत के साब से ने उन्हें को रखा जाते हैं, जिसकी जो जरूरत होती है, वो वदलते रहते हैं, दुनिया बर में संसत सरकार चलाने बालों को नियंतित करने के लिए कुछ अधिकारों का प्रियोग करती है भारज जैसे देश में उसे सीधा और पूर्ण नियंतर आसरे संसत के पूर्ण समलतन की स्थिति में ही सरकार चलाने बाले हैतला कर सकते हैं सरकार के हर पैसे पर संसत का नियंतर्म होता है. अधिकास तेशों में संसत की मन्जूरी के बाद ही सारव जनएक पैसे को खज किया या सकता है. सारव जनिक मस्लों और किसी देष की प्राष्टी नीती पर चर्चा और बहस के लिए संसत की सरवोच संase. संसत किसी भी मामिले में सूचना माम सकता है अब बात करते हैं संसत की दो सदन जो कि आधुनिक लोकतंत में सबसे बड़ी महत्पून भूमिक्या निवाती है आपकी संसत लेहाजा अधिकास बड़ी देशों निस्तनसत की भूमिका को और अधिकारों को देश दो हिस्तों में बाड़ती है इन्हें चेंबर या फिर सदन कहते हैं पहले सदन के सदस आमतौर से सीधे जनता दोरां चुने जाते हैं यानि की लोगसभा क्या लोगसभा और जनता की वह उसे असली अधिकारों का प्रेयोग करते हैं लोगसभा सदस दूसरे सदन के सदस अमूमन परवप्च यानिकी आप वित्यक्षरूप से चुने जाते हैं कुछ विशेष काम करते हैं यानि की दूसरे सदने आपका राजसभा इसके विधाय पूते हैं जो आपके M.E.A. राजसभा सदसों का चैन करते हैं ठीक दूसरे सदन का सामान काम विवेन राजज चेद उस संगिये एकाईयों की हितों की नगरानी करना होता है हमारे देश में संसत के दो सदन है, दोनों सदनों में एक को राज्य सभा, यानि कि Council of States, दूसरे को लोग सभा, यानि कि House of People के नाम से जाना जाता है, यानि कि दूसरा जो लोग सभा है, ये लोगों का पितिने दित करता है, और Council of States है, ये आपकी राज्य का, यानि कि राज्य दोनों का प्तिने दित करता है इस तरह से कह सकते हैं क्योंकि जो लोकसभास सदस्थें उन्हें पित्यक्ष गुरूप से जिनता चुन रही है और जो मतलब आपके जो भी राज्य के अमेले हैं वो चुंद है भारत का राष्टपती संसत का हिस्सा होता है हाला कि यह दोनों में से किसी भी सदन का सदस नहीं होता है इसलिए संसत के पैसले राष्टपती की मन्जूरी के बाद ही लागू गुद्धी याद रखे जो राष्टपती है सदन का तीसरा हिस्सा इसे आपके लोगसभा राजसभा और विधान सभा के सदस को चुनते हैं निरवाची सदस, एक सब दया द रखिया निरवाची सदस, लोकसवा, राज़सवा और विधानसवा के सभी निरवाची सदस, राष्टपती की मंजुद, राष्टपती को चुनते हैं, इसमें आपके मनुनित सदस सामिल नहीं होते हैं, ठीक हैं, आपने पिछली पिरमुक अंदर को याद करती है इन मामलों में लोगसभा और राजसभा की बारे में अलग-लग जवाब दीजिए कोल सदस्तों की संख्या कितनी होती है कोल सदस्तों की संख्या कितनी होती है किसमें याद रखिए एक पॉइंट क्या कि लोगसाभा में आपके लोगसाभा सदस कितने है पांस्तो केंता दीजुँँग लोगसाभा में आपकी कितने है 545 लिसमें ते दो आपके चुने राठ्पती मनुनीद करता है और 243 आपके पित्य चुरूप से चुने जाते हैं अगर हम लोग राजसभा की बात करें तो राजसभा में आपके 250 सदस होते हैं जिनमेंसे आपके बारेग राठ्पती चुनता है और जो बाकी सदस होते हैं उन्हें आपका जो बिधान सभा की सदस होते हैं एहमेले बिधाय बूठ चुनते हैं ठीका तो याद रखना लोग सभा में आपके दो सो पास सो तैंतालीज सदस जनता दुआरों चुनते हैं दो को राष्टपती मनुनीद करता है और राजसभा की बात करें तो 250 सदस होते हैं जिनमेंसे बाराय बारत का राष्टपती चुनता है और बाकी की सदस विधायकों द्वारा यानि की एहमेले द्वारा चुने जाते हैं और एक बात याद रखिए लोग सभा का कारेकाल होता है लोग सभा की सदस्वों का 5 वर्ज और राजसभा की सदस्वों का कारेकाल होता है 6 एक तहाई इसमें से क्या रहता है कि राजसभा सदस्वों में से एक तहाई सदस्वों को ित्यक्ष जंता चुनती है और राजसभा सदस्वों को आपके जो ML होते हैं वो चुनते हैं क्या सदन को हमेशा के लिए भंग किया जा सकता है या कोई स्थाई है तो आपको पता है लोगसभा आई स्थाई सदस से यानि कि उसे भंग किया जा सकता है लेकिन राजसभा को भंग नहीं किया जा सकता है यह आपका इस्ता ही सदस्य है, इस्ता ही सदस्य है, अब बात करते हैं लोकसभा, बनाम राजसभा, दोनों सदनों में से अधिक प्रभावसाली कौन है, राजसभा और लोकसभा में से सरवादिक प्रभावसाली सदन कौन सा है, तो राजसभा को कभी कभी अपर हाउस और लो मतलब नहीं है कि राजसभा लोगसभा से जानदा प्रभावसाली होता है महिद बोल्चाल की पुरानी से लिए हमारे समीधार में एक बहसा इस्तिमाल नहीं की गई हमारे समीधार में राजच्यों के संबंद में राजसभा को कुछ विशेश अधिकार दिये गए दोनों सदनों की जरूरत होती है लेकिन अगर दोनों सदनों की बीच कोई मदवेद हो तो अंतिम पैसला दोनों की सयुक्त अधिवेशन में किया जाता है यानि कि इनकी सेउक्त बैटा बुलाई जाती है। इसमें दोनों सदरों की सदस एक साथ बैठती है। सदसों की संख्या अधिक होने के कारा है। इस तरह की बैठकों में लोगसभा की विच्छार को प्रायत मिटता, मिलने की संभावना परणती है। लोगसभा पैसे के मामलों में अधिक अधिकारों का प्रियूब करता है। लोगसभा में सरकार का बजट या पैसों से संबंदी कोई कानून पारित हो जाए। तो राजसभा उसे खारिस नहीं कर सकती है। रायत सभा उसे पारित कन्य में कीवल 14 दिनों की देरी कर सकती है यानि कि 14 दिन तक अपने पास रख सकती है लेकिन अगर उसमें बदलाव करती है या उसे नकालती है तो इस पर कोई फरक नहीं पड़ेगा तक है उसमें आपका लोकसभाई सर्वोच प्यसला करेगा जो भी उसका फ्यसला होगा वही लागू होगा उसमें संसोधन के सुझाओ दे सकती है यह इस लोकसभा का अधिकार है कि वन सुझाओ को माने या ना माने यानि कि लोकसभा का सौcimento है सबसे वह बड़ी वाग तो यह है कि लोगसवा मंत्री पर्षत कीों नियन्तित करते हैं सिरब वही व्यक्ति प्विधान मंत्री बन सकता है जिसे लोगसवा में बहुन्ट आवसरे अगर आधिस यदिक लोगसभा सदस्य है के दें कि उन्हें मंत्री बर्षत पर विश्वास नहीं है तो पिदार मंत्री समय सभी मंत्रियों को पदच छोड़ना हो तो राज सभा को यदिकार हांतिल नहीं है याद रखें अब बात करते हैं लोगसभा में एक दिन का समय देखते हैं चौदेवी लोगसभा में के कारकार में 7 दिसंबर 2004 एक सामन दिन था आईए इस बात पर गौर करें कि सदन में इस दिन क्या हुआ था इस दिन की कारवाई क्यालार पर संसद की भूमिक्या और रधिकारों की पहच्चान करें आप अपनी कक्षा में इस दिन की कारवाई का अभिने कर सकतें ग्यारे ग्यारे बजी बेविन मंत्रियों ने संसद दुआरा पूंचे कए करीब 250 पिसनों को लिखित जवाद दिये इन पिसनों में सामिल थी कस्मीर के आतंक आतंकवादी समयों से बातचीत करने के बारे में सरकार की नीथी क्या है पुलिस और आम लोगों द्वारा अनुसुचे चिंजातियों के खिलाख किये गए अत्याचारों का अकड़ा बताएं बड़ी कंपणियों द्वारा दवाएं अत्यदिक महेंगी किये जाने के बारे में सरकार क्या कर रही है फिर बारे बजे डेल सारी सरकारी दस्तावेज चर्चा के लिए पेस किये इन दस्तावेजों में साहिल थी भारत तिबबत सीमा पुलिस बल में निकुती के नियम इनियन इस्टिट्यूट ओफ टेक्नोलोजी खड़क्पुर की वासिक रिपोर्ट राष्टिय इसपाथ निगम लिमिटेड बेसाखा पत्नम की रिपोर्ट और लेखा जोगा बारे वजकर दो मेंट में पूर्वोथर चित के विकास मंतरी ने पूर्वोथर परिसत को उन्रजीवित करने के बारे में बयान दिया रेल राज मंतरी ने एक बकतब देख कर बताया कि स्विकित रेल बजट कैतरिक्त रेलवे को और अनुदान की ज़रूरत है मानव संसाधन विकात मंत्री ने अल्व संख्यक सेक्चिक संस्थान विदयक 2004 के लिए राष्टी आएक की जोशना की उन्होंने यह वीस पष्ट किया कि इसके लिए सरकाल को अध्यादियस क्यों लाना पड़ बाराइबद के चार मिन बाराइबद के 14 मिने पड़ बाराइब सब्सक्राइब यानि की सीवी याई का पिती सुधात्मक कर गया समिदान में एक अधिकारिक भासा के रूम में राजिस्थानी को सामिल करने की जरूए आंधकदिश के किसान और कि मजदूरों की बीमानीतियों की नवी करने की नवी करन की आवस्त्तर दो बद कर 26 मिनेट सरकार द्वारों पिश्ताविद दो विधियकों पर विचार करके उने पारित किया गया ए विधियक थे पिती बूती कानून संसुधन विधियक और पिती बूती ब्याज और रिड़ बसूली कानून का पित्यावर्तन संसुधन विधियक तिराता है चार वज थे देखिए चार बजे आखिर में सरकार की विदेश नीती और इराग की इस्तिती की संद्रम में सोतंत विदेश नीती जारी करने की चरुएप पर लंबी चर्चा हुए साथ बजे, साथ बज़ कर 17 मिनट पर चर्चा समात हुए, सदन अंगले दिन तक के लिए इस्तियत हुगा तो यह था आपका एक दिन का पूरा समय संसर में क्या चलता है अब हम लोग बात करते हैं राजनेतिक कारिपवालिका के बारे में क्या आपको उस सरकारी आदेश की काहानी याद है जिसे हमने इस सद्द्याय की सुरुवात की थी इस दस्तावीच पर हस्ताक चलिए उसने एक फैसला नहीं किया था वह एक केवल एक नीटी कर फैसलिक बुलाव कर रहा था जिसे किसी और ने किया था हमने एक पैसला करने में पिदानमंत्री की भूमिका देखी थी लेकिन हमें यह भी जानते हैं कि अगर उन्हें लोकसभा का समर्थन नहीं होता तो वह एक फैसला नहीं कर सकते थे कौन पिदानमंत्री जी आके इस अर्थ में बे सिर्फ संसत की मर्जी को लागू कर रहे थे इसी तरह किसी भी सरकार की मिल इस्तरों पर हमें ऐसे अधिकारों अधिकार मेंते हैं जो रोज मर्या के फैसलेक करतें लेकिन यह नहीं कहा जांचा सकता है कि विजनता के दौरा दिए गए सबसे बड़े अधिकारों का इस रूम में इस्तेमाल कर रहे हैं इन सभी अधिकारियों को सामविक रूप से कारे पालिका की रूप में जाना जाता है। स्तरकार की नीतियों को कारे रूप देने के कारण इन्हें कारे पालिका कहा जाता है। इस तरह जब हम सरकार के बारे में बात करते हैं तो हमारा तात्वर आहांत तोर्थ पर कारिपाल्गा से ही होता है बात करते हैं राजनितिक और इस्थाई कारिपाल्गा किसी लोगता अंत्रे देश में कारिपाल्गा के दो हिस्से होते हैं जनतादवारा खास अउधी तक के लिए नेरवाचित लोगों को राजनेतिक कारिपालिका कहते हैं, एस राजनेतिक बैक्ती होते हैं, जो बड़े पैसले करते हैं दूसरी ओर जनने लंबे समय तक के लिए निवट किया जाता हैं, उन्हें इस्थारी कारिपालिका या पिसासनिक सेवक कहते हैं, जो आप लोग बनने जा रहे हैं लोग सेवाओं में काम करने वाले लोगों को सिविल सर्वेंट या फिर नौकर साह कहते हैं, बिस्थादारी पार्टी के बदलने के पाप जो अपने पदों पर बने रहते हैं यह अधिकारी राजनेतिक कारिपालिका के दहत काम करते हैं और रोज मरया के पिसासन में उनकी सहायता करते हैं क्या आप कारियाल हैं, क्या पन के मावले पे राजनेतिक और गयर राजनेतिक कारिपालिका की बुन का कर सकते हैं आप पूछ सकते हैं कि राजनेतिक कारवालिका को गयर राजनेतिक कारवालिका से जानदा अधिकार क्यों होते हैं मंतरी किसी नौकरसाय से जानदा प्रभावसाली क्यों होता है नौकरसाय अमूमन अधिक सिक्षित होता है और उसे विसाय की अधिक महारत और जानकारी होती है बित्य मंत्रालाय में काम करने वाले सलाय कारों को अर्थ सास्त की यानि की एकोनोमिक्स की जानकारी बित्य मंत्री से जानदा कुछ जानदा हो सकती है कभी-कभी मंत्रियों को अपने मंत्राले के दिन मामलों की तक्निकी जानकारी बहुत कम हो सकती है रक्षा उद्देव, स्वास्थ विग्जान, प्रोदोगी की खान आधी मंत्रालों में ऐसा होना आम बात हो दो आपने कही जगे सुना होगा कि कम पड़ा लिखा भी रक्षा मंत्री बन गया स्वास्थ मंत्री बन गया तो उन्हें सलाय देने के लिए यही नोकर्साय होते हैं फिर इन मामलों में अंतिम नेड़े करने का दिकात मंत्रियों को क्यों हो इसकी बज़े बहुत सीधी है किसी भी लोकतंत में लोगों की एक्चा सरूपरी होती है मंत्री लोगों द्वारा चुना गया होता है और इस तरह उसे जनता की उसे उनकी एक्चाओं को लागू करने का अधिकार पूत है वह अपने फैसले के नतीजे के लिए लोगों के पती जिम्मेदार होता है इसी वज़े से मंत्री ही सारे फैसले करता है मंत्री उस दहांचे और उत्देशों को तय करता है जिसमें नीतिके फैसले किये जाते है किसी मंत्री से अपने मंतलालाय के मापनों का बिशेसक्ग होने की कतई उमीद नहीं की जा सकती है सभी तकनी की मामलों में मंत्री बिशेसक्गों की सलाय लेता है लेकिन बिशेसक्ग अपसर अलग राय रखती है या फिर बे एक से यदिक विकल मंत्री के सामने फेज करते हैं मंत्री अपने ओदेशों के मुतावे की नेटाय लेता है दरसल ऐसा हर्प बड़े संगटन में होता है जो पूरे मामले को भली भादी समखते हैं बेही सबसे महत्कून हैसले करते हैं बिसेसक नहीं करते हैं बिसेसक भी रास्ता बता सकते हैं लेकिन व्यापक नजरिया रखने वाला वैक्ति हैं मंजल के वारे में हैसला करता है लोकतंत में निर्वाचित मंत्री इसी व्यापक नजरिये वाले बैक्ति की भूम के आप निभाते हैं यहां आप कोचिंग इंस्टिटिट को ले सकते हैं कोचिंग में टीचर आपको क्या बताते हैं सलाय देते हैं अब मानना ना मानना आपको निर्वर करता है पर इंच्छा आपको पास करनी है तो नेड़य आपको ही लेना पड़ेगा बस वो आपको सलाय देते हैं ठीग आंग पिधानमंत्री के लिए कोई पितेक्ष चुनाव नहीं होता है। राष्टपती पिधानमंत्री को निवत करते हैं। लेकिन राष्टपती अपनी मर्जी से किसी को भी पिधानमंत्री नहीं कर सकते हैं। राष्टपती लोकसभा में बहुत बाली, पार्टी या पार्टीयों होने की संभावना होती है, पिधानमंतरी का कार वही प्यधान मंत्री बनेगा और यह सदन सदस्त होते हैं जो लोग सवापे यह जब भी अपना बोट बापस लेंगे यानि कि दूसरे पक्ष में चले जाएंगे या आधी से अधीक सदस्त बूलनेगे कि हमें भरोसा नहीं है हम इस प्यधान मंत्री को नहीं शायत हैं बोज अधारण आप ले सकते हैं इसका MP सरकार का मद्वदेश गवर्मेंट का वहाँ पहले कॉंग्रेस की सरकार बनी थी आपने 2020 में देखा है 2020 की बात करा हूं उसके बात क्या हुआ कि कुछ बिदायक कॉंग्रेस के BJP में सामिल हुए यानि कि उन्होंने कॉंग्रेस से अपना बहुमत कीच लिया जो कॉंग्रेस को सहायता कर रहे थी वो अपना बोट दे रहे थी उनसे वो बापस ले लिया इसलिए कॉंग्रेस की सरकार गिर गए और BJP की सरकार बन लिए ठीक कि विदानमंत्री की निवक्ति करने के बाद राष्टपती विदानमंत्री की सलाइक और दूसरे मंत्रियों को निवक्तरते हैं मंत्री अमूमन उसी पार्टी या गडवन्दन के होते हैं जिसे लोकसभा में बहुमत हांसिल हो विदानमंत्री मंत्रियों के चैन के लिए संसत के सदस हों कभी-कभी ऐसे व्यक्ति को भी मंत्री बनाया जा सकते हैं जो संसत का सदस नहीं है लेकिन उस व्यक्ति को मंत्री बनने के 6 मईने के वीदर संसत के दोनों सदनों में से किसी एक सदस का सदस होना चुना जाना जरूरी है यहां इस तरह से आप ले सकते हैं कि एस जय संखर जो हमारे विदेश मंत्री हैं इस किसी भी सदस की किसी भी सदन की सदस नहीं है ना ही लोकसभा ना ही राजसभा की थे उन्हें विदेश मंत्री बनाये गए उन्हें छे महीने बाद अगर राजसभा का सदस ना चुना जाता तो वो अपने पद से हट सकती थे सीधा सा मतलब है छे महीने के लिए किसी भी को प्यधार मंत्री या मंत्री बनाया जा सकता है लेकिन छे महीने के बाद उसे सदन का सदस होना अनिवार होता है बलना उसे बद से हटना होगा क्याबिनेट मंत्री अमूमन सत्ताधारी पार्टी मंत्री परसद उस नेकाय की सरकारी नामें जिसमें सारी मंत्री होते हैं इसमें अमूवन बेविने स्तरों के 60-80 मंत्री होते हैं अपने साब से सरकार चैन करती जाती है कैबिनेट मंत्री की आद बात करें तो अमूवन सत्ताधारी पार्टी या गटवंधन की पार्टियों के बरिष्ट नेता होते हैं कैबिनेट मंत्री, एक प्रमुख मंत्रलाले के प्रिभारी होते हैं, कैबिनेट मंत्री मंत्री परसत के नाप पर फैसले करने के लिए बैठेके करते हैं, इस तरह के कैबिनेट मंत्री का सेश्च समूब होता है, इ प्रभारी होते हैं विशेश रूप से आमंतित किया जाने पर यह केबिनिट का बैठकों में भाग लिए तो राज मंत्री अपने विभाब की केबिनिट मंत्रियों से जुड़े होते हैं उनकी साहेता करते हैं चूंकि सारे मंत्रियों के लिए नेमित रूप से मिलकर हर बात पर चज़्चा करना बेभारे नहीं है लेहाजा फैसले के कैबिनेट बेटकों में ही किये जाते हैं इसी वज़े से अधिकास देशों में संसदीय लोगतंत को सरकार का कैबिनेट रूम में काम करते हैं मंत्रियों की राय और विचार अलगलत हो सकते हैं लेकिन सबकों कैबिनेट के फैसले की जिम्मेदारे लेनी दोती हैं बले ही कोई फैसला किसी दूसरे मंत्रा लाय या विभाग का हो लेकिन कोई भी मंत्री सरकार के फैसले की खुलेयाम आलूचना नहीं कर सकता है हर मंत्रालाय में सच्चे होते हैं जो नौकर साह होते हैं या उसमें कई वरिष्ट नो करता है सामिल होते हैं, जो विविन मंतर आलनर को भी समब्वा इस्थापित करने की कौसिस करते हैं पिधान मंत्री के अधिकार की बात करना हैं तो समीधार में पिधान मंत्री या मंत्रियों के अधिकारों या फर एक दूसरे से उनके संबंद के बारे में बहुत कुछ नहीं कर दे सकुए कहा गया है लेकिन सरकार के पिरमुक के नादि पिधार मंत्री के प्यापब अधिकार होती है। वो अग्याविनेट के बैटकों की अधिर्पस्ता करता है। वो अभी में बिभागों के कारे कर्सम अनवे करता है। कि विभागों के विवाद के मामले में उसका नेड़ाय अंति माना जाता है कि देखिए क्या होता है कि कहा जाता है जो राष्ट का असली प्रमुख होता है एक हने के लिए आपका ड़ेकश होता है प्यार मंतरी सब्सकराइब शकुपक उसी के नेथित में हैं करते हैं कि से किसी मंतरी को बार खास करने का भी अधिकार होता जब प Pardon मंत्री अपना पद छोड़ता है तो पूरा मंत्री मंदल इस्तिभा देतान आता है। इस तरह गे भालत में केमिनीट सबसे अधीक प्रभावसाली संसता है, तो केमिनीट की बीदर सबसे क्रभावसाली व्यक्ति प्रभावसाली होता है। दुनिया के सभी संसदिये लोगतंतों में प्यधानमंत्री ग्यादिकार हाल के दस्कों में इतने बढ़ गए कि संसदिये लोगतंत को कभी-कभी सरकार का प्यधानमंत्री रोब कहा जाने लगा। राजनीती में राजनितिक दलों पार्टियों के भी मुझा बढ़ने के साथ ही प्रदान मंतरी पार्टी के जरिए केबिनेट और संसत को नेतित करने लगा है मेडिया राजनीती ओचनाव को पार्टियों के वरिष्ट नेताओं के भी पिती इस फर्दा की रूम में पेश करके इस रुज्यान में अपना युगदान करती है भारत में भी हमने प्रदान मंत्री के पास इस सारे अधिकार सीमित करने की पिर्वित्ती देखिए भारत के पहले पिदान मंत्री पंडिजवाहलाग नेरू ने धेर सारे अधिकारों का इस्तिमाल किया क्योंकि उनका जंता पर बहुत अधिक प्रभाव था इंद्रा गांधी भी कैबिनिट के अपने सहिवगीयों की तुल्णा में बहुत चाना प्रभाव साली थी जाहरे कि किसी पिदान मंत्री का अधिकार उस पत पर बैठे बैठ्टी के बेख्तित पर निर्भर करता है। लेकिन हाल के बसों में भारत में गटवंदन की राजनिती के और भारत से पिदान मंत्री की अधिकार को कुछ हज़त तक सिमित हुया। गटवंदन सरकार का पिदान मंत्री अपने मर्जी से पैसले नहीं कर सकता है। इसके अलावा उसे गटवंदन की सांजितारों और दूसरी पार्टी के विचारों और इस्तितियों को भी देखना होता है। आखिर उन्हें उन्हीं के समर्थन के यादा था तरकार टिकी हुए अब आप एक उधारन दे सकते हैं एंडिये एंडिये उन्नीस सो असी से जब से बनी है बीजेपी जब से बनी है तब ही कि राम मंदर और जो आपका जमू कस्मीर का मामला है इसे हटाने का भासर देते जाए लेकिन उन्नीस सब्सक्राइब के बाद देखिए अभी दोजार उन्नीस में जाका ये सबी मामली हटे हैं तो 2019 का मतलब समझा है क्योंकि इसके पाद गठवंधान की सरकार नहीं रही है गटवंधार की सरकार नहीं मिलते है अगर से गठवंधार साथी जो एंडियए में सामिल हैं OOP पड़्ध ये सख्यृरण की सरकार बची रह सकती है अब इसलिए नहीं कोई भी फैसला ले सकते हैं है जो भी सहय होगए है, उससे सरकार गते हैं टीमन एकवो जहां पिदानमन्तिर सरकार का पिदमोख होता है वहीं रहश्ट पति रहश्चद ध्यक्ष होता है हमारी राजनितिक विवस्था में रहश्ट ध्यक कीवल नाम के अधिकारों का प्रेयोग करता है ताकि वे राज के उद्धेसों को हांसे लेकरने के लिए मिल जूलकर काम करते हैं अब आप इस तरह से लेखिए रामनात कोविन और मीरा भाई मीरा कुमार देखें UPA की तरब से मीरा भाई को मीरबार बना गया था और NDA की तरफ से आखे राष्ट्पती रामनात को बिंद को अब एक तरह से आप कहने जी कि NDA के पिदानमंतरी हैं कह सकते हैं आप लोग तो किसकी चलता रहेगा पिदानमंतरी का, NDA का चलता रहेगा या नहीं क्योंकि वही इनने तो से चुना है राष्ट्पती विसलिए कहते हैं कि नामात का राष्टद्यक्स होता है राष्ट्पती और मेन होता है पूरग तागत होती है पिदानमंतरी के पास राश्ट्पती का चैन जनता द्वाना पित्यक्ष रूप से नहीं किया जाते हैं संसा सदस और राचिप की बिधान सभाओं के सदस उसे चुनते हैं राश्ट्पती पत के पित्यासी को चुनाओ जीतने के लिए बवुमत हासिल करना होता है इससे यह तैर हो जाता है कि राश्ट्पती पूरे राश्ट का पितिनी दित करता है लेकिन राश्ट्पती उस तरह से पित्यक्ष जनादेश का दावा नहीं कर सकता है जिस तरह से आपके पितानमंत्री कर सकते हैं इससे यह तय हो जाता है कि राष्टपती कहने मात के लिए कारपालक की भूमिका निवात है। राष्टपती के अधिकारों के मामले में भी यही बात लागूग होती है। अगर आप समिधान को सरसरी तोर पर पड़ें तो आप सोचेंगे कि क्या ऐसा कुछ नहीं है जो राष्टपती ना कर सकते हैं। सारे कानुन और सरकार के प्रमुक नितिगत पैसले उसी के नाम से जारी होती है। सभी प्रमुक निवक्तियां राष्टपती के नाम पर होती है। वह भारत के मुख्ण न्यालाय और राज्चे के न्यालायों के न्या दिसों राजपालों चुना आयक्तों और दूसरे देसों के राज़तों आधी को निक्ट करता है सभी अंतराष्टि ये संधिया वो समझते उसी के नाम से भारत के रखचा बनों का सुप्रीम कमांडर राष्टपती ही होता है ये आपके राष्टपती पेड़ों मुकलती इनके बाद आपके राष्टपती रामनाद कोई ये 2000 का सीन, 2014 का सीन है 26 मईए 2016 को राष्टपती बवन में श्री नर्ण मौधी को गदान मंत्री पत की सफद देला रहे हैं राष्टपती लेकिन हमें यह याद रखना चाहिए कि राष्टपती इन अधिकारों का इस्तेमाल मंत्री परशत की सलाय पर ही करता है याद रखिए सब्द को जो भी राष्टपती अधिकार अपने इस्तेमाल करते हैं वो मंत्री परशत की सलाय पर ही करता है राष्टपती मंत्री परशत को अपनी सलाय पर पुनरविचार करने के लिए कह सकता है लेकिन अगर वही सलाय दोबारा मिलती है तो वह है उसे मानने के लिए बात दोगा सीधा सा कहने का मतलब है कि मंतरी परशत जो भी फैसला करेगी जो ही सलाय देगी राश्पती को उसे मानना बारत होगा, यानि कि मानना ज़रूरी है, राष्टपती के पास दूरा उप्सन नहीं हो सकता है, वो उसे नकार नहीं सकता है, इसी पेकार संस्तत द्वारा, पारित कोई विद्यक, राष्टपती की मन्जूरी के बाद ही कानून बनता है, यानि कि आप जब राज काई यानि की अध söyl जाता है। अगर ढूड़ चाहे तो उसे कुछ समय के लिए रोक सकता है। वड़ेक के लिए उससे संशत में बापस बेश सकता है। लेकिन अगर संसद दुबारा विदेयक पारिद करती है तो उसे उस पर रखता अच्छा करने ही पढ़ेंगे किसे राश्पती को तो आप सोच रहे होंगे कि राश्पती करता क्या है क्या हुआ अपने विवेक से भी कुछ खरता क्या है उसे लोगसभा में बहुमत बाली पार्टी या गडवन्दन के निता को पिधानमंत्री निफ्ट करना ही होता है जब किसी पार्टी या गडवन्दन के लोगसभा में बहुमत हासिल नहीं होता है तो राश्टपती अपने विवेग से काम लेता है, वो ऐसे नेताप निप्त करता है जो उसकी राय में लोगसभा में बहुमत जुटा सकता है ऐसे मामले में राष्टपती नवनिप्त पिधानमत्री से एक तैस मैट की वीतर लोगसभा में बहुमा सामित करने के लिए भी कहता है बात करते हैं राष्टपती पिनाली दुनिया में हर जगे राष्टपती भारत की तरह ओपचारिक सालसा नद्याच नहीं हुए दुनिया के अनेक देसों में राष्टपती राष्टपती भी होता है उस सरकार का मुख्या भी अमेरिकी राष्टपती इस तरह के राष्टपती का ज्यानमाना खुदारनी उसका चुनाव लोग पिद्यक्ष बोट से करते हैं कहां के राष्टपती का अमेरिक्या वो अपने मंत्रियों का चुनाव नियुकती करता है कानून बनाने का काम अभी भी बिधाईका अमेरिका में उसे कांग्रेस कहा जाता है बिधायका को क्या कहते हैं अमेरिका में कॉंगरिस करती है पर राष्टपती किसी भी कानूँ को बीटू के दिकार से रोग सकता है सबसे बड़ी बात यह है कि राष्टपती बनने के लिए उसे कॉंगरिस के बहुमत की समर्थरकी जरूरत नहीं होती है ना ही वह उसके पिती फुर्टता है, उसका 4 साल का कारकाल तहर होता है, अपनी पार्टी का कॉंग्रिस में बहुमत ना होने पर भी वह आराम से अपना कारकाल पूरा करता है, अमेरिकी मौडल को लातनी अमेरिका के अनिक देसों और फ्रोभिय संकिप का हिस्सा रहे कई देस कुमानने वाले भारत इस देसों में संसधी सर्वोच होती है, इसलिए हमारी पैडाली को सासन की संसधीर पैडाली कहा जाता है, अब याद रखिए अगर आपके जो राष्पती हैं, इन्हें जंदा चुनती पित्यक्ष रूप से, तो बड़ा पिदानमंत्री और आपके राष्टपती में बड़ी लडाई होती रहती है, बिरोद होता रहता है हर बात को लेगा, तो इसी को ध्यान में रखते हुए, राष्टपती को पित्यक्ष नहीं चुने जाता है, कि अगर दोनों के उन्हें की जंदा से चुने जाते हैं, फिर दोनों में गतिरूद, तो को पढ़ती है वे तीनों एक सवाल का जवाब जानना चाहिए क्या आप उन्हें उनके सवानों के जवाब दे सकते हैं इले अम्मा अगर राश्टपती और प्यदवान मंत्री किसी नीती पर आस हैमेत है तो क्या हुआ क्या प्यदान मंत्री की विच्छार हमेशा प्रवाली ह अन्ना कुटी मुझे यह बेतुका लगता है कि सजक्त बलों का सुप्रेम कमांडर राश्टपती है वह तो एक बहारी बंदूग भी नहीं उठा सकता है उसे कमांडर बनाने में क्या तुक्टी यानि कि रहता है कि जैसे आपके घर में कोई एक तो होगा जो पैसला लेता ह एन वो अकेला आदमी है वो कुछ नहीं अकेले कर सकता है लेकिन फैसले के लिए तो एक चुना जाता है चार भाई है बाप जब तक जिंदा रहता है बात ही सुप्रेम कमांडर होता है कि नहीं जैसे ही बाप जाता है दूसरा बन जाता है यानि कि भागीदारी सबकी रहती यूसमें ले KP कोई मौल मेरा सवाल है कि अगर असली जिदार मंतरी के पास हैं तो राश्ट्वती की जरूरत यह है कि कोई भी प्षले अब आप सोचिए राश्ठवति ना होता तो जिसके सरकार आती वो मनमानी करता पूरी तरह से और एक लोगतंत पर आपके पिर्सने चलने खड़ा हो अभी कम से कम बिपक्ष है उसे भी भरोज है राष्टकती का कि हाँ वो फैसल अच्छे करेंगे कई बाल लोग देखते हैं आप लोग की राष्टकती से सौ कि नर्द्रकारी आप देख कि उसी कहानी पर लोगते हैं जिससे हमने शुरुआत की दिए हम कहानी को याद करेंगी कि यह कहानी कितनी अलग हो सकती थी याद कीजिए कि इस कहानी का ओस समय संतोष जनक अंत हो गया जब सरवच नियालएग्या पैसला सुनाया किसे हर किसी इनने सुईकार कर दिया, k herbtna की जी, क्रिमलिकित परिष्थिते औहों में, क्या होता है देश में सरवच न्याले जैसा कुछ नहीं होता हूँ सरवच न्याले तो होता है, पर उसके पास सरकार की कारबाईओं को आःडिकार नहीं होता है उसे अधिकार होता अगर मगर सरवुच नयाले से कोई निस्पक्ष नयाय की उमीद नहीं होती है। बले ही वह निस्पक्ष फैसला सुना देता है। लेकिन सरकार के आदेश्ट के खिलाब अपील करने वाले उसके फैसले को नहीं मानते है। इसी वज़य से लोकतंत के लिए सुतंत और फिरभावसाली नयायपालका की को जरूरत जरूरी माना गया है। देश के विवन इस तरहों पर मौझूद आदालतों को सामविक रूप से नयायपालका कहा जाता है। सरवच नयायपालका में पूरे देश के लिए सरवच नयाये, राज्जू में उच नयायपालका जिला नयाये होते हैं। भारत में नयायपालका जिक्करत हैं। इसका मतलब यह है कि तरवोच ने आलाई देस में नयाय एकिसाथ उनको नियन्दित करता है, देश की सभी अधालतों को उसका पहतला मान ना हुटा है। वै इनमें से किसी भी विवात का संभाई कर सकता है, देश के नांग्रेकों के भी नांग्रेकों और सरकार के भी दोया उससे अधिक राजी सरकारों के भी केंद और राज सरकार के भी अब आप लोग समझ सकते हैं कि अगर राम मंदिर मुद्दारा है अगर इस पर अभी तक बबाग होता कई जग एक खरावा होता क्योंकि सरवोच नियालय में भरोसात हो जोhen हो निस्वक्षिजयांच करेगा तब ही फैसला देग सेलिए तो आपने देखा जैसेटी पीसी सर्वेच' नियालय का पैसला आया डारेक्ट जाकर उसके बिरूत में किसी ने विदर्सम नहीं किया बस बोलते रहेगी देखना चाहिए देख सुप्रींगोड में अरजी लगाते हैं लेकिन वो बड़े जांच पड़ताल करके ही पैसला देते हैं ठेक है या फोद्दारी और दीवानी मामलों में अपील के ल केंद्र में नहीं नियाधीश सरकार के नियदेश या सक्ताधारी पार्टी के मताविक काम नहीं करते हैं इसी वजए सभी आधूनिक लोगत्रों में अदालतें बिधाइका और कालिपा के घरबाईका के देन नहीं नहीं होती है भारत ने इस लक्ष को हांसिल कर लिया इस बेवस्ता में और उछ नियादिस किया जाता है एक बार कैसी व्हेक्षिको स्रोस नियादिस नियुक्त करने के बाद उसे अपने पद से हटाना लगव असंभव है उसे हटाना भारत के राष्टपती को हटाने जित्रह ही मुस्कल है किसी भी नियादीश को संसत के तुनों सदनों के अलग-अलग दो तियाई वहमत से आविस्वात प्रिस्थाओ पारित करकी हटाया जा सकता है बारतीय लोगतंत में ऐसा कभी नहीं हुआ अभी तर ठीए है याद रखी है कि हमारे जो मुखनयादीश है उन्हें हटाया जा सकता है जा सकाओ कभी हटाओ ऐसा नहीं हुआ दो तियाई का मतलब समझ रहे हैं एक बहुत बड़ा वहमत होता है ठीक है जैसे 200 सदस है तो उनमें से दो तियाई सदस्वां को जरूरत पड़ेगी भारत की नियाईपालिका दुनिया के सबसे अधिक पिरवासाली नियाईपालिका स्तरवच नेएलाय और चनेआले को देश के समिधार की वियाथ्या का अधिका अगर उन्हें लगता ही कि विधायक कहुई कानून या कारवाई समिधार के खिलाब है तो वे कैंद और राज इस तवर पर ऐसे कानून या कारवाई को आमान घोसित कर सकते हैं इस तरह जब उ समीधानिक प्यद्विता तैय करते हैं जैसे नियाय समीच्छा के रूम में जाना जाता है भारत के सरवच नियाले ने यह भी प्रैसला दिया कि संसद और समीधान की मुढ़कों सित्धान्दों को बदल नहीं सकते हैं एक बात आप हमेशा है याद होती है जैसा कि आपने दे कर दिया गया था है तो इस पर सरवच नियाले का नेड़ाया आया है उसी के बाल आपकी मर्गी पर छोड़ा गया है कि आप चाहें तो कहीं भी आधारकार दे सकते हैं नहीं दे सकते हैं तो आप सोची अगर सरकार की मनमानी चल रही होती सुप्रेम कोट में तो सरकार कहती ह कि हमारा प्यसला मान करो, यानि कि हर किसी को अधरकार दिखाना जरूरी हुगा, उसी के पक्ष में नेड़ाया था, इसका मतलब हुगा कि हमारी जो भी नियाइबालका है बोनेस पक्ष है, बारतिये नियाइबालका की अधिकार और सुतंता उसे मौलेक अधिकार के रख्चक इंसाफ पाने के लिए। अधालत में जाने का अधिकार है। र माना उतिकारों कि सणरक्चन के लिए वेवेन ने फैसले उसे रोकने के लिए हस्त छेव करती हैं पेसरकारी अधिकाईयों को भेश्ट आचन उसे रोकती हैं इसी वज़े से लोगों के भी निया पाल का तूटा की कि बेज स्वाहत हासले है कि देखिए भारत के मुखने आदिस को जश्टेट चेयर को 25 उलाई 2017 को नहीं बिर्नी में संसत की के अंदरी ये कि सभाकार में स्रीराम नाथ को मन भारत की राष्टवति को सबद दिलाये क्यूंकि राष्टवती को सबद कॉछन दिलाता है राष्टवति मुखने आदिस को सबदाब कर राष्टवति दिखते हैं या पिए कुछ मत्मूर सब्दें ने देखना ले गटबंदन सरकार विदायका में किसी एक पार्टी को बहुत हांसिल ना होने की सूरत में दो या उससे अधिक राजनेतिक पार्टीओं के गटबंदन से बनी सरकार कारिपाली काम व्यक्तियों का ऐसा निर्ड निकाय जिसके पास देश के सरवोच समिधान और कानून के अधार पर पिरमुक नीती बनाने फैसले करने उन्हें लागू करने का अधिकार होता है कारपाल का सरकार संस्थाओं का ऐसा संभू जनके पास देश में विवस्तित बनाने विदयाकों को पास बत्थाओं को नियूंतित परणी की नगरानी करते हैं नियायपालिका एक साथ नियायपालिका की नाम से उखार होता है कानून बनाने की लगता है। कानून बनाने के अलबाब विधायका को कर बढ़ाने, बजट बनाने, दूसरे वेति विधियकों को पात बनाने का विशेश अधिकार होता है, कार्याल है ग्यापन, सक्षम अधिकारी द्वारा जारी पत, जिसमें सरकार के फैसले या नीती के बारे में बता जाता है, राजन दाये के लिए सरकारी नोप्रियों तथा सेचिक संस्थाओं में पद फिवन सीटे आरक्षित करने की नीती होती है आरक्षित राज निश्चेचित में फैली राजनेति के काई जिनके पास संगटेत सरकार हो गहरेदू तथा विदेश नीतियों को बनाने का अधिकार हो सरकार बदल सकती पर राज बना रहता है बोलचाल की वाधा में देश राष्ट राष्ट हो राजिकियों समारारती की रोङ में प्रियूप किया जाते हैं राजस्थ का एक अन्य प्रियूई किसी देश के अंदर पिसासने के गाईयों या प्रांतों के लिए भी होता है इस आरत में राजिस्तान जारकन लितिक पुरा आदिवी राज कहे सकते हैं एक तरह से आपके भारत को भी राज जी कहते हैं या राष्ट ठीक है याद रखिए कभी कभी आपका राज जो सब्दे सब्सक्राइब के लिए के लिए यूज कर लेते हैं और कभी-कभी भारत के लिए भी राज सब्दका यूज करते हैं यह आपके क्वेश्चन्स दिये गए हैं इसी अध्याय से समंदित तो इसकी इंसाट लेकर पढ़ते रहें या पीडियों रोकर और दोसरी बाद आपकी कि टेली गराम करें डाल्लोड कर लिए ओर एक बात की टेली गराम आप लोग्त जोएन कर लिए क्याँ की वहां जो भी पीडियों एप होती हैं आपकी डाल दियाती हैं आपकी पढ़ाई से सब्भम्दित अन्य पीडिय। अगर आती हैं तोने भी विश्टे रहता हूं उसका वहां से डाउंलोड और क्या करिए करिए उस तरह के जो भी लक्षर उबा करें उन्हें दोसरों तक पहुचा दिया करिए क्योंकि अगर हमारी वज़े से हमारे देश का नागरिक जागरू कोना है तो बहुत बड़ी कुस चप्टर था संस्थाओं का कामकारें पाचवे चप्टर में बात करेंकि लोगतांत्रिक अधिकारों के बाएं मैं लोगतांत्रिक आधिकारों देखी अब लोग नमस्का दुर्टों तो चली हम लोग बात कर रहे थे NCEIT कप्छा नौबी की लोगतांत्रिक राजनीती एक के नाम से जवाकी उख से उसी को देख रहे हैं हम लोग तो इसमें अभी तक हम लोग चार चेक्टर आपके कतल कर चुके हैं यह आपका पांच बच एक्टर है इसमें बात करेंगे लोगतांत्रिक अधिकार के वारे में जो आपने पुराने इससे पहले हम लोग चार चेक्टर आपके कर चुके उन्हें भी जाकर देखिए जिए कि यह वुक्स बहुत ही जरूरी है और बहुत ही मत्पूर है मुझे लगता है NCERT जो वुक्स हैं वो एक पर्टिकूलर मतलब कर्चा नौभी या फिर कोई तैयारी कराय सेविस सर्विस की उन्हें के लिए जरूरी नहीं है यह जो भी भारत में रहता है इंडियन है उसके लिए भी यह पढ़ना जरूरी है चुंकि इसमें बहुत कु देखते हैं भूमी का पिछली दू अध्यायों में हमने लोगतांत्रिक सरकार के दूपने आदी तत्यों की चर्चा की है अध्याय तीर में हमने देखा है कि किस तरह लोगतांत्रिक सरकार का निधारित अधी में लोगों द्वारा सुतंत और निस्पक चिटन से चुना जा जरूरी है अध्याय चार में हमने देख जाना कि लोगतंत में कुछ ऐसी संस्थाओं के उपर निर्वय होना चाहिए जो निर्धारित काइदे कानूं के मताविक काम करती है यह तक्त्त जरूरी है पर लोगतंत के लिए इन्हें दो का होना परयात नहीं चुनाव और संस्था के साथ साथ तीसरा दत्त है अधिकारों का उप्योग इसकी मौजूद की मैं भी सरकार के लोगतंत्रिक चरित के लिए जरूरी है बहुत सरी ढम से चुने हुए और इस्तापिस संस्थाओं के माध्यम से काम करने वाले सास्कों को भी यह जरूर जानना चाहिए कि उन्हें क इस पुस्तक के आखरी अध्याय में हम इसी पर चर्चा करेंगे कि अधिकारों के बिना जीवन कैसा होगा इसकी कलपना करें करने के लिए हम बास्तविक जीवन की कुछ घर्णाओं की बात से बात सुन करते हैं इसमें हम इस पर चर्चा पर पहुंचेंगे कि अधिकारों का क्या मतलब और हमें इनकी जरूरत क्यों है पिछले अध्यायों की तरह पहले सामान बात हों और भारत के केंद्रित बारत पर केंद्रित चर्चा होगी हम एक एक करके भारती समिनार में दर्ज मौलिक अधिकार अब्राइना से यहां चर्चा करेंगे। तो हम इस बात पर गौर करेंगी इन अधिकारों की पक्रिऊ करते हैं। इनको लागु कौन करेंगा आखिर में हम देखेंगी कि लो pequतंत का विस्तार करना में इन अधिकारों कि कैसी भूमिका हो सकती हाले के बरसों में हमारे मुल्क में इन्हों ने क्या भूमिका निवाई है यहां हम आपको बता दें कि अगर मेरा मानना है जिस तरह से वहां कोई भी साधी होती है वहां पंडिकी मंत देते हैं मैं तो कहता हूं कि जब हमारा जनम हो उसके पांस से शताल्वार याव यह भन समझदार हों, बच्चे जो भी बच्चाники उसके माबाप को कि उन्हें मूल कर्दब के दूसरे मूल लगतलन कि पूरी पढ़ाई solve वो जनेगा। पहला हमारा मूल कारतब। दूसरा द्युत और अधिकार... अधिकारों के बिना जीवन कैसे। इन किताबों में हमने अधिकारों की चल्चा बारवार की है। अगर आप याद करने की कौसिस करें तो हमने इससे पहले कि सभी चार अध्यान में अधिकारों की बात की है क्या आप नीचे दीवे खाली स्थानों को पुराने अध्या के अधिकारों रोमानी चल्चा की आदार पर भश सकते हैं अध्या एक लोकतंत की परिखासा में हमारे समिधान निर्माताओं का मनना था कि मौनिक अधिकार हमारे समिधान की आत्मा जैसे की बारत के प्तेक वैस्ट बित्ती को मद्दान और बोलने का अधिकार प्रात है अगर कोई कानून समिनान के खिलाब है तो हरा हर नागरिक कोर्स के खिलाब सुप्रेम कोट जाने का अधिकार है आए तिन उधारनों से बात सुरूं करके अधिकारों के विना जीवन कैसा होता है गुवानता नावो नामों बेकादियल जीव नाम है इसके पहले समलोग प्रिये सरी टॉनिवले है सबसे पहले तो यह है कि आप कैसे हैं मैंने दो साल पहले आपको पत्त लिका था आपने उसका जवाब क्यों नहीं दिया बहुत दिनों तक आपके जवाब का इंतरहार करता आपका जवाब आया ही नहीं क्या महरवानी करके मेरे सवाल लगा जवाब देंगी मेरे पिता जेल में क्यों बन है बेदूर दराज के गवांता नावों बे मैं क्यों रखी गए है मुझे अपने पिता की कमी बहुत खल्ब दिया है मैंने अपने पिता कुछ तीन वसों से 召सेचाता है मैं जानता हूं कि मेरे पिता जी नए कुछ भी गलग नहीं किया क्योंकि बहुत बहुत अच्छे आदमी हैं लोग मेरो पिता जी के बारे में वहाद से बात कर convention ne पर मैंने मेरे भाई वह बहनों ने पिछले तीन वर्सों से पिता जी के सब किविना ही ईद मनाई है। इसके वारे में आप क्या सूचते हैं। मुझे उम्मीद है कि इस बात आप मेरे बत का जबाद देंगे। अनस जमिल अन बनना उम्हों नुसान। इन कोई बच्चा पत्त लेगता है। अमेरिका में फौज ने दुनिया वर के विभिन एस्थानों से 600 लोगों को कुछ चुपचाप पपर लिये। इन लोगों को गवानता नामों बेव इस्तित एक जेल में डाल दिये। कि वागों के निकटिस त के इस टापू पर अमेरिकी नौसयान का कर्थ चली है। अमेरिकी सरकार कहते ही के इलोग अमेरिका की दुसमन हैं और निवारत में वहें 11 श्टंबर 2001 के हमलों से इनका संभण है। पता है ग्यारे सेप्टमब्र 2001 के पहले तर, अमेरिका कहता था कि आतंग की जो आतंग बाद होते हैं, इस तरह के आतंग बाद होता ही नहीं है, आतंग बाद को वो एक्सेप्टी नहीं करता था अमेरिका, जब खुद पर वीती उसके बाद हल चल वही थोड़ी, समझे गया है, 2001 के अभी आपने लेखा होगा, कि जब किसी ही और की समस्या होती है, दो हमें मजाख लगती है, लेकिन उसी समस्या हम जब जूचते हैं, तब हमें पता चलता है, यह अचा, यह भी समस्या है, आँज चलते हैं, अनस के पिता, जमिल अलबना, उन 600 लोगों में से एक, जने केव जब करता ली, और जेल में डालने की सूचना भी नहीं दी गए, अन्य कैदियों की तरह जमिल के परिवाद, बालों को भी अखवारिक मात्यम से ख़बर मिली कि उसे भी जेल में रखा गया, इन कैदियों के परिवाद, बालों मेडिया की लोगों, और यहा तक कि कि सैब त राष्ट के कितिनी दियों को भी उनसे मिलने की जाज़त नहीं दी जाती, अमेरिकी सैना ने उन्हें गरभतार किया, उनसे पूंचता की, और उसी ने फैसला किया कि विज्जेल में डालना है कि नहीं, ना तो किसी विज्जेल के सामने मुकदमा चला, ना ही किभी अपने अदेश की दालतों का दर्वाजा खटखटा सकी, एक अंतराख्ती मानावदिकार संगठन, हमेनेश्टी इंटरनेशनल ने गवांता नामों बे कि कैदियों की स्तिथी के बारे में सोचना एक घटी की, और बताया कि उनके साथ ज्यांदा ती की जा रही है, उनके साथ अमे के इन इस्तितियों के खिलाब विरोद करना चाहा, पर उनको जबरजर्श्ती खिलाया गया, या नाक के रास्ते उनके पेट में बोजन पहुंचाया गया, जिन कैदियों को अधिकारिक रूप से निर्दोस करा दिया गया था, उनको भी नहीं छोड़ा गया, सयुक्त कर देना चाहिए, अमेरिकी सरकार ने इन अपीलों को मानने से इंकार कर दिया, साउदी अरब में नागरिक अधिकार, ग्वान्ता नामों बे का उधारन एक अबवाद जसा है, क्योंकि इसमें एक देश की सरकार दूसरे देशों के नागरिकों के अधिकारों का उलगन कर साउदी अरब का उधारन देखें, वाँ की सरकार अपने नागरिकों को कितनी आजादी देती है, इस पर गौर करें, जरा इन तत्थों पर विचार करें, देश में एक बंस का साथन चलता है, और राजा या साहें को चुनने या बदलने में लोगों की कोई भूमिका नहीं होती है, जिस तरह से हमारे या आपका बोट देते हैं और पिधान मंतरी बदलते रहते हैं, इस तरह उस देश में बिलकुल भी नहीं है, राजा जो है वहाँ को राश्ट पर वोके, उसे जनता आपको ना तो चुनने का लिकार है, ना ही अटाने का, साहे की विधाई का और काली-पाली का कि लोगों कच्चुनाओ करते हैं, जजों की निक्ति भी साहे करते हैं, और बें उनकी हैसलों को फलट भी सकते हैं, यानि कि साओधी एरब का राजा ही पिर मुठ है वो चुछ चाहे उपर सकता है उसी का वैसला मानने जिस तरह से हमारे यहाद सुप्रीम कोट सबसे बड़ा है उसी तरह उनके यहाँ सुप्रीम कोट की तरह राजा है लोग कोई भी कोई राजनेतिक दल या संगधन नहीं बना सकते मिडिया साहिंगी मर्जी के खवब कोई भी खबर नहीं दे सकती कोई धार्मिक आजादी नहीं है सिर्फ मुसल्मान ही यहां के नागरिफ होग सकते हैं यहां रहने वाले दूसरे धर्मों के लोग घर के अंदर ही अपने धर्म के अंसाल पूजा पार्ट कर सकते हैं उनके सारवजनिक धहार्मिक अनुष्ठानों पर रोख है औरतों को बैधाने को रोख से मर्दों से कमतर कदर्जा मिला हुए और उन पर कई तरह की सारवजनिक पाबंदिया लगी मर्दों को जल्दी इस्थानिये निकाए के चुनाओ के लिए मतादिकार मिलने वाला है जब कोई बेद्वाफ नहीं किया जाता हमारे हैं यह बात हैं सिर्फ साउदी एरोप पर यह लागू नहीं होती हैं दुनिया में एक ऐसे अनेक देश हैं जहां ऐसे इस्तितियां मौजूद हैं कुसो हो मैं जाती है नहीं संगा आप यह सोच सकते हैं कि यह चीज़ें सिर्फ र जो अब तूटकर अलग हो गया है इस पिदेश में अलवानियाई लोगों की संख्या बहुत जांदा थी और पूरे देश के लियाज के सरव लोग बहुत संख्यत थे उग्र सरव राष्टबाद की भक्त दिलो से विप नहा के चुनाओं ने जीत आंसल की उनकी सरकार ने क कुसोगों की अलवानियाई लोगों की पिती बहुत ही कटोर विवार किया उनकी एक चाहत थी कि देश पर सब लोगों का पूरा नियत्तन हो अनेक सर्व निताओं का मानना था कि अलवानियाई लोगों जैसे की अलवसंख्यत या तो देश छोड़ पर चले जान या फिर सर में अप्रेल उननी सुनन्याडवे में एक अलव अलवानी आई परिवार के साथ कुछ ऐसी घठना हुई उन्होंने विस्पोल की आवाज सुनी और उनको यह ऐसास नहीं हुआ कि सर्विया की फौश सहर में गोसाई तबी उनका दर्वाजा खोल कर पाच चे सेने दंदनाते हुए अंदर आए तो पूछा बच्चे कहाई 32 सा याद करती है कि इन्होंने इजेत की चाती में तीन गोलियां दग दे उसके सामने ही उसके पती की मौट होगी और सेनको ने उनकी अंगुली से साधी की अंगुटी और ताली उसे भाग जाने को का मैं अभी दर्वाजे से बाहर भी नहीं निकली थी कि उन्होंने घर में आग लगा दी वह बरसात में बेगर उगर सड़ पर सड़क पर खड़ी थी उसके पास ना मकान था ना पती और ना ही सरीर पपहने कपड़ों के अलावा कोई कोड़ ची समाचारों में आई एक कथा उन हजारों अलवान ही आई लोगों के साथ हुए बरताव में से एक की सच्चाई बताती और याद रखिये कि यह नरसंगार उस देश की अपनी ही सेना एक ऐसे नेता के नेदेश पर कर रही थी जो लोगतांत्रिक चुनाव में जीत कर सच्चा आखिरकार कई और देशों ने जब दखल दिया तब जाकर रहे है क्रम थमा मेलोज सेविक की सत्ता गई और बाद में अंतराष्टी इन्या लेंड में उन पर मानावता के खलाफ अपराज का मुकत्मा चला रहे है बात करते हैं हम लोगतंत में अधिकार यह कहानी उपर जो भी बता गई है इनको समझने का में उद्देश यहां से आएगा ठीक है आप समझ में आएगी वो इस कारण आपको कहानी सुनाई जा रहे हैं आखिर हमने पहले जिनको धारणों का जिक्कर किया है उन सब पर विचार की लिए हर धारण में जिसे कष्ट हुआ है उसके बारे में सोची है गवानता नामों बेखे कैदियों साउदी अरब की औरतों और कुसोगों के अलवानिया यह लोगों और भारत में 1984 और 2002 के दंगों का सि दिकार हुए लोगों की बारे में सोची है अगर आप इनकी जगह होते तो आपके मन में क्या विचार आते अगर आपके हाथ में मार्थपूंप खैचले करने का दिकार हो तो आप उपेफ्ट गहतनाओं को ना होने देने के लिए क्या करेंगी साइड आप एक ऐसा विवस्ता चाहेंगे जिसमें लोगों की सुरक्षा उनकी सम्मान का ख्याल रखा और समान अतसर आउसर जरूरूंगँ जैसे आप चाहते हैं कि बिना उचित कारण और सूचना कि किसी को भी गिरपतार ना किया जाए और अगर किसी को गिरपतार किया तो उसे अपना पप्च रखने, अपने आपको निर्दूर सावित करने का परियाफ्ट और सर्थ मिले। आप इस पार पर सहमत हो सकते हैं कि ऐसा बरोसा सभी ऐसा बरोसा सभी चीजों कर लागू नहीं हो सकता है। हमेरे किसी सिक जिन चीजों की मान करते हैं या जिन बातों की उम्मीद करते हैं उसमें हमें तारीकिक नजरिया अपनाना चाहिए। उन्तम बातों की गारंटी होना होगी, अमीर या गरीब, तागतवार या कम्जोर, बहु संख्याक या अल्प संख्या, हर किसी को इन ने उन्तम चीजों की गारंटी होगी, अधिकारों की सोच के पीछे यही भावना होती है, मतलobile आपसे कि कईं कोई गरीब है अल्प संख्यक है या बहु सकत संख्यत है तागतवर है या कम्hausयोर है किसी से कोई वेध भाभ ना किया या ही सब की एक्ष्ण करें草य अब अधिकार क्या है आकर कि जो हम वारबर बात कर रहे हैं अधिकार कि वैक्ती में लोगों अपने समाई और अपनी सरकार से दावाँ है हमें सभी हम सभी से तर्व भयक्य में कि और अपमानि जनद वेवार से बचकर जीना चाहते हैं इसके लिए हम दूसरों से ऐसे वेवार की अफेच्चा करते हैं जिससे हमें कोई नुकसान ना हो कोई कश्ट ना हो इसी पिकार हमारे वेवार से किसी को नुकसान नहीं होना चाहिए कोई कश्ट नहीं होना चाहिए इसलिए अधिकार तभी संभव हो है जब आपका आपका अपने बारे में क्या हुआ दावा दूसरे पर भी समारूप से लागूँ आप ऐसे अधिकार नहीं रख सकते हैं जो दूसरों को कश्ट दे या नुकसान पहुंचाएं आप इस तरह किरकिट खेलने का अधिकार का दावा नहीं कह सकते हैं कि पड़ो तरह नहीं कर सकते हैं सो तो हम जो तावी करते हैं बे तार्चिक भी होने चाहिए बेर पारे मूल अधिकारी का मतलब यह हो सकता है सीरी बाद कि बोलने का आपको अधिकार है अब इसका मतलब यह नहीं है कि दूसरे के सिरुपत चला जाकर चिलाने नहीं जाए जहां दूसरे के अधिकारों को आनी कौंश्थी है या दूसरे के अधिकारों का अधिक्यमन होता है वहाँ आपकी अधिकार खत्म हो जाते हैं हमेंशा यादवटी ही है अब आपको बोलने का संगतन धर्णा देने का सबका अधिकार है तो इसमें दूसरे के अधिकारों का आतीक्यमर ना ढूंँदब़ तब तक आपके अधिकार सही है जैसे दूसरे को नुकसान पहुशता है आपके अधिकार खतम हो जाते हैं, आप अपने अधिकार से आँगे बढ़ जाते हैं, ठीक? तो अपने अधिकार के साथ साथ दूसरे के अधिकार भी रखे, अब कहीं आप अब निकलेश में जाकर गाली देने लगिए, बोलिये कि हमारा रत्व अधि से आगे नेकल ले होते हैं कुछ दावे कर दें सरफ इतने बाल से हुए हमारा दिकार नहीं हो सा जाता है इसे उस पूरे समाज से भी स्विकिती मिलने चाहिए जिसमें हम रहते हैं हर समाज अपने पाचनर को विवस्तित करने के लिए कुछ कायदे कानून बनाता है एक कायदे कानून हमें बताते हैं कि क्या सही है क्या गलता है समाज चिस चीज को सही मानता है सबके अधिकार लायक मानता है वह हमारे भी अधिकार होते हैं इसलिए समय और स्थान के इसाफ से अधिकारों की अधिकारना भी बदलती रहती है 200 साल पहली अगर कोई कहता कि ओरतों को भी गोर्ट देने का अधिकार होना चलिए तो उसे अजीव माना जाता है आज साउधी एरब में उनको गोर्ट का अधिकार ना होना भी ही अजीव लगता है जब समाज में मान काईदों को लिखत पढ़त मिला दिया जाता है तो उनकी असली तागत मिल जाती है इसके विना भी प्राक्तिक या नेतिक अधिकार ही रह जाते हैं ग्वांता नामों वे किक्यादियों को अपने दमन का विरोध करने का उसे गलत बताने का तिरफ नेतिक अधिकार है पर वे इसके वरोसे किसी ऐसे वेक्ति या संस्ता के पास नहीं जा सकते हैं जो इन्हें लावू करादें जब कानून कुछ दाओं को मानता देता है तो उनको लावू किया जा सकते हैं फिर हम उन्हें लावू करने की मान कर सकते हैं अगर अन नागरे की असर का इन अधिकारों का अधार नहीं करते हैं इनका उलगन करते हैं तो हमेंसे अपने अधिकारों का हनन करते हैं ऐसी इस्तिती में कोई भी नागरेक अधालत का दर्वाजा खटखटा सकता है, अपने अधिकारों की रख्चा की मान कर सकता है, इसलिए हम अगर किसी दावे को अधिकार कहते हैं, तो उसमें इतीन बुनियारी चीज़े होनी चाहिए, अधिकार लोगों की तारिकिक दावे ह उन्हें समास से सुई के थी, और आधालतों द्वारा मानता मिलीग होती है, अब आगने सुना होगा, कि जब आपकी मौलिक अधिकारों का अनन होता है, तो आप कोट जा सकते हैं, कोट का दर्वाजा खटखटा सकते हैं, आर्टिकल 32 के ता है, और 226 के ता है, आप उच्छ सुतमने आलें, आर्टिकल 226, यानि कि ये रुच्छे 226 के ता है, हाईकुट जा सकते हैं, बात करते हैं, लोगतंत में अधिकारों की क्या जरूरत है, लोगतंत की स्थापना के लिए अधिकारों का होना जरूरी है, लोगतंत में हरो नागरे को वोट देने, और चुनाव लट कर पितिने दी चुने, जाने का अधिकार है, लोगतंत्रिक चुनाव को हो, इसके लिए लोगों को अपने विचारों को व्यक्त करने, कि राजनितिक पाईटी वनाने, और राजनितिक गतिविनियों की आजादी का होना चाहिए, लोगतंत में अधिकारों की एक खास रहे दो भूमी का भी है, अधिकार बहू संक्यत को यह कि रख्चा करते हैं, इस बात की विवस्था करते हैं, कि बहू संक्यत किसी लोगतंत्रिक विवस्था में मन मानी ना पर horrific इस्तितियों के विगडने पर एक तरह हुए की गारंटी जैसे, अगर कुछ नगरिक दूसर लैंने दूसरों के अधिकारों को हरपना चाहें तो इस्तिती प्रतवी सकते है यह इस्तिती आमधों तौर पर बृधित के लोग अश्वर में only पेभीर उस्तिती और को नाग्रेकों के रक्षा ना करें इसलिए कुछ अधिकारों को सरकार से भी उंचा दर्चा दिया जाने की जरूरत है ताकि सरकार भी उनका उल्लगन ना कर सके अधिकार्स लोकतांत्रिक सासन व्योस्ता मैं नाग्रेपों के अधिकार सम्विधार में लेकित रूम में दर्ज होते हैं आपने सुनाओ अधिकल 20 तो 21 इन्हें कभी निलंबत नहीं किया जाता है आपके जीने का लिखार इन्हें निलंबित नहीं किया जा सकता है पर अपातका लगी या कुछ भी हो आप समझें एक बात जैसे आपके गावों में दो कास्ट जाती हैं तो आपके आप हैं अल्पशा संख्या का मतलब ले दीजिए कि आपकी जो जाती उसकी संख्या कम है और जो दूसरी जाती है उसकी संख्या अधिक है तो ऐसा हो सकता है कि उसका सरपंचु सबसे चोटी स्थी लेडिवू सरपंच है उनका सरपंच उन दिया जाता है कि वो लोग जाना है न तो उन्हीं का सरकंच बनेगा अब हो सरकंच बनके आपके अधिकारों का आपको गाली के रोच करते हैं, आपको मारपीड करते हैं आपके साथ उठ्वीरन करते हैं, ठीक, तो आप क्या करोगे? अगर आपके पास ना कोट है, ना कहीं जाने का, कुछ भी माद्देम ना हो, ना कोई संस्ता ह तो आपके अधिकारों का रोकने के लिए अधिकारों के हननन के रोकने के लिए तो आपके अधिकारों के हननन के रोकने के लिए तो आपके अधिकारों के हननन के रोकने के लिए तो आपके अधिकारों का हननन हो रहा है तो इसके लिए क्या होता है कि हमें अपने अधिकार ज चल्फ द्वेहाइड हुए विस्क्वे अधिकार दूसरे लो चल्फो बहु है हमारे जीवन के लिए वुनेयादी पर जद्वी को सी रिखारों को व्यांकि द्रज़ाँ रिये इन्हें मौलिक अधिकार कहा गया, जो हमें अधिकार बिले हुए, इन्हें मौलिक अधिकार कहा गया, अध्याय तीन में हमने अपने समिधान की पेस्तावना पड़ी, यह सभी नाग्रेकों को समानता, सुतनता, नयाय दलाने की बात करता, मौलिक अधिकार इन बायदों को ब कि आप इने बता सकते हैं क्या मतलब देखते हैं क्या था कि इस ते से पहल एंस और K тебя들 सु अन्हें सात मोलिका तो ती का मोला को दिखसंप है सली divided कि याद रखना 1978 में आपके संपत्ति का अदिकार था इसे हटा दिया गया था उसके बाद आपके च्छाय अदिकार हो जी तोगि कुंशलेत आ रहा है तो 44 संवीधान संसोधन ये हुगा था 1978 में इसके द्वारा आपका जो संपत्ति का अदिकार था उसे मोल अधिकारों से जोड़ दिया था, एक काउनी अधिक अथर्डि के अलावा कानूनी रूम में जोड़ दिया था, ठेक पही आधर दर्दाओं, छबाली समिधान सब्सुदन उन्ही सोट तरिके द्वाद हैं, बात करते हैं बोग समानता का अधिकान, हमारे समिधान हमारा समिधान कहता है कि सरकार हमारी किसी वैक्ति को कानून के सामने समानता यग अधिकार से समानता है या कानून से सरक्षन के मामली में समानता के अधिकार से बंचित नहीं कर सकती है यहां मतलब समझ रहे हैं हमारा समीधार कहता है जो हमारी समीधार है वो कहता है सरकार बहरत में किसी बैक्ति को कानून के सामने समानता और कानून से सरक्षण के मामले में समानता के अधिकार से बच्चित नहीं कर सकती है उसे समानता यानिकि आसमानता में नहीं दखेल सकती ह इसका मतलब यह हुगा कि किसी व्यक्ति का दर्जा, पर चाहे जो हो, सब पर कानुन समाम रोब से लागू होता है, यानि कि इस तरह से कह लिए, आप गरीब हो, फिर चाहे आप लोग अमीर हो, चाहे बड़े हो, फिर चाहे आप लोग छोटे हो, आप ताहदवर हो, या पिर चाहे आप लोग कम जोग हो, आप पर सभी पर कानुन समाम रोब से लागू होगा, किसी से कोई भी भाव नहीं किया जाएगा, समझ मैं है? वह याब रखे जो आपका समता या समानता का दिखार है, यह आपके अनुच्छे 14 से लेकर 18 तक है, इसी मैं सभी बर्डन किये कहते हैं, समानता की अधिकार को आप लोग क्या कहते हैं? कानुन का राज, कानुन का राज किसी भी लोगतत की बुनेयादी है, इसका अलत हुआ कि कोई भी बैक्ती कानुन के उपर नहीं है, किसी भी राजनेता सरकारी अधिकारी या सामान नागरिक में कोई अंतर नहीं कि जा सकता है। पैदानमंत्री हुए या तर दूर दराज के गाउं का कोई खेती या मजदून सब पर एक ही कानून लागू होता है। कोई भी बैक्ती बैदाने की रूप से अपने पदे आजनम के आदात्वर पिसे सदिकार या खास बेवार का दावा नहीं कर सकता है। जैसे कुछ साल पहले देश के एक पूर कदानमंत्री पर भी द्रोगादणी का मुखतमा चला था। सारे मामली पर गौर करने के बाद अदालत ने उनको निर्दोस्त गोसित किया था। लेकिन जब तक मामला चला उन्हें किसी अननाग्रेक की तरह ये अदालत में जाना पड़ा। अपने फक्च में सबूत देने पड़े। कागजात दाखिल करने पड़े। इस बन्यादी स्थिति को समिधान में स्थमाता के अदिकार के कुछ नेतिहार नेहितारतों को इसपश्ट करके ऑप्स और साफ किया है। सरकार किसी से भी उसके धरम जाती समुदाय लेंग और जनम इस्थल के आधार पर बेदभाव नहीं कर सकती है। दुकान, होटल और से नहमा घरों जैसे सारवजय की स्थल में किसी के प्रिवेश को रोका नहीं जा सकता है। इसे पिकार सारवजय कुए, तालाप, इसनान, घाट, सड़क, खेल के मैदान वो सारवजयनिक भवनों के इस्तिमाद से किसी को बल्चित नहीं किया जा सकता है। इस चीजें ऊपर से बहुत सरल लगती है। पर जाती विवस्ता हमारे समाज में कुछ संबदाय के लोगों को सारवजयनिक सुगदाय का इस्तिमाल करने से रोका जाता है। इसलिए आपका 1905 का जो एक्ट आया मानवजिता इसलिए लिए लिए गया। फिर उसमें 1906 में आपका संसुधन किया गया। उसके बाद 1993 में दूसरा है आपका। इसी को खटाने के लिए। क्योंकि समिधान तुमारा लिख गया। निस सो नंचाट पचास में लाज हुए। लेकिन फिर भी आसमान तक खतम नहीं हुए। आप ही आप देखते हैं गाओं की तरफ अभी भी नीच मुझका बावनाय लोगों की मन में बैठी हुए। तो इन ही को खटाने के लिए समय समय पर बदलाव दिये जाते हैं और कड़े आनों लाए जाते हैं। भरना हमारे समीधान ने चुवा चूट इस तरह कि जो भी सिस्टम में उन्हें उन्नी सो पचास में ही खतम कर दिये। मानता हुए उनकी खतम सो। लेकिन फिर भी हमारे जो पुराना समाज ये बदलने में बहुत टाइम लगता हैं किसी भी समाज को। लौक की जाकरीओं काना समachन ग्रीयों पर भी यहृई शिद्धानत लाग उपता हैं सरकार में किसी पद Πर निव्थ या रोजगार के मामले में सभी लिए आउसर की समानता है उपयोगत आधार आधारों पर किसी भी नागरेक को रोजगार के आरोख नहीं कराया जिया जा सकता है उसके साथ बेदवाव नहीं किया जा सकता है पिछले अधिया में आपने बड़ा की भारत सरकार ने नौकरीयों में अनुसूचे जाती जन जाती है और अन्य पिछड़ी जाती हों के लिए आरक्षन की विवस्ता की है अनेक सरकार विविन के उजनाव के तरह कुछ नौकरीयों में इस्तरी गरेव या सारे रिक रूप से बिखलांग लोगों की को प्रात्मात तर देती है आप सोच सकते हैं कि आरक्षन की इस तरह की विवस्ता समानता की अधिकार के खिलाफ है पर असल में ऐसा नहीं है समानता का मतलब है कि हर किसी से उसकी जरूरत का क्याल लगते हुए समान बेबार करना समानता का मतलब है कि हर आदमी को उसकी चम्ठा के मुंसार काम करने का समय आउसर अविलन कराना कई बार आउसर की समानता सुनचीत करने पर के लिए भी कुछ लोगों को भिसे सवसर देना जरूरी हुअ आरक्षन एही करता है इस ती बात को चाहर करने के समिधान इसपर्ट रूप से कहता है कि इस तरह का आरक्षन समानता की अधिकार का वो लगन नहीं करता है आप एक बात सूच लिए अगर आप दी किसी वी आईपी स्कूल में पढ़ते हैं और जो एक्टी जन जाती है वो भी आखीर वी आईपी स्कूल में पढ़ता होता तो पर समीधान की कोई जरूवत ही नहीं पढ़ती है क्योंकि जो आपको सुगता है जरम से मिल रही है उसे भी मिल रही है तो समीधान की जरूवत पढ़ती है अगर 1950 में हमारा समीधान जब लाग हुआ अगर उसी तरम सब कुछ खतम होकर बराबरी में सब को लाग कर दिया जाता या देखिस सब के पास बराबर समपत्ती रख दी जाते तो उसके बाद किसी को कोई आरप्षण की व्यवस्ता ही नहीं करने पड़ती लेकिन कोई छोटा रहे गया कोई तब कि मैं जैसे महिलाव को इसलिए रही जाती है कि आरप्षण क्योंकि वो पिछड़ गई है कि आरप्षण की विवस्ता हो तो अच्छा रहता है क्योंकि आपने देखा है कई सामान लोगों में बिगर ही दिया है कई STC वाले या वो विसी वाले कि स्थिती सुधर चुकी है तो उन्हें रोख दिया जाए आरप्षण और उन्हें दे दिया जाए जो पिछड़े ते बंचे तेल्य हां जो पुच्ड़े गए ते rules की जमें अ wiping कि मॉलिक करी से अगर आफ परचितं तो आप कर छोड़े जैसे हैब सक्से जोगे तो आपनेैं कई समिल्क अदिकार two typical ऐब कर देग कि जबंना में ब्ल PAC trace द्धार्मिक सुतन्ता सेख छेख एवं सांस्कृतिक अधिकार सम्मिधानी कोप्चार का अधिकार कि चलते हम लोग आंगे कि छुवाचूद के अनेक रूप कि 1999 में पिसित पर्तकार पी साहिनात में दल्दीतों या अनुसूचित जाती ही कि लोगों के खलाब अभी अंग्रेजी अकवाल हिंदू में एक लेक माला लिखी वेदेश के अनेक इस्थानों पर गए और पाया की अनेक इस्थानों पर चाय की दुकानों पर दो तरह की ख़ब रखे जाते हैं एक दलित के लिए दूसरा बाकी लोगों के लिए हजाम दलितों के बाल नहीं काटते हैं दाड़ी नहीं बायाते हैं दलित छत्रों को उकप्छा में अलग बैठना होता है और अलग रखे घड़े से पानी पीना होता है दलित दूलों को बरात में गोड़ी पर नहीं चड़न कि परिभासा के दारे में आते हैं किया आप अपने इलाके से कुछ ऐसी उजारे हैं सोच सकते हैं याद रखिए कि हटाया जाए लेकिन तब तक कहा आप सोचिए कि यहां चाय की दुपान पर चाह पीडे जा रहे हूं तो ओहां भी दो तरएक कप हो इक कहां की विवस्ता है उन्हें कप को हटा दीजे एक ही आप भी उसी कप से चाहिए और वो भी उसी कप से चाहिए तब आप विरोध कर सकते हैं आरग चुता है कोई पर अबलम नहीं है आगे चलते हैं हम लोग किसी तरह का भेदभाव ना होने का सिठ्धान सामाजिक जीवन पर इसी तरह लागू होता है समिधानिक सामाजिक पेदभाव के एक बहुत इस प्रवल रूप से चुवाचूत का जिक्र करता है और सरकार को निर्देश देता है कि वैसे इस ते समाप्त करें किसी भी तरह के चुवाचूत को कानूनी रूप से गलत करा दिया गया या चुवाचूत का मतलब कुछ खास जातियों की लोगों के सरीर को छूड़े से बचना बन नहीं है या उन सारी सामाजिक मानताओं और आचरणों को भी गलत करा देता है जिसमें किसी खास जाती के जनम में जनम लेने पर भर से लोगों को नीची नजर से देखा जाता है या उनके साथ अलग तरह का बेवार किया जाता है इसलिए समिधान ने चुवा चूत को दलनी है अपराद खुशत किया यह आरक्षण ऐसा सब्द है कि इस पर कितनी भी बहस की जा सकती है लेकिन आपके याद रखना है अगर आप सिविल सर्विस की तैयारी कर रहा है तो आपको एक बैलन्स बनाकर चलना है अब इस ठीक है औ आपको नकारात्मक नहीं गुश्च जाना है कि आप उनकी बुराई बुराई करने लगे तो आपको बहुत सोच समझ के आमसर लिखना है और जो हैं बाकी लोगों उनको कलते रहने दिए आरक्षण बोड़ा है या सही है आप अपना बैलन्स बनाएए आपको कि पी परीच ॉशा करने है। सुतंताक दिखार सुतंता क्या मतलब है बाध्यों नहीं होने बेभरिंग जीवन में इसका मतलब होता है कि हमारे मामलों में किसी किसम का दखल नहीं होना हो ना सर्कार कर ना बैट्युम कर यह सुधन्ता गादिकार आर्टिकल 19 से 22 करते हैं इसलिए भारती सम्मिधार ने पितेक नागरे को कई तरह की सुधन्ता दे हुए अभी वैक्ति की सुधन्ता यानि कि बोलने की सुधन्ता सांति पूर्ण से जवा होने की सुधन्ता यानि कि एक जगह मीटें करने की सुधन्ता लेकिन सांति पूर्ण से याद रखिए मौलिक अधिकार आपके तब तक बने रह सकते हैं जब तक दूसरी का नुकसान ना हो य यहां बोलने का दिकार वो पेस्चाय सांती पूंदंग से जमा होने का दिकार है संगठन और संग बनाने की सुदत्ता हो अब आपका यह पिसंग बठान संगठन यह संग बनाने का दिकार हमारा मौलिक का दिकार अब आतंगवादी संगठन बना लिए यह कि कोई ऐसा ओग सं तो यहां आपका मॉलित कर रिखार खतम हो जाएंगे है । देश के किसी वीवार में रहने वसने की सुतंथ कोई भी काम करने दंदा चुनने या पैसा करने की सुतंथ याद रखिए त्थी हर नागरिक कोई सुतंथा प्रादते इसका मतलब यह हुगकि आप अपनी सुतंता का ऐसा उपयों नहीं कर सकते हैं, जिससे दोसरों की सुतंता का हना हो, आपको वो सुतंता, आपकी सुतंता सारजनिक परेशानी या आवेवस्ता पेदा नहीं कर सकते हैं, आप या सब करने के दिये आ जाते हैं, जिससे दोसरों की परेशानी ना हो, सुतंता क का मतलब आजमित मनवानी करने का लाइसेंस या पालेना नहीं है। इसी कारण समाज की व्यापक हेतों को देखते हुए सरकार हमारी सुधंताओं पर कुछ किस्म की पावंदिया लगा सकती है। अभी व्यक्ति की आजादी हमारे लोकतंत की बुनियादी बेसेचता है। अभी व्यक्ति की आजादी बोलने लिखने और कला के विवन रूप होंगें। स्वयम को व्यक्त करना सामिने। दूसरों से सुतंत रंग से बिचार में मस और संभाद करने करके ही हमारी बिचारों और ब्यक्तित अविकार सोता है। आपकी राय में दूसरों से अलग हो सकती है। संभावे की कई लोग सो लोग एक ही तरह से सोचते हैं। आप भी आपके अलग राय रखते हैं। वो ब्यक्त करने की आजादी आप सरकार की किसी नीती से या किसी संगठन की गतिविदियों से आसेमती रख सकते हैं अपने मामाब दोस्तों या रिज्दिजारों से बाचीत करते हुए आप सरकार की किसी नीती या किसी संगठन की गतिविदियों की आलब जना करने को सुदंत है, आप अपने विचारों को परचछा च्छापकर ये आखवारों पधिकाउं में लिखकर भी बैख्त कर सकते हैं, आप यह काम चित बनाकर कविदा या गीत लिखकर भी कर सकते हैं पर आप इस सुतंता का उपयोग करके किसी बैक्ती या समधाय के खिलाब हिंसा को नहीं बाढ़का सकते हैं। आप इस सुतंता का उपयोग करके लोगों को सरकार के खिलाब बगावत के लिए नहीं उक्साब सकते हैं। आप किसी के एकलाद प्यूटी बाते, कहने या उसकी पितिष्ठा गिराने वाली बातें पिचारित करने में इस सुतंता का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। नाग्रेकों को किसी मुद्धे पर जमा होने, बैटक करने, पिदरसन करने, जुलूस निकालने, कादी काले। बैयाय सब किसी समस्त्य पचर्चा करने, बिचारों कादान करने, किसी उद्धेश के लिए जन्मत तेयार करने, या किसी चुनाव में किसी उमिदवार या पायटी के लिए बोट मांगने के लिए कर सकते हैं। पर ऐसी बैटके सांतिकोन होने चाहिए। इससे सार्वजनिक आवेवस्ता या समाल में असंती नहीं पहलनी चाहिए। इन बैटकों और गतिविनियों में भाग लेने बालों को अपने पास हतियार नहीं रखने चाहिए। नागरेकों को संगठन बनाने की भी सुधता है। जैसे किसी कार खाने के माज़तूर अपने हितों की रख्चा के लिए मजदूर संग बना सकते हैं। किसी सहर के कुछ लोग भेश्टा चाहर या पिदूसन के खलार अवियान चलाने के लिए संगठन बना सकते हैं। जैसे आप लोग चात हैं, तो एक साथ संगटन भी बना सकते हैं, किसान है तो किसान अपना चात संगटन बना सकते हैं, मैलाएं तो मैलाएं भी अपना एक संगटन बना सकते हैं, अपनी हक्की रड़ाई के लिए किसी भी नागरिक को देश के किसी भी हिस्ते में जाने की सुतनता है हम भारत के किसी भी हिस्ते में रहे और बस सकते हैं जैसे कि असम का कोई व्यक्ति है धरावाद में बेवसाय करना चाहता है सम्भव है कि उसने इस सहरक को देखा वी भी ना हो या यहां उसका कोई संपक ना हो पिर भी भारत का नागरिक होने के कारण समीधार कहता है उसे ऐसा करने का अधिकार समीधार नमारा देता है इसी अधिकारी पिचलते ही लाकों लोग गाउं से निकल कर, सहरों और देश के गरीब ही लाकों से निकल कर समरद दे अपने परमपरागत पैसे मैं रहें, समीजान कहता है किसी भी बैक्ती को उसके जीने के अदिकार उनिजी सुतनता से बंचित नहीं कि या जा सकता है, कानून द्वारा इस्थापेद विवस्था को छोड़ कर इसका मतलब यहा है कि जब तक अदालग किसी बैक्ती को मौत की सजा नहीं सुनाती उसे मारा नहीं जा सकता है इसका यह भी मतलब है कि कानूनी अधिकार होने का ही सरकार या पुलिस अधिकारी किसी नागरे को गरफतार कर सकता है अगर वे ऐसा करते हैं तब भी उन्हें कुछ नियमों का आनग करना होता है ग्रफ्तार या हिरासत में लिएगे बैक्ति पोस्थ की ग्रफ्तारी और हिरासत में लाने के कारणों की जानकरीए देनी होगी सीधा समत्कलर इह है कि कोट अगर सुप्रेयम कोट até कोई कोट आपको मौत की सजाव सुनाता है तो तभी मौत की सजा दी जाएगी बढ़ना आपको ना तो किसी सरकार ना ही किसी वेक्ति को अधिकार नहीं है कि वो आपको किसी की मौत कर सके किसी को मारे और रही गिरफतारी के पुलिस को भी अधिकार है गिरफतार करने का लेकिन उसे इसका कारण बताना हुआ कि आपको क्यों गिरबतार कर रहा हूँ ठीक है गिरबतार यह राषत में लिएगा वैक्ति को सबसे निकटकी मजिश्टेट के सामने गिरबतारी के 24 गंचों के अंदर, पिस्तुत करना हुआ यानि की मतलब यह होता है, कि हमें अभी गिरबतार करता है कोई तो 24 अभी से जोड़ देखे, 24 गंटर के अंदर हमें किसी मजश्टेट के सामने पेस करना होगा, ऐसे वेक्ति को बकी से विचार मेमस करने और अपने बचाप लिए बकी लखने का अधिकार होता है, यारी कि मुझे बकी लखने का अधिकार होगा, उसे विचार मेमस करने का अभी अधिकार होगा आए एक बार फिर से ग्वांता नामों बे उकुसोगों को याद करें इन दोनों ही मामलों में सिखार लोगों को सभी सुतंताओं में सबसे बुने आदी दो चीज़ों जीवन रख्षा और नीजी सुतंता से बंचित रखा गया क्या यह उधारन सुतंता के अभिकार का उलगन है अगर हाँ तुपिदेग में समिधान को कि कौन से प्रावदान का उलगन होगा बारस अग्यार ने सलमान रूस्दी की किताब सेनिट शेटेनिक वर्सिस को इस आधारपती पर पिदीवन ने कर दिया किसने पेगंबर तक बने रह सकते हैं जब तक कि दूसरे कादिकारों का अनन ना हो तो इसमें देखिए इस पुस्तक में क्या हुआ हमें बोलने का लिखने का अर्टिकल 19 के तरह हमें इस तरह के बोलने का लिखने का चित बनाकर अपनी अभिव्यक्ति का आ जाती है लेकिन उस अभिव्यक् है हर फिलेम को सारुजनिक फिदर्शन से पूर भारा सरकार के सेंसर बोड़के फिर प्रमारफक्त लेना होता है पर वह यह कहानी अगर किताब या पत्थिका में चपने तो उस पर ऐसी पावधी नहीं है आपने देखा हुगा कई वार भूगी आती हैं तो सिब बबाल होने लगता है जाती को लिए पदमापती को लेजिए आप इस पितवीर आ जा रही है उसको भी लेकर चलना था ठीक है सरकार इस बात पर विच्छार कर रही है कि कुछ खास और दोगित चित्रों या फिर अर्दव्यवस्था के कुछ चित्रों में काम करने वालों कोई नहीं बनाने और हड़ताल पर जाने का अधिकार नहीं होगा नगरपेसासन ने वाद में परिच्छाओं की मंद्य अंजयत सहर में राद दस बजे कि वासता रजने क्लावड उस्पिकर कि प्रियूप परकावंदी लगाती है समझ में आया है अब बात करते हैं हम लोग सोशण के एकलाप अधिकार सुतंता हमने देखली समानता दिखा था पहले उसके बाद सोतंता अब पहुंँचे हम लोग सोशण के विरोद खिलाप अधिकार सोतंता ओ और बराभरी घतकल मिल जाने के बाद सभावग तो नागरे कोई एधिकार ीयो की कोई उसका सोशन ना कर सके हमारे समिधा निर्माताओं ने ऐसे भी समिधा में लिखतरों से दर्ज करने का वैसला किया ताकि कमजोर वर्मों का सोसंड ना हो सब्सक्राइब याद रखना जो हमारा सम्ता या समानताओ अदिकार था उसमें आर्टीकल 14 15 16 17 18 जो सुतंताओ अधिकार था उसमें 19 21 22 और जो हमारा सोसंड के विरोद अधिकार है इसमें आर्टीकल आपका यानि कि अणिचे 23 और 24 याद रखना सोसन के खिलाब अधिकार कौन-कौन से हैं अधिकार में अनुशेद आपका 23 सामेल है 24 समिधान में खास तौर से तीन बुराईयों का लिक्र किया है और इन्हें गेर कानूनी गोसित किया है पहला समिधान मनुश जाती के आप अभयत व्यापार का निसेद करता है आमतोर पर इसे धंदिक अस्थिकार महला होती है जिनकी आन्यतिक कार्मों के लिए कामों के लिए सोसन होता है दूसरा हमारा समिधान किसी किसम के बेगार या जेबरन काम लेने का निसेद करता है यानि यही काम मजदूर को जीवन बाद करना हो जाता है तो इसे बनवा मजदूर कहते हैं। तीसरा समिधान बाल मजदूरक मजदूरी का भी निसेद करता है। किसी कारगा, कारखाने या ख़दान एरेलवे और बंदरगाह जैसे कतरनाक काम है। कोई भी 14 वस से कम उम्म के बच्चों के काम नहीं करा सकते है। इसी के आधार पर आधार बना कर बाल मजदूरी रोकने के लिए अलेक खानन बनाई है। इसमें बीडी बनाने, बठाके बनाने, दिया सलाई बनाने, पैंटिंग और रंग रोहन जैसे कामों में बाल मजदूरी रोकने के लिए सामिए। इन ख़वरों के आधार पर संपादक के नाम करें। लंबा पत्य सोसन के खलाब पढ़ लिए। मदरा साइकोट में एक अरजी दायर की, अरजी दायर करने वाले ने कहा कि सालेम जली की गाउं में साथ से बारह वर्ज की उम्म के अधिक बच्चों को लिकर, जाकर केरल की तिचूर जली के उल्वूर में बेंचा गया। आभिदम करता ने अदालत से मांग की कि वह सरकार की इस मांगली से जोड़ी तत्तों की चैंच कराने का आदिश ने। करनाटक की हॉमपेट मंडूर ए इलाके में लूह एस्क खदानों में पांच वर्ष हुसते ही अधिक उम्म के बच्चों से काम कराया जा रहा है। बच्चों ने खदाई वस्क तोड़ने, लाधने, उगराने, ढुलाई और कटाई का काम लिया जा रहा है। उनको ना तो सुरक्चा के उगरण दिये जाते हैं ना ही तैमजदूरी ना ही उनके काम का समय तैर। वे बहुत ही जहरीली खजरीक उड़ोते हैं और खदान की दूहूर जो मानक तर से काफी आधिक है भी उनके आख, कान, नाख में जाते रहे थी। इस अलाके में स्कूल की बढ़ाई कि भी छोड़ने की दर कंती मुची है। राष्यय नमूना सर्विक्षा शंकन की नमीनतम बासक सर्विक्षा रहा गया। कि रामील और छेत्रों में लड़कीं से काम कराने का घरम बढ़ता जा रहा है। और आप जानदा तर बच्चियों से काम कराया जा रहा है तरवेक्षन में आप बार सामने आई कि पहले या पिती हजार काम कारों में बच्चियों की संख्या 34 ही वहीं आप 41 हो रड़कों की संख्या कान पाथ 31 बना हुआ था एक बात हमें से याद रखें अब आपको भी कोड में जा सकते हैं अब बात करते हैं धारमिकस सुतनता का अधिकार तीन अधिकार आपके होगे समानता सुतनता सोचन अब यह आपका धारमिकसतनता का अधिकार आइटिकल 25 से 28 इस तक सुतंता की अधिकार में धार में सुतंता का अधिकार सामिल है हमेरे शमिधार निर्माता खार्ड चौर्गस वेयर उन्होंने इस सुतंता को इस प्रश्टोरी से अध़क्दर्ज किया आप अध्य दू में पढ़ शत्रज़ देस है बिर्ष के अर्न देशों के समान भारत के अधिकांस लोग अलग अलग धर्म को मानते हैं कुछ लोग किसी भी धर्म को नहीं मानते हैं धर्म निर्पेक्चता इस सोच पर अधरत है कि सासन का गाम ब्यक्तियों के बीच के मामलों को यह देखना है ब्यक्ति और इस और की बीच के मामलों को नहीं धर्म निर्पेक्ष का सासन होय है जा किसी भी धर्म को अधिकारिक धर्म की मानता नहीं होती भारतिये धर्म निर्पेक्ष का में सभी धर्मों किती सासन का संभाव रखना सामेल है दर्म के मामले में सासन को सभी धर्मों से उदास ही और निश्पक छोना चाहिए हर किसी को अपना धर्म मानने उस पर आजरन करने उसका प्रिचार करने का अधिकार हर धर्मिक समूव या पंत को अपने धर्मिक कामकाजों का प्रवन्दन करने किया जाए पर अपने धर्म के प्रिचार करने की अधिकार का मतलब किसी को साज्या देकर फरेव करके लाज़ लगते कर उसके उससे धर्म परिवर्तन कराना नहीं है नी संदर नी संदे व्यक्ति को अपनी इच्छा से धर्म परिवर्तन करने की आजा दिए अपना धर्म मानने और उसके अंसार आजनन करने का यह अर्थ भी नहीं है कि ब्यक्ति अपने मन के अंसार जो चाहे सू करें जैसा कोई आदमी देवता या कथित आदिर्स सक्तियों को संतुष्ट करने के लिए नरवली या पसुबली नहीं दे सकता है औरतों को कमतर मानने या औरतों की आजादी कानन करने वाले धार में क्रिश्टी रिवाजों पा आचनन करने की अनमती नहीं है जैसे कोई जबरजश्टी किसी विद्वा का मुन्णन नहीं करा सकता है उसे शरफ चप्भीज कब्र भएनने के लिगे मजूर नहीं कर सकता है या नी कि सीरीसी वाथ आपके एक है कि कि आम किसी के साथ कोई जबज़ाजती नहीं कर सकते हैं अगर वो आपके दःम में सामेर होना चाहता है तो हो सकते हैं ठीक धर्म निर्पिच सासन का मतलब किसी धर्म का बक्च लेना या उसे विशे सदिकार देना भी नहीं यानि कि यह नहीं है कि आपके याँ भारत में हिंदू अदेखे या फिर मुसल्मान है देखे तो किसी यह धर्म का सरकार मारा बक्च ले ऐसा नहीं है थρι्वार्म उतना हीहं बराबर है उसके लिए सरकार के लिए उतना हीं मुसलिम सभी जार्म में कि नहीं ऐसा शाहिए किसी व dł میक्तिकों उसकी ध्यार्में क्मानदाउग के श्यांद दे सकते हे या उसके साथ भेदभाव कर सकता हे इसी परकाल सरकार किसी धर्म या धार्मिक संस्था को बढ़ावा देने या पर उसके रख रखाव के लिए कल देने के लिए किसी व्यक्ति को मजबून नहीं कर सकती। सरकारी चर्चनक संस्थाओं में किसी किसम का धार्मिक निदेश नहीं होना चाहिए। अगर किसी सेक्षिरिक संस्थाओं का संचालन को इनजी संस्था करती है तुहां के किसी विव्यक्ति को प्रात्ना मेहिस्सा लेने या किसी द्धार्मिक निदेश का पालन करने के लिए मजबूर नहीं किया दर सकते हैं कि एक बात हो रहात आप लोग यहां देहन से रखिए कि इन्हें आप लोग अच्छे से पढ़ते हैं यह दिमाग लागा कर आँगे आपका जब हम लोग आँगे की किलास में पहुंचेंगे तुहां इन्हें डिटैल के साथ पढ़ेंगे अनुचर वाई अनुचर उसमें दे अब चलते हैं हम लोग अधिकार अंगला अधिकार है मारा सांस्कतिक और सेट्चिक अधिकार यह आपका अनुचे इसमें सामय दे हापका 19 और 30 आप हैरान हो सकते हैं कि हमारा समिधान निर्माता अल्ब तक्यांकों के अधिकार को कि लिखित गारंटी को लिकर इतने सचेत क्यों है बहु संक्यक के लिए ऐसी कोई गारंटी क्यों नहीं इसका सीधा सरकारण है कि लोग तंत की एक कारपत्ती अपने आप बहु संक्यकों को जाधा दागत दे जेती है आलप संक्यकों को ही भावासा संस्क्ति धरम इसे इसकी सेरक्ष्ण की ज़रूरत कहती है अनुथा वे बहु संक्याकों की भासा, धरम और संस्किती के प्रवाव में पिछटते चले जाएंगे इसी के चलते समिनार अल्ब सक्याकों के संस्कितिक और सेक्षे अधिकारों को इस्पष्ट करता है नाग्रिकों में विसिष्टे भासा या संस्किती वाले किसी समूप अपनी भासा और संस्किती के खुबचाने का अधिकार है किसी सरकार या सरकारी अनुदान भाले स्था संस्थार में किछी नागीरिप को धर्म या भासा के आधार बास दाकिला लैने से नहीं रोका जा सकता है सबी अल्पोस संक्युकों को अटनी करख को सअधिक संस्थाण ने को चलाने का जिकार है यानि कि यहां कर सकते हैं आप लोग कि आप अपना स्कूल को सकते हैं, अपनी संस्किती है जो धरम है, मानता हैं, उन्हें आप सुरक्षित रख सकते हैं, एक बात हमें सहयाद रखें, सरकारी स्कूल, यानि कि जो सरकार के द्वारां अनुदान दिये चारें, उसमें सभी जा दर्टी से यानि कि आप अपने पैसे स्पूल और तो या उसमें जी अमटा सरकार को करें आपि किसे आप लोग बजल से लेवाँते लेकौPD वाटा ली किसने वहाँते हैं तो संफारी जैनों को भी कि यहां अलब संक्यक करें कि इर्ण कल्भ संक्यक नहीं कि सिम्ट किसी स्थान पर एक खास भासा भासा अको बोलने वालों के पर अलग भासा है का अलब्संक्यक होगे जैसे आंध़ कि शुच में थेलभूने मजा बहुंवालों का परकरना तक में चोन्य Wikio पंजाब में सिख्थ बहु संक्याट है और राजिस्थान अर्याड़ा और दिल्ली में भी अलसंक्याट है कि हमें यह अधिकार कैसे मिल सकती है यह अधिकार गारंटी की तरह है जहां भी यह हमारी किसी काम के नहीं है तब भी यह हमारी किसी काम के नहीं है अगर इन गारंट इसलिए इन्हें लागू किया जा सकता है हम उपयवत अधिकारों को लागू कराने की मां करने का अधिकार है हमारे पास उन्हें लागू कराने के उपाय है इसलिए सब्मिधानिक उप्चार का अधिकार का जाता है इसे क्या कहते हैं सब्मिधानिक उप्चार का अधिकार या आर्टिकल 32 के तहरें, यानि कि मौलीक अधिकार हैं, यह अधिकार अन्न अधिकार को फिरवावी बनाते हैं संभाववय कि कई बार हमारे अधिकार का उलगन कोई और नागरे कि आप कोई संस्टा या पिर कोई सम्सरकार की कर रही है पर जब इन में से हमारे किसी भी अधिकार का लगन हो रहाओ तो हम अललत के जरीयों से रोक सकते हैं इस समस्या का निदान पा सकते हैं अगर मौलिक अधिकार का मामला हो तो हम सीधे सरवचने अलाय या किसी राज के उचने अलाय में जा सकते हैं कि इसी कारण्ण डौक्टर अंवेड कर तता हम फैसलों से उपर हैं, मौलिक अदिकारों का उलगन करने बालों बाला कोई कानून नहीं बन सकता है, कोई फैसला नहीं लिया जा सकता है, विधायका या फिर कारपाईएगा, कि किसी भी फैसले या काम से मौलिक अदिकारों कानन हो या उनमें कमी हो, तो ऐ फैसला या क काम ही अवैद हो जाए हम के दोरा सरकारों द्वारा बनाए गए ऐसे कानून को उनकी नेतियों और फैसरों को या राष्टी के बेंट या विजली बोड जैसे उनके द्वारां गटे संस्थाओं की नेतियों और फैसरों को चुनोती दे सकते हैं बेबी बैक्तियों या निज जारी करने के अदिपधा R conduit अगरवडी करने वालों कोब भादाय करने वालों नंद्यit कर सकती है अध्याय चार में हमने देखा कि हमारे देश की नियायपाली का सरकार और संस़त से सुद्ध आ मने यह भी देखा कि नियाय पाली का बहुत सक्ती साल है और नाग्रेकों के अधिकारों के लिए जो कुछ ज़रूरी है वह करने में सक्षम मौलिक अधिकारों के हनन के मामले में कोई भी पीटिद वेक्टी नियाय पाने के लिए तुरंथ अधालत में जा सकता है परहब अगर मामला सामाजिक या फिर सारवजने खितका हो तो ऐसे मामलों में मौलिक अर्दिकारों के उल्लगन को लेकर कोई भी बैक्ति अलालत में जा सकता है इसमें कोई भी बैक्ति या सरकार के किसी कानून या काम के खिलाफ सारवजने खितों की रक्षा के लिए सरवच नियालय पर किसी उच नियालय में जा सकती है ऐसे मामले जच के नाम पोश्कायर पर भी लिखी एरजी के माद्यम से भी उठाए जा सकते हैं अगर नयादीसों को लगे कि सच मुझ इस मामले में सारवजने खितों पर चोट पहुंच रही है तो वे मामले को विचार के लिए सुईकान कर सकते हैं देख लिएते हैं हम कुछ पॉइंट दिये गया थे आख लोग हमेशा बने रही है क्योंकि पता है आगले कि जो भी बुक से हूँ इसमें अलग लग करकी नहीं समझाए गया है जो भी आख राश्टिय मानवधिकार आयो बनाएगा अंतरा राश्टिय उस से जो भी इसे लिए बनाएगां कि कोई देश अगैसा है कि अगर कोई राजसरकार आपका अधिकारों काना करता है तो कम से कम आपका राष्टी इमाना अधिकार तो है क्या आपने ऊपर बने नियूज कॉलम्स देखिए अंतर राष्टी नियाल हो गया इस तरह से जोगी आपके इवेंट सहिफत राष्ट कि आपने ऊपर बने नियूज कोलम्स का प्रद्या दिया इसमें राष्टी माना अधिकार आयों का जिक का है यह संद्रम माना अधिकार के पिती बढ़ती जागरूपता और माना गरिमा के संगर्थ में कि बारे में बेवेने चेत्रों में मानावदिकारों के रूर लगन के गुजरात दंगों दंगे जैसी कई मामले हैं कि इस बारे में देश भर से लोगों का द्यान आकिष्ट किया जा रहा है किन मामलों को गंभीरता से नहीं लेने और उनके दोस्यों को नहीं पकड़े जाने पकड़ पाने के लिए मानावदिकार संकर्ठन या संचार मात्यां अकसर सरकारी एजन्सियों को कि आरोजना करती है ऐसे में पीड़तों की तरब से किसी को दखल दैने की आवसकता थी और राश्टी अमानावदिकार आयू ने इस मामले में पहिल की या 1993 में कानून के द्वारा बनाए गया एक सुधन आयूकता मानावदिकार आयूग आपका इसकी इस्थापना 12 एक्टूबर 1993 में हुई थी मानावदिकार संरक्ष्ण अरदियम 1993 की था थी याद रखना कभी थी बारेक्टूबर 1993 को और इसका मुख्याल है जो है आपका इसका नई दिद्री में नियापालिका की तरह आयूग की एक सर्काल स्विस्पन होते हैं आयूग की निवकती राश्टपती करता है आयूग की ज्रति के नियुक्ति यानि किसमें जो अध्यक्च होते हैं इनकी निवकती राइठती करता है इसमें आम तोर पर सेवा निवत जद अधिकारी या प्रमुख नागृफ्त भी निवकत किया जासका है किन्तु इस पार अदाल्ती मामलों में फैसले देने का दायत या पूछ नहीं होता है सो या पीड़तों को उनकी मारा उदिकार बिलाने में बदद करने का इस सारा द्यान दे सकता है इसमें समिधान के दर अधिकार भी सामिलें ठीखीं राश्टिय माना अधिकार आयोग्स किसी को सजय नहीं दे सकता या जिम्मेदारी अधालत की है आयोग का माना अधिकार आयों क्यों माना अधिकार की उलगन के किसी मामली में सुतन्त और विश्वस्निय जाज करना है या मामलों की भी जाज करता है जहां ऐसे उलगन में या इने रोपने में सरकारी अधिकारियों का पर उपिक्षा बढ़तने का आरोप है यह देश में मानव अधिकारों को बढ़ाने उनके पिती चेतना जगाने का काम भी करता है आयोग अपनी जाद की रिपोर्ट और अपने सुझाव सरकार को देता है या पर पीडितों की और से अधालत में दखल देता है अपनी जाद करने की सेंसरे में इसके पास ब्यापा करीता है किसी भी अधालत की तरह चमसी चस्म दीद गवाहों को सम्मर भेज कर बोला सकता है किसी सरकारी अधिकारी से पूंच चांज कर सकता है किसी सरकाली दस्तवीच की माम कर सकता है या किसी जेल में जाकर ज्याज कर सकता है या घंटना इसकल पर अपनी टीम बेख सकता है बारत पर कोई भी नाविक मानवदिकारों के उलगंद की मामली में इसके पास निम्लिकित पती पर सिकार देश सकता है राश्टी मानों अधिकार आयो जी पी ओ कम्पलेक्स आई एन ए नहीं दिल्दी या एक लाग दश्यारत तेज आयों के पास अड़ी भेजने कि ना तो कोई फीज कोती है ना ही फान ना ही कोई तै तरीजा राश्टी अधिकार आयों के तरह है कि 26 राज्यों 10 देसंबर क्या रहता है कि राज भी अपने राजेमानुदिकार आयों गटित किये हुए जैसे मतफिदेस हो गया है इसमें 1905 में आपका अपना राज्यमानौधिकार आयों बना था भाता है पता है अभी भी पूछे जाएंगे लेकिन उतना नहीं रहेगा क्योंकि पहले क्या होता था था पचीस से पचीस पचीस क्वेश्टन्स तक अभी कभी पूछ लिए गया इन तीनों एक्टों से सब्सक्राइब स्मझ सकते हैं अब बात कर ली थे हम लोग यहीं अधिकारों का बड़ता तायरा हमने सद्याय की सुरात अधिकारों के बात पर चर्चाज़ की थी पर अदिये जानतर हिसे में हमारत थियां सम्मिधान द्वारां दिए गए मौलिक अधिकारों पर हिरा है आप सोच सकते हैं कि समिधान द्वारा में दिये गए मौलिक अधिकार इस नाग्रेखों को मिलने वाले अधिकार है यह सही नहीं है मौलिक अधिकार बाकी सारे अधिकारों के सिरुख हमारा समिदान और हमारे कानू हमें और बहुत सारे अधिकार देती है वो साल दा साल अधिकारों का दारा बढ़ता जाता है समय समय पर अगालतों ने ऐसे पैसले दिये जिन से अधिकारों का दाइरा बड़ा है प्रेश की सुदंता का अधिकार, सूचना का अधिकार, सिक्षा का अधिकार जैसे चीजें मोड़ी का अधिकारों का ही पिस्तार है उन्हीं से निकली है अविस्कूली सिक्षा हर वारत की है का अधिकार बन चुकी है 14 वर्स तक की सभी वर्चों को मुप्त और अनिवाज इच्छा देलाना सरकार की जिमने दारी है संसद ने नामिरिकों को सूचना का अधिकार देने वाला कानून भी बना पास किया है कि अधिकार विचारों और अभी वेक्ति की आधिकी मौलिक अधिकारों की थायती है हम सरकारी दक्तरों से सूचना मागने और पाने का अधिकार है हालीस में सरवच नेले ने जीवन के अधिकार को भी नया विश्कार देते हुए वह उसमें भोजन के अदिकार को भी सामिल किया और आपका निजता का भी अदिकार सामिल किया है आर्टीकल अंचेद 21 के तरह है तो जब भी जो जिसकी जरूरत हुथी है जैसा अदिकार की वह सामिल किये जाते लिए आपकी 1902 उसमें इसा कोई डारेक्ट सब्सक्राइब लेकिन आठाक का आर्टिकल 19 के तरह थी तीक है उसमें भूजन की अधिकार को भी सामिल किया गहाएं साथ ही अधिकारों का दायरा समीधान द्वारां दिये गहाएं मौली अधिकारों का इती या सीमत नहीं समिधान अनिक दूसरे अधिकार भी देता है मौलिक अधिकार नहीं है जैसे संपत्ति रखने का मौलिक अधिकार नहीं है पर समिधानिक अधिकार है पहले यह आपका मौलिक अधिकार था लेकिन इसे 44 बे समिधान सलसो दन दौरा हटा कर और आफान हैदिकार संधानुका माना लिए 390606 301 चुन्दाव में बूठ देने के अधिकार हैं संधाने के आधिकार हैं इस असल में सर्मन नर्थिक धावे हैं जो कानुन दौरा मान्थ ऊभी सकते हो नहीं हो इन्हें उस अर्थ में अधिकार नहीं कहा जा सकता है जैसा कि हमने पहली परिवासा की मातिम से बता है तब दुनिया में लोकतंद के ट्रजाव के साथ सरकारों पर दबाव बढ़ता जा रहा है कि बे इन सरफ समान नेक्तिक दावों को मानें कानूनी रूप थे कई अंतराश्टी संधिया को होते दिग्यावत्तों में अधिकारों का दारा बढ़ाने में अधिकारों का बढ़ता जा रहा है और हर समय नए अधिकार सामने आरा है ए लोगों के संगरस से थासिल हो समाज के विकास या नए समिधार के निर्माण के साथ नए एधिकार सामने आती है समिधार बना का समंधी अधिया है अमने देखा है दर्चिन अपेका के समिधार नागरेकों कही तरह के नए एधिकार मिले हैं इन में से कुछ इस पिकार है नेजीता का दिकार है इसके गारन डांग्रेकों उनके घरों की तलासी नहीं ले जा सकती है उनके फॉन्ट्रेप नहीं किये जा सकती है उनकी चिट्टी पत्ती को खोल का पड़ा नहीं जा सकता है here Qo DO Pरयाप्ण का दीकार ऐसा पर्याप्ण पाने का दिकार है जो टांगरेकों की स्वास्तों पुसल चेहें के पीती पूल ना परियाप्त आभास पाने का दीकार है पॉरेrauत भोजन पानी सब्च का दिकार है किसीपो भी आभास-चिक-स-र दर्हेर से इंकार नहीं किया जा सकते हैं अनेक लोगों का मानना है कि काम का अधिकार स्वास्त का अधिकार जीने के लिए जरूरी निम्तम आवस्तक्ताओं का अधिकार निजिता के अधिकार को भी भारत में भी मोडिक अधिकार बना देना चाहिए आप इस बारे में क्या सोचते हैं पितिज्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द्द नीती ने देशक तत्तों में सामेले आपका यानी की राजसरकार के उपर नीरवाड़ है। काम करने की सुरक्षित स्वास्त महुल का दिखार तथा मल्चदूरों उनके परिवार के लिए सम्मान जनक जीवन इस्तर लाए उचित मल्चदूरी का दिखार। प्रिवासा जान लिए पितिग्यापत नेमों और सिध्धान्दों को काईम रखने का बैक्ती समुव से देस का वाएतन ऐसे भयान या संधीक पर दस्तकत करने वाले इसके पायलन की कानुनी बाढ़ता होते हैं दावा, सभी नागरिकों समाज या सरकार किसी नागरिक, दौणा कानुनी या पिर नेती कदिकारों की माँद, दलित, ऐसी जाती में जन्मा व्यक्ति जिसे दूसरी जातीयों के व्यक्ति चूने लाइक नहीं मानते हैं, दलितों के लिए अनुसुच जाती, कम्यूर बर्व जिसे सप्ट्धों का भी प्रयोग क्या जेसे मानावजाती का ऐसा जिसमें लोग आवस में एक मूल या समय बंक्त होоूं एक जाती एंसमो के लिए लोगसांसिकांटेचन आचनों जाती है विश्वासों और यटिहासी कर्थूंटियों के जरीए जोड़े door संबन अदालत द्वारां जारी एक आदिश जिसमें किसी बेक्ति को अदालत के सामने फेस होने के लिए कहा जाते हैं अवैद व्यापा अनेतिक कामों के लिए इस्तरी पुरुष या फिरवच्ण की खरीदविक्टी रेट उच नियाला या सरवुच नियाला द्वारा सरकार को जाई किये गए एक उपचारिक लिखिता देद। MNST International मानावधिकारों के लिए काम करने वाली कारकरताओं का इक अंतराश्टीर संगतन। या संगतन दुनिया भर में मानावधिकारों के उल्लगन पर सुतन्त रेपोर्ट जावी करता है। इसी अध्याल से संबंदित आपके questions दिये हैं इने देखी लिए। और PDF आपकी Telegram पर टलिए। इसे अपने पास दखी लिए। जब भी time मिले एक बार उससे भी पढ़ लिए। क्योंकि कप्छा नौवी से आपके बुक्स है। जब भी कप्छा नौवी से लेकर आगे लिए। कप्छा आट भी तक क्या है कि जो नौर्मल सब्दे उनका बेस बनाने के लिए थी। लेकिन कप्छा नौवी से लेकर बार भी तक कि बहुती मत होने। तो ध्यान ने और अच्छी से पढ़ें। तो इसमें हम लोगों ने बात कर लिए अपने मौली करिकारों के बारे में। इस तरह से हमारे पांच चेप्टर थे इस बुक्स में जो आपकी कच्छा नौवी की लोगतांत्रिक राजनी थी। हश्ट के नाम से जोगों कसे इसमें आपके पांच अध्या थी। पहले अध्या में हम लोगों ने लोगतांत्र क्या देखा था। दूसरे में बात की थी समिधान निर्वान, तीसरे में चुनावी राजनी थी। अध्या चार में बात की थी संस्थाओं का कामकार, अध्या पांच में लोगतांत्रिक अधिकार देख चुके थी। दवाक किए कच्छ knocking मौवि की लोगतांते किराज नहीं थी के नाप से फश्ट के नाप से जो भुक्स थी वो ही उब खबर हो चाती है अंगली खिलाश के मोग बात करेंगे समकारी महारण ख़ष्ट के वारे में कुछा नौविंगी दूसरी बुक्स के बारे में